हेलो स्टूडेंट्स वेलकुम अगें टू लण्वरी दितीमन तो आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास टैंथ का पर्स चैप्टर और इस चैप्टर का नाम है स्वर्णिम भारत प्रारंब से बारा सो छे इसवी तक इसमें हम मोरेकाल के बारे में मोरेकाल के प्रशाशन के बारे में अच्छे से डिटेल से पढ़ेंगे और ये आपके नोट्स का काम भी करेगा आपके इस लेबस में आपका जो टॉपिक है ये आपका दिया हुआ है लेकिन आपको सबसे पहले क्या करना है आपको अपने सभी फ्रेंड्स को वीडियो जो है वो यहां जोड़ सकें इस तरीके से हम क्लास 10 का जो स्लेबस के अकॉर्डिंग स्टार्ट कर रहे हैं चले कुश्या नमबर वन है समुद्र भार भारती दुविपों को क्या कहा जाता था प्रश्न को आराम से पढ़ना है और आंसर इसका अच्छे से सुनना है इसका धातु का प्रियोग मुख्यते किया जाने लगा था तो इसका सही आंसर होगा लोहे का प्रियोग ठीक है उत्तरवैदिक काल में पूर्व उत्तरप्रदिस और पक्षिमी बिहार में लोहे धातु का प्रियोग जो है वो किया जाने लगा था नेक्स्ट है question 3 किस बौध गरंथ में बताया गया कि उस समय महाजनपदों की संख्या सोला थी तो उस बौध गरंथ का नाम बताना है तो आपके ये read के exam में पूछा भी गया था आगे भी पूछा जा सकता है तो आपको इसको ध्यान में रखना है उस बौध गरंथ का नाम है अंगुत्तर निकाए इसके अलावा हमें जैन गरंथ भगवती सूत्र से भी महाजनपदों के बारे में जानकरी मिलती है इसे आप नोट कर लेंगे जो भी आप नोट्स बना रहे हैं आपने अब तक नाइनध क्लास तक जो नोट्स बनाए हैं उसमें जो भी फैक्ट अब तक नहीं आये हैं उन्हें आप नोट करते जाएं नेक्स्ट है महाभारत काल में जांगल प्रदीश किन जिलों के शेतर को कहा जाता था जांगल प्रदीश के नाम से जो जाना गया वो शेतर हैं वीकानेर व जोधपुर नेक्स्ट हैं मतस्य जनपत की राजधानी को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है देखिए ये प्रशन भी आपका पूछा जा चुका है तो ये चैप्टर जो है वो आपके लिए इतने ज़्यादा इंपोर्टेंट है कि आपको एक भी लाइन जो है वो छोड़नी नहीं है मतस्य जनपत की राजधानी को वर्तमान में वैराट नगर की नाम से जानते हैं महाभारत में किस राज़ा के बारे में कहा गया कि उसने चैदी वा मतस्य दोनों राज्यों पर शाशन किया महाभारत में किस राज़ा के बारे में कहा गया कि उसने चैदी वा मतस्य दोनों राज्यों पर शाशन किया जिसका सही उत्तर है सहाज नामक राज़ा का उलेग मिलता है महाभारत में कि उसने चैदी और मतस्य इन दोनों ही राज्यों पर शाशन किया था नेक्स्ट कुश्चन देखते हैं कुश्चन नमबर 7 सूरसेन महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो जो आपके 16 महाजनपद हैं उनकी जो राजधानिया हैं विसेश तोर पर आपको अच्छे से लर्ण करनी हैं उनमें से एक प्रश्ण जो है वो आपको चाहे रीट का एक्जाम हो चाहे पटवार का एक्जाम हो वहाँ पर देखने को जरूर मिलेगा सूरसेन महाजनपद की राजधानी थी मथुरा नेक्स्ट है सूरसेन जनपद की अंतरगत कौन-कौन से जिले आते थे? सूरसेन जनपद की अंतरगत पुर्वी भाग ठीक है करॉली भरतपुर धॉल्पुर और अलवर का पुर्वी भाग और हमने जो अभी पढ़ा था गौन सा जनपत पढ़ा था जांगल परदेश जांगल परदेश में किन जिलों के बारे में बताया गया था वीका नेर और जोदपुर Q9. वासुदेव के पुत्र स्री कृष्न का संबंद किस जनपद से था? राजिस्थान के जो प्रमुख जनपद हैं, उनके बारे में हम डिसकस कर रहे हैं वासुदेव के पुत्र स्री कृष्न का संबंद सूरसें जनपद से था इसका सही आंसर है पाकिस्तान के सौर कोट नामक इस्थान से तो देखिए सिवी की जो प्राचीन राजधानी थी वो कौन सी थी? तो प्राचीन सीवपुर की पहचान जो है वो पाकिस्तान के सौर कोट नामक इस्थान से की जाती है चितोडगर के पास इस्थित नगरी किस जनपत की राजधानी थी? तो इसका सही आंसर है शिवी चित्तोडगड के पास इस जो नगरी है वह है शिवी जनपद की राजधानी थी तो जो शिवी है वो अभी कहां पर है जो चित्तोडगड जो है उसी को शिवी के नाम से जाना गया शिवपूर को किस राजा ने अन्य जातियों के साथ दस राजाओं के युद्ध में पराजित किया तो इसका सही उत्तर है राजा सुशिन Queshion No.13 शिवी जनपद का प्रसार पक्षिम से लेकर दक्षण पूर्व तक होना कहां की गोहा लेक से ग्यात हुआ कहां किस गोहा लेक से हमें ये पता चलता है गोहा लेक यानि की गुफाओं में जो लेक लिखे गए तो शिवी जनपद के बारे में हमें मंदुसोर की जो पांच गोहा लेक से पता चलता है नेक्स्ट जनपदों की सबसे बड़ी सभा का क्या नाम था जिसमें परिवार के प्रतिनिटी शासन विवस्था करते थे जन्पदों की सबसे बड़ी सभा का क्या नाम था जिसमें परिवार के प्रतिनिती सासन विवस्था करते थे इसका सही उत्तर है संस्था कार नेक्स्ट कुश्यन मैगनिस्टीज किसके दरवार का राजदूत था ये भी कुश्यन आपका एक्जाम में पूछा गया है चंद्रगुप्त ने 305 इसापूर में किस युनानी सासक को पराज़ित किया था इसका सही आंसर है सेरल्यूकस निकेटर को इसके अलावा चंद्रगुप्त ने नंदवंस के अंतिम सासक घनानंद को पराज़ित करके 25 वर्स की आयू में ही सिंघासन पर बैट गए थे कौन से दो ग्रंतों से ग्याद होता है कि चंद्रगुप्त मोरे ने दक्षिन भारत पर आक्रमन किया था तो उन दो ग्रंतों की क्या नाम है जहां से हमें ये पता चलता है कि चंद्रगुप्त मोरे ने दक्षिन भारत पर आक्रमन किया था इसका सही आंसर है तमिल ग्रंत एहना नुरू और मुराना नुरू इन दोनों ग्रंतों से हमें पता लगता है कि चंद्रगुप्त मोरे ने दक्षिन भारत पर आक्रमन किया था तो ये तमिल ग्रंथ है, इन दोनों के नाम आपको याद रखने है चंद्रगुप्त मोरे किस धर्म का अन्याई था? इसका सही आंसर है चंद्रगुप्त मोरे जैन धर्म का अन्याई था नेक्स्ट है चंद्रगुप्त मोरे ने ब्रद्दा वस्था में किस से दीक्षा ली थी? इसका सही आंसर है भद्र बाहु से जैन धर्म की दीक्षा ली थी नेक्स्ट है कुश्चन 20 समराट असोक किस धर्म का अन्याई था इसका सही आंसर है बौद्धर्म का समराट असोक जो पहले तो सिव भक्त थे लेकिन बाद में उन्होंने बौद्धर्म को अपना लिया था तो देखिए हम याद रखना है कि हमने अभी चंद्रगुप्त मोरे के बारे में पढ़ा चंद्रगुप्त मोरे जैन धर्म की अन्याई थी समराट असोक बौद्धर्म के किस मोरे शाशक ने उपवास करके अपना सरीर त्याग दिया था तो देखिए महान समराट हुए थे मोरे शाशक तो वो कौन थे जिन्होंने उपवास करके अपना सरीर त्याग दिया था इसका सही अंसर है चंद्रगुप्त मोरे ने 298 इसापूर्व में श्रवन बेल गोला करनाटक में श्रवन बेल गोला जो है वो मैसूर में पड़ता है और जो की वर्तमान करनाटक में है तो उन्होंने उपवास करके अपना सरीर त्याग किया था क्योंकि ऐसा सुनते हैं कि उस समय मोरे काल में वहाँ पर बहुत बड़ा अकाल पड़ा था यूनानी बिंदुसार को किस नाम से पुकारा गया? यूनानी बिंदुसार को किस नाम से यहाँ पर ये पूछा है कि यूनानियों ने बिंदुसार को किस नाम से पुकारा? इसका सही आंसर है कि जो यूनानी थे उन्होंने बिंदु सार को अमित्र चैट्स के नाम से पोकारा ठीक है तो यहाँ पर जो question है यहाँ पर थोड़ा सा mistake है यूनानी जो थे उन्होंने बिंदु सार को अमित्र चैट्स के नाम से पोकारा वायू पुराण में भद्रसार वो जैन ग्रंतों में सिंग सेन किसे कहा गया तो इसका सही अंसर है बिंदु सार को बिंदु सार को यूनानी ने अमित्र चैट्स के नाम से बुकारा और वायू पुराण में इन्हें भद्रसार और जैन ग्रंतों में इने सिंग सेन कहा गया तो ये सभी इनकी उपादियां थी इनको आपको याद रखना है एक बार दुबारा से रिपीट कर लेते हैं वायू पुराण में भद्र सार और जैन गरंतों में सिंग सेन बिंदु सार को कहा गया और यूनानी लोगों ने अमित्र चैट्स जो है वो बिंदु सार को कहा बिंदु सार के साशनकाल में हुए तक्षि शिला विद्रो का दमन करने के लिए उसने सर्व प्रथम किसे बेजा तो बिंदु सार के साशनकाल में तक्षि शिला में जो विद्रो हुआ था उसका दमन करने के लिए उन्होंने अपने दो फुत्रों को बेजा तो सबसे पहले उन्होंने असोग को भेजा, उसके बाद उन्होंने सुशीम को भेजा किसकी अनुसार बिंदुसार के शाशनकाल में तक्षिशेला में दो बिद्रो हुए? इसका सही अंसर है जिनके दमन के लिए उसने सबसे पहले असोग को भेजा था और उसके बाद सुशीम को भेजा था अब यहां से आपकी जो आपने अगर नोट नहीं किये हो तो प्लीज नोट करिएगा क्योंकि यहां से बहुत इंपोर्टेंट कुश्यन जो है स्टार्ट है एंटियोकस प्रथम कौन था इसका राइट अंसर है बिंदु सार के राजदर्वार में एक यूनानी सासर था एंटियोकस नेक्स्ट है एंटियोकस प्रथम ने किसे राजदूत के रूप में न्यूक्त किया एंटियोकस प्रथम ने किसे राजदूत के रूप में न्युक्त किया था जो की एक यूनानी शाशक था इसका सही अंसर है दाइमिकस तो उस राजदूत का नाम था दाइमिकस तो ये कई बार एक्जाम में पूछा गया है पटवार में पूछा गया है SSC में भी ये कोशन जो है वो आपका पूछा गया तो अब आपके रीट के एक्जाम में भी ये पूछा जा सकता है आपको याद रखना है नेक्स्ट है किसकी अनुसार मिस्तर के राज़ा ने एक मिस्तरी राजदूत को बिंदूसार के दरवार में भेजा तो इसका सही आंसर है प्लीनी के अनुसार मिस्तर के राज़ा जिनका नाम था फिला डेलफस उन्होंने एक मिस्तरी राजदूत और उस राजदूत का नाम था डियानी सियस तो डियानी सियस राजदूत को उन्होंने बिंदूसार के दरवार में भेजा था एक बार और रिपीट कर देते हैं इसको कि प्लीनी के अनुसार मिस्त्र के राजा फिलाडेलफस ने एक मिस्त्री राज़ूत दियानी सीयस को बिंदु सार के दरवार में भेजा था दक्षिन भारत से प्राप्त किन अविलेखों में असोक का नाम अशोक मिलता है इसका सही अंसर है दक्षिन भारत में प्राप्त मास्की और गुर्जरा अविलेख में हमें असोक का नाम क्या मिलता है अशोक मिलता है बहुत important question चल रहे हैं ये अविलेखों में अशोक को किन उपादियों से विबूसित किया गया इसका सही अंसर है अविलेखों में जो पादियां थी वो थी देवनाम प्रिय और देवनाम प्रिय दसी ठीक है इन दोनों को आपको याद रखना है देवनाम प्रिय और देवनाम प्रिय दसी इसके अलावा मास्की और गुर्जरा अविलेग में क्या मिलता है अशोग नाम मिलता है नेक्स्ट है राज्य अभिशेग के कितने वर्सों बाद अशोग ने कस्मीर तता खोतान के अनेक शेत्रों को अपने सामराज्य में मिलाया next है राज्य अभीषेक के आठवी वर्स यानि 261 एसापूर्व ठीक है, तो राज्य अभीषेक के आठवी वर्स में असोक ने कहां आकर्मण किया था इसका मतलब राज्य अभीषेक जो है वो तो हुआ था 279 269 एसवी में असोक ने कलिंग पर आक्रमण जो है वो 261 इसापूर्व यानि कि 8 वे वर्स उन्हों ने कलिंग पर आक्रमण किया था और राज्य अभिशेग जो है वो 8 वर्स पहले यानि कि 209 इसापूर्व में हुआ था और इस कलिंग युद्ध में एक लाग लोग भी मारे गए थे जिसे अशोक का मन जो है वो बहुत ज़्यादा दुखी हुआ था किस अभिलेक के आधार पर यह अनुमान लगाया जाता है कि उस समय कलिंग पर नंदराज शाशन कर रहा था जब अशोक ने राज्य अभिशे के आठवे वर्स आक्रमन किया था कलिंग पर तो उस समय कलिंग के राज़ा जो थे वो नंदराज थे तो यह हमें जानकारी मिलती है हाथी गुमः अभिलेक से नेक्ष्ट देखते हैं कुष्चन 34 किस नरसंगहार के कारण असोक ने सस्त्रत्याग की घोशना की तो जब असोक ने कलेंग का युद्ध किया था तो बहुत सारे लोग एक लाख लोग मारे गए थे और बहुत जादा घायल भी हुए थे तो इससे उनका मन जो है वो बहुत ज़्यादा व्याकुल हुआ था और इसके बाद उन्होंने सस्त्रत्याग घोशना कर दी थी राज दरिंगिनी के लिखक कौन है? इसका सही आंसर है कलहड इसका सही आंसर है श्रमण निग्रोत वा उपकुप्त इनके प्रभाब में आकर असोपने बाद धर्म की दीख्शा ली थी और इससे पहले हमने पढ़ा था कि चंद्रगुप्त मोर्य ने भद्र बाभु से जैन धर्म की दीख्शा ली थी और असोपने किस से ली थी? श्रवन निग्रोत वा उपकुप्त से राज तरंगिणी के अनुशार असोप किसका उपा सक्था? इसका सही आंसर है शिव का मगद सामराज्य के अंतरगत कलिंग की राजधानी किसे बनाई गई थी? इसका सही उत्तर है दोली या तोशाली अशोप किस गुरू के प्रभाव में आया? अशोप किस गुरू के प्रभाव में आया? इसका सही उत्तर है गुरू मोगली पुत्र तिस अशोप गुरू मोगली पुत्र तिस के प्रभाव में आये थे बराबर की पहाड़ियों में अशोप ने आजी विका के निवास हितु किन चार गुहाओं का निर्मान करवाया? बराबर की पहाड़ियों में अशोप ने आजी विका के निवास हितु चार गुहाओं यानि गुफाओं का निर्मान करवाया और वो थी सुदामा, चापार, विश्व जोपड़ी और करण की गुफाएं अशोप ने राज्य अभिशेक के दस्वे वर्ष कहां की धम यात्रा की थी? इसका सही उत्तर है बोद गया की यात्रा नेक्स्ट है अशोप ने राज्य अभिशेक के बीस्वे वर्ष कहां की धम यात्रा की थी? अशोप ने राज्य अभिशेक के बीस्वे वर्ष लुम्बनी कपिल वस्तू की धम की यात्रा की थी? कहां जहांके महात्मा बुद्ध थे? तो देखिए ये तीनों जो फैक्ट हैं वो आप तो लाइन वे लाइन अपनी नोट वोक में नोट कर लेना कि राज्य अभिशे के आठवे वर्स अशोक ने कलिंग पराक्रमन किया था अशोक ने राज्य अभिशे के दसवे वर्स बौध गया की यात्रा की थी और बीसवे वर्स कहां की धम यात्रा की थी लुंबनी कपिल बस्तू की ठीक है नेक्स्ट है किस अभिलेक से प्राप्त होता है कि अशोक ने वहां भूमी करकी जो दर थी वो एक बटा छे से घटा कर एक बटा आठ कर दी थी तो उस अभिलेग का क्या नाम है? इसका सही आंसर है रूमनी देई अभिलेग से हमें ये पता लगता है कि अशोक ने मगद में भूमी करकी जो दर थी वो एक बटा चैसे घटा कर एक बटे आट कर दी थी राजी अभिशेक से सम्बंदित लगू सिला लेग में असोक ने स्वैम को क्या कहा? तो तीन फैक्ट जो मैंने अभी बताए थी आपको कि देवनाम प्रिय और देवनाम प्रिय दर्शी ये हमें कहां मिलता है? अभिलेखों में मिलता है? अशोक की ये उपादियां थी है ना? इसके अलावा मास्की और गुर्जरा अभिलेख में हमें क्या मिलता है? अशोक का नाम अशोक मिलता है और लगू सिला लेख में अशोक ने स्वैम को बुद्ध सा क्या कहा? अशोक ने किस सिलालेक के अनुशार बुद्ध के त्री रतनों के प्रति अपने आस्था प्रकट की त्री रतन, बुद्धम, धंबम, संगम तो इनके प्रति अपने आस्था प्रकट की तो यह अशोक ने किस सिलालेक में कहा देखिए भाबरू सिलालेक में यह मिलता है कि अशोक ने बुद्ध के त्री रत्नों के प्रति अपनी आस्था प्रकट की थी नेक्स्ट कुशन है पशुवद पर रोक किस सिलालेक में यह विग्यप्ति जारी की गई थी अशोक के जो 14 सिलालेक हैं वो बहुत जादा इंपोर्टेंट है इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक के अकॉर्डिंग वीडियो लेकर आऊंगी वहाँ पर हम सिलालेकों के बारे में भी चर्चा करेंगे तो पसुवद पर रोक किस सिलालेक में यह विग्यप्ति जारी की गई थी इसका सही आंसर है प्रिथम सिलालेक में पसुवद पर रोक विग्यप्ति जारी की गई अभिलेकों के माध्यम से संबोधित करने की प्रेणा अशोक को कहां से मिली इसका सही आंशर है इरानी राजा दारा यानि डैरियस प्रशम यहां से असोग को क्या मिली अभिलेखों के माध्यम से जन्ता को संबोधित करने की फ्रेड़ना मिली असोग के अधिकान्स अभिलेख किस लिपी में हैं असोग के अभिलेख जो हैं वो ब्रामी और खरोश्टी लिपी इसके अलाबा अरे माईक लिपी या इससे पता चलता है असोग के अभिलेख तो असो के जो अधिकान से अभिलेख हैं वो किस लिपी में हैं? असो के जो ज़्यादतर अभिलेख हैं वो भ्रामी लिपी में हैं भ्रामी लिपी पक्षिमुत्तर भारत यानि की मानसहरा और सहवाजगडी यहां से प्राप्त असो के अभिलेख किस लिपी में हैं? तो मानसहरा और सहवाजगड़ी से प्राप्त असो के अभिलेग जो है वो खरोष्टी लिपी में लिखे गए हैं सांची वा सारनात के इस्तंब में अशोक ने कहां के महामात्रों को आदेश दिया कि संग में फूट डालने वाले विक्षू और विक्षूनियों को बहिस्करत किया जाएगा तो सांची और सारनात का इस्तंब जो है सांची का इस्तंब मध्य प्रदेश में और सारनात का इस्तंब जो है वह है कहां पर है उतर प्रदेश में तो यहां के इस्तम में असोक ने यह कहा कि जो संग में फूट डालेगा जो भी भिक्षू भिक्षू नी उनको वहिस्क्रत कर दिया जाएगा। तो यह कोसांबी और पाटली पुत्र के महामात्रों के लिए आदेश था। नेक्स्ट हैं टोप्रा से दिल्ली लाए गए एक स्तम्ब में कितने लेक एक साथ उत्कींट हैं। इसका सही आंसर है साथ लेक। कुश्चन 52 असोक के अविलिकों को पढ़ने में प्रतम बार सफलता किसे मिली। बहुत इंपोर्टेंट कुश्चन है इसको आप याद रखिएगा कि असोक के अविलिक को पढ़ने में सबसे पहले सफलता जो है वो जैम्स प्रिंसेप को मिली। नेक्स्ट है असोक ने कितने वर्षों तक शाषन किया असोक ने कितने वर्षों तक शाषन किया तो असोक ने लगबग 40 वर्षों तक शाषन किया था कितने वर्षों तक शाषन किया लगबग 40 वर्षों तक शाषन किया नेक्स्ट है question 54 किस राजा ने असोग से प्रभावित होकर देव नाम प्रिय की उपादी धारण की थी तो वो राजा थे स्री लंका की राजा तिस किस ने की थी स्री लंका की राजा तिस ने ये वही है स्री लंका की राजा जहां पर असोग के पुत्र और पुत्री ये इन दोनों को इन्होंने शरण दी थी इन्होंने इनको यहां अपने महल में रखा था जब अशोग ने बहुत धर्म के परचार के लिए स्री लंका भेजा था असोग के बाद कौन राजा बने जिन्हें दिव्यावदान में धर्म विवर्दन कहा गया तो असोग के बाद जो राजा बने जिन्हें दिव्यावदान में धर्म विवर्दन कहा गया वो राजा थे राजा कुनाल राजा कुनाल के पुत्र दसरत ने मगद में कौन सी गुफाएं आजीविकों को दान में दी थी तो यहाँ पर आंसर जो है वो मैंने साथ में लिख दिया है वो थी नागारजुनी गुफाएं राजा कुनाल के पुत्र दसरत इन्होंने मगद में नागारजुनी गुफाएं जो हैं वो आजीविकों को दान में दी थी यह Questern जो है वो एग्जाम में पूछा जा सकता है, याद रखना है आपको इसे Next है Questern 57 अन्तिम मोरे समराठ पुण था? अन्तिम मोरे समराड कौन था? परिथम तो चंद्रगुप्त मोरे थे और अन्तिम जो हैं वो थे मोरे समराड प्रहदरत तो आज हमने मोरे सामराज्य के बारे में अच्छे से पढ़ लिया है वीडियो एक बार देखिए, दो बार देखिए, तीन बार देखिए उसके बाद आपको यह अच्छे से याद हो जाएंगे उसके बाद जब एक्जाम टाइम में आपको केबल एक बार इने रिवीजन करने हैं नेक्स्ट है 58 अशोक के समय पांच राजनीति केंदर कौन कौन से थे? तो इसका आंसर है वो पांच राजनीति केंदर थे देखिए यहाँ पर मैंने मैप के मात्यम से आपको समझाने की कोशिश करी है तक्षिशिला जो यहाँ पर था यह प्रामतिय राजधानिया थी असोक के समय मगत की एक तक्षिला थी उज्जैनी यहाँ पर है जो की अवंति की राजधानी हुआ करती थी और तोशाली यहाँ कलिंग परता था उडिसा में सोवर्णगिरी जो की दक्षणापत में था और पाटली पुत्र ठीक है तो पाटली पुत्र जो थी वो मोरे समराज्य की राजधानी थी और बाकी ये जो चार थी तक्षिला, उजयनी, सोर्णगिरी और तोशाली ये सभी प्रांती राजधानिया थी तो ये मैप के मादियम से आपको और अच्छे से समझ में आएगा तो देखिए जो अशोग का सामराज्य था वो यहां से लेकर और यहां तक पूरा फैला हुआ था संपूर्ण भारत में ही फैला हुआ था नेक्ट कुश्चन देखिएंगे कोटिल्य ने राज्य के कितने अंग निर्दिस्ट किये? कोटिल्य का जो ग्रंत है वो है अर्थसास्र तो उसमें उन्होंने राज्य के कितने अंग निर्दिस्ट किये है? इसका सही अंसर है सात जिसमें राजा, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोस, सैना वा मित्र तो यह कितने सात अंग निर्दिस्ट किये थे? नेक्स्ट है question 60 अर्थसास्त्र में उलेकित 18 विभागों को किस नाम से जाना जाता था अर्थसास्त्र में उलेकित 18 विभाग इनको किस नाम से जाना जाता था तो यहाँ पर एक आंसर और मिल गया है कि अर्थसास्त्र में कितने विभागों का उलेकिया गया है 18 विभागों का तो उन्हें तीर्थ के नाम से जाना जाता था Next तीर्थ के अध्यक्ष को क्या कहा गया? त rooting के अध्यक्ष को कहा गया महा मात्र Next है question 62 उपदा परिक्षन क्या था? इसका सही आंसर है राजा द्वारा मुख्य मंत्रिवा पुरोहित की निफ्टी हेतु चरित्र की जाच करना जाए नेक्स्ट है कुश्चन 63 राजस्व इकत्र करना आए व्याय का ब्योरा रखना बजट तैयार करना ये किसका कार्य था तो ये समाहारता का कार्य था देखिए इस तरीके के प्रश्ण जो है वो आपके एक्जाम में पूछे जाते हैं थोड़े से ये नाम जो है वो आपको तोड़ा डिफिकल्ट लगेंगे जो समाहारता था उसका कार्य होता था राजसो इकत्र करना आए व्याय का ब्योड़ा रखना बजट तैयार करना और ये सभी किसके कार्य थे इसमाहारता की नेक्स्ट है समाहर्ता के अधिन कौन सा अधिकारी होता था समाहर्ता जो राजस्व का इकत्र करना आयवय का भ्योरा रखना और बजट तयार करना जिस तरीके आज वित्मंत्री के अंडर में ये सारी चीज़े रहती है तो समाहर्ता के अधीन जो अधिकारी होता था उसे प्रदेश्टी कहते थे क्या कहा जाता था वो प्रदेश्टी सामराच्चे के विभिन भागों में कोस ग्रह और अन्नागार बनवाना ये किसका कार्य था ? इसका सही आंसर है सन्नी धाता नेक्स्ट है भारत में पहली बार केंद्री गत शाशन विवस्ता की इस्थापना कब हुई? इसका सही आंसर है मोजे काल नेक्स्ट है question 67 अर्थ सास्त्र में कितने विभाग अद्यक्षों का उलेख है? इसका सही उत्तर है 26 अर्थ सास्त्र में 26 विभाग अद्यक्षों का उलेख है next है अर्थ सास्त्र में सीता अद्यक्ष विभाग किस से संबंदित था? मोरे का जो प्रशाशन था वो बहुत अच्छे तरीके से अर्थ सास्त्र में इसका उलेखन किया गया है कोटेल यानि चानक के नहीं तो इससे रिलेटर जो प्रशन है वो आपके हर कॉम्टिशन एक्जाम में देखने को मिलते हैं रीट, पटवार, फस्ट ग्रीड, सेकेंड ग्रीड, सस्सी सभी में यहां से प्रशन जो है वो आते हैं अर्थसास्त्र में सीता अद्यक्ष विभाग जो है वह क्रशी से संबंदित था नेक्स्ट है वन विभाग प्रमुख को क्या कहा जाता था वन विभाग प्रमुख को क्या कहा जाता था जिस प्रकार क्रशी विभाग के अद्यक्ष को सीता द्यक्ष कहा जाता था उसी तरीके से वन विभाग के प्रमुख को आटविक कहा जाता था मैगनिस्तीज की अनुसार नगर का साशन प्रवन तीस सदस्यों का एक मंडल करता था और यह कितनी समुतियों में विभक्त था इसका सही आंसर है 6 समिति तो मेगनिस्टीज ने अपनी इंडिका में पाटली पुत्र को क्या कहा है इसका आंसर जो है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और ये प्रश्म जो है वो हम कर चुके हैं पिसले classes में सैने विभाग कितनी समितियों में विभक्त था तो इसका सही आंसर है कि सैने विभाग 5 समितियों में विभक्त था पैदल, आश्व, हाती, रत्व, नौसेना तो देखिए मैं ही आपको बता देती हूँ कि जो मैगनेस्टी था उसने पाटली पुत्र को पोली ब्रोथा कहा था क्या कहा था पोली ब्रोथा Next question है सैनिक प्रबंद की देख रेक करने वाले अधिकारी को क्या कहा जाता था नएक्स्ट है, मेगनिस्तीस की इंडिका की अनुसार चंदरगुप्त मोरे के पास एक विशाल सेना थी, तो कितनी सेना थी? तो चंदरगुप्त मोरे के पास 6 लाख पैदल, 50,000 असवारोई, 9,000 हाथी और 800 रत थी न्याय प्रशाशन का सर्वोच अधिकारी कौन होता था? इसका सही आंसर है सम्राट न्याय प्रशाशन का सर्वोच अधिकारी सम्राट था? देखिए उसके अलावा जो न्याय प्रशाशन का सर्वोच अधिकारी तो सम्राट होता था? क्योंकि कुछ जो जैसे की मगद में उस समय राज तंत्रात्मक विवस्था थी इसी तरीके से कौशल, वत्स और अवन्ती यहां पर भी राज तंत्रात्मक विवस्था थी यानि की राजा जो होता था उसका पद सर्वोच होता था और जो गड़ तंत्र विवस्था थी वो कपिल वस्थू के साक्य, सुसुमारगिरी के भाग, अल्पकल्प के बुली, सम ग्राम के कॉलिय, कुशी नारा के मल, पावा के मल, पिपली वन के मोरिय, वैशादी के लिचवी और मितला के विदे यहाँ पर गड़ तंत्र आत्मक विवस्था थी, तो आपको याद केबल चार ही रखने है कि कॉशल, वत्स, अवंती और मगद, यहाँ राज तंत्र आत्मक विवस्था थी, इसके अलावा गड़ तंत्र की विवस्था थी नियाय विवस्ता में निचली स्तर पर कौन सा नियाय विवस्ता में निचली स्तर पर कौन सा नियाय विवस्ता में निचली स्तर पर कौन सा नियाय विवस्ता में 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 इसका सही आंसर है तीन धर्मस्त वा तीन अमात्य जो थे वो धर्म इस्थलिय न्यायले में निर्णे का कार्य करते थे। धर्म इस्थलिय न्यायले जो की आज की जो दीवानी न्यायले है उसी तरीके से थी इसमें किस तरह के मामले आते थे। तो उस समय जो धर्मिस्तलिय न्यायले वह है आज के दिवानी न्यायले की तरह है इसमें किस तरीके के मामले आते थे तो इसमें आते थे चोरी, डांके, लूट, मानहानी और मारपी इस तरीके के मामले आते थे तो इसमें चोरी, डांके और लूट इन्हें साहस कहा जाता था वह मानहानी और मारपी इन्हें धंड पारोश्य कहा जाता था तो ये नाम जो है ये भी आपको याद रखने हैं क्योंकि किसी भी तरीके से examiner आपसे पूछ सकता है आप वीडियो को दो बार देखिए तीन बार देखिए ये आपको ऐसे याद हो जाएंगे जैसे कि आप कोई सौंग सुन रहे हो तो इस तरीके से सौंग आपको याद हो जाता है जब तो ये question जो है वो आपको याद क्यों नहीं होंगे नेक्स्ट है कंटक सोधन न्यायले जिसे वर्तमान में पौजदारी न्यायले कहा जाता है इसमें किस तरह के मामले आते थी तो कंटक सोधन न्यायले इसमें राज और व्यक्ति के विवादों से संबंदित जो मामले आते थी नेक्स्ट है question 79 नगर नियायाधीस को क्या कहा जाता था इसका सही आंसर है कि नगर नियायाधीस को व्यवहारिक महा मात्य कहते थे जनपद नियायाधीस को क्या कहा जाता था इसका सही आंसर है रज्जुक नेक्स्ट है चानक्य के अनुसार कानून के चार अंग कौन कौन से थे इसका सही आंसर है धर्म व्यवहार चरित्र वा शाशन कौन कौन से थे नेक्स्ट है मोरे काल में इस्तरियों की इस्तेती उत्तर वैदिक काल की अपेच्छा कैसी थी मोरे काल में इस्तिरियों की इस्तिती उत्तर वैदिक काल की अपेक्षा कैसी थी इसका सही आंसर है कि अच्छी थी देखिए उत्तर वैदिक काल में इस्तिती बहुत अच्छी थी उत्तर वैदिक काल आते आते इस्तिती है वो दैनी हो गई लेकिन उत्तरवैदिक काल की अपिक्षा मोरे काल में इस्तिती जो वो अच्छी थी कोटिल्य ने किस विवस्था को सामाजिक संगठन का आधार माना? इसका सही आंसर है वर्नाश्रम विवस्था को नेक्स्ट है मैगनिस्थीज की इंडिका में भारतिय समाज का वर्गी करन कितनी जातियों में किया गया है मैगनिस्थीज की जो इंडिका है उन्होंने भारतिय समाज का वर्गी करन किया है तो उसमें उन्होंने कितनी जातियों में उन्हें पांटा है इसका सही आंजर है उन्होंने साथ जातियों में बाटा है दार्शनिक, किसान, पसुपालक, शिकारी, कारीगर, जो जिने सिल्पी भी कहते थे सैनिक, निरिक्षक और सभासद दुबारा से रिपीट कर देते हैं दार्शनिक, किसान, पसुबालक, सिकारी, कारीगर, सैनिक, निरिक्षक और सभासद इसमें वो रेकाल के जो प्रशासन से संब्दिक सभी तरीके के फैक्ट जो हैं पिसली कक्षाओं में उन्हें पढ़ चुके हैं तो जो भी आपने कुशन किये हैं जो भी नोट्स बनाए हैं आपने उनमें आप इन्हें एड कर लीजिएगा क्योंकि इससे बाहर जो है अब आपका मोरे प्रशाशन के बारे में एक भी प्रशन जो है वो बाहर नहीं रहा है सभी मैंने शामिल कर लिए अब हम करेंगे 86 कुश्चन से स्टार्ट करेंगे जिसमें हम सुंग वन्स साथ वहन वन्स गुप्त और गुप्त तरकाल इससे रिलेटिर जो भी कुश्चन होंगे वो हम इसमें करेंगे तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक किया करें और जादा से जादा से शेयर करें चलिए स्टार्ट करते हैं सुंग वन्स की स्थापना किसने की थी? इसका सही आंसर है सुंग वन्स की स्थापना पुष्य मित्र सुंग ने 185 इसापूर में की थी? किसने की थी? सुंग वन्स की स्थापना पुष्य मित्र सुंग ने 185 इसापूर में की थी? Next है 87 महर्शी पतंजली किस सासक की वन्स में थी? महर्शी पतंजली किस सासक की वन्स में थी? इसका सही अंजर है, पुष्य मित्र सुंघ के उनके शाशनकाल में महरसी पतंजली जो थे तो महरसी पतंजली जो है वो पुष्य मित्र सुंघ के शाशनकाल में थे इसे आप याद रखिएगा सही आंसर है सिमुक सुमुक ने साथ ईसापूर्व साथ वहन वन्स की नीव रखिए थी नेक्स्ट है साथ वहन वन्स की राजधानी क्या थी प्रतिस्ठान और यह है गोदावरी नदी के तट पर इस्तित है नेक्स्ट है कुश्चन 91 साथवहन वंज की राजधानी प्रतिस्ठान नामक नगरी किस नदी के तट पर इस्तित है तो साथवहन वंज की राजधानी कौन सी धी प्रतिस्ठान तो यह गोदावरी नदी के तट पर इस्तित है इसका सही आंसर है साथ करनी प्रथम साथ वाहन वन्स के साथ करनी प्रथम ने अस्वमेग यग किया और समस्त दक्षिन भारत पर अपनी सार भूमिक सत्ता इस्तापित की Next किसकी आकरमन की फलस्वरूप साथ वाहन की सकती में हरास हुआ यनि कि साथ वाहन की सकती जो थी वो शीन हो गई, कम हो गई किसकी आकरमन की समय तो शकों के आक्रमन के समय साथ वहानों की शक्ती में कमी आई, साथ वहानों की शक्ती जो है वो नस्ट हुई तो कुछ विदेसी जातियां थी, जैसे की शक, कुशान, हूण, ये सबी विदेसी जातियां थी, जिन्होंने भारत में आक्रमन किया तो इन शकों की आकरमण की फल्च रूप साथ वहन की सक्ति जो है वो कमजोर हुई नेक्स्ट हैं साथ वहन वंज का प्रतापी शाशक जिसने पक्षमी शत्रपों की सक्ति नस्ट कर अपने वंज की नीव रखी तो शत्रप कौन होते हैं जो राजा होते हैं जो महन समराट होते हैं साथ वहन वंज का प्रतापी शाशक जिसने पक्षमी शत्रपों की सक्ति नस्ट कर अपने वंज की नीव रखी तो वह राजा थे 23 वे शाषक गौत्मी पुत्र साथ करनी साथवाहन वन्स के सबसे प्रतापी शाषकों में कौन है गौत्मी पुत्र साथ करनी ये 23 वे शाषक थे नेक्स्ट है साथवाहन वन्स का 27 वा शाषक कौन था साथवाहन वन्स का 27 वा शाषक कौन था तो इसका सही आंसर है यग श्री ये भी साथकर्णी के नाम से प्रसिद्ध है साथ वहन वंस का 27वा शाशक कौन था यग श्री नेक्स्ट है साथ वहन की किस साशक ने मुद्राएं चलाई जिन पर जलपोत भी अंकित है जलपोत यानि की जो नाव होती है वह अंकित है तो साथ वहन की यग श्री जो की साथकर्णी के नाम से प्रसिद्ध है उन्होंने मुद्राएं चलाई जिन पर जलपोत भी अंकित है नेक्स्ट है सर्व प्रतम ब्रहामनों को भूमी अनुदान देनी की प्रता किसने प्रारम की तो ये most important question है क्योंकि सबसे पहले ब्रहामनों को भूमी अनुदान देनी की प्रता जो है वो साथ वहन राजाओं ने start की थी नेक्स्ट है question number 98 साथ वहन राजाओं ने पक्षमी दक्कन में अनेक चैत्य वा विहार बनवाए जिन में कौन सा चैत्य सुप्रसिद्ध है चैत्य यानि की जो मंदिर की तरह है और विहार यानि रहने के जगे तो जिन में कौन सा चैत्य जो है वो सुप्रसिद्ध है तो इसका सही आंशर है कारली चैत्य जो 40 मीटर लंबा है और 15 मीटर उचा है यह साथ वहन राजाओं ने बनवाया था और यह सबसे सुप्रसिद्ध है नेक्स्ट है समुद्र गुप्त ने स्वयम को किस प्रसस्ती में भी श्री गुप्त का प्रपोत्र कहा तो इसका सही आंशर है प्रयाग प्रसस्ती में और प्रयाग प्रसस्ती किसके द्वारा लिकित है प्रियाग प्रसिस्ती हरिशेंड के द्वारा लिकित है जो की समुद्र गुप्त का दर्वारी था नेक्स्ट है कुश्चन 101 श्री गुप्त के बाद गुप्त शाशक कौन बना जिसने महाराज की उपाधी ली? क्योंकि इससे पहले ये सामन्त थे और महाराज की उपाधी लेने वाले सबसे पहले गुप्त साशक थे घटोत कच Next है किस गुप्त सामराज्य के साशक ने महाराजा धिराज की पद्वी धारन की तो किसने की थी महाराजा दिराज की पदवी जो है वो किस साशक ने धारण की थी तो इसका सही आंसर है चंद्रगुप्त प्रथम ने सबसे पहले महाराज की जो उपादी थी वह धारण की थी घटोत कच ने और उसके बाद चंद्र गुप्त प्रथम ने महाराजा धिराज की पद्वी धारण की गुप्त समवत किस साशक द्वारा चलाया गया और कब? गुप्त समवत कब और किस साशक द्वारा चलाया गया? इसका सही आंसर है गुप्त समवत चंद्रगुप्त प्रथम द्वारा 319 ईसवी में चलाया गया और इन्होंने ही सबसे पहले गुप्त शाषकों में महाराजा दिराज की उपादीधारण की थी चंद्रगुप्त प्रथम का विवाह किस से हुआ? इसका सही आंसर है लिच्षवी वनसस कुमार देवी से तो हमने लिच्षवी वनसस कहां पड़े थे? जब हमने महाजनपत पड़े थे तो वहां हमने लिच्षवी नाम पड़ा था चंद्रगुप प्रिथम का विवहा जो है वो कुमार देवी से हुआ था जो की लिक्षवी वनसस थी देखिए ये कुश्चन जो है वो आपका एक्जाम में पूछा जा चुका है कि चंद्रगुप प्रिथम का विवहा किस वनसकी कुमार देवी से हुआ था समुद्र गुप्त का दरवारी कवी कौन था इसका सही आंसर है हरिशिर जिनोंने प्रियाग प्रसिस्ती लिखी थी प्रियाग प्रसिस्ती यानि कि समुद्र गुप्त के बारे में उसमें प्रसंसा लिखी थी गुप्त सामराजय की किस शाशक की प्रसंचा हरिशियन ने इलहावाद प्रसिस्ती में की तो इसका सही आंसर है समुद्र गुप्त समुद्र गुप्त जो शाशक थी उनकी प्रसंचा हरिशियन ने इलहावाद प्रसिस्ती में की जिसे प्रयाग प्रसिस्ती भी कहते हैं किस शाशक की सिक्के पर वीणा बजाती हुई आकरती है? किस शाशक की सिक्कों पर वीणा बजाती हुई आकरती है? यानि वो शाशक जो है वो संगीत प्रेमी भी रहा होगा जिसका सही आंसर है समुद्र गुप्त इसका सही आंसर है उन्हें देवराज और देवगुप्त इन नामों से भी जाना जाता था इसके अलावा उन्हें विक्रमा दित्ते की उपादी भी धारण की थी तो इन्हें चंदरगुप्त विक्रमा दित्ते भी कहते हैं तो इनके नाम जो है वो आपको याद रखने हैं चंदरगुप्त विक्रमा दित्ते को देवराज और देवगुप्त भी कहा जाता था नेक्स्ट है चंदरगुप्त विक्रमा दित्ते ने अपनी दूसरी राजधानी किसे बनाई थी तो इसका सही आंजर है उज्जेन को किसे बनाई थी उज्जेन को सक विजय के बाद चंद्रगुप दित्ये ने किसकी उपादी धारन की थी तो अभी मैंने आपको ये बताया था कि चंद्रगुप दित्ये ने विक्रमा दित्ये की उपादी धारन की थी तो ये विक्रमा देती की उपादी उन्होंने जब धारण की थी जब उन्होंने शकों को हराया था और शक जो की एक विदेसी जाती थी चंदरगुप देती है की कौंसी पुत्री का विवाह वाकटक राजा रुद्र सेन से हुआ जो है वो उन्होंने बहुत ज़्यादा बड़ा इस्थापित किया थे तो कौन सी पुत्री का विवा वाकटक राजा रुद्रशेन से हुआ प्रभावती नालंदा विश्वविध्याले का संस्थापक किसे माना जाता है नालंदा विश्वविध्याले जो की बिहार में है इनके संस्थापक जो है वह कुमार गुप्त को माना जाता है तो ऐसे भी पूछा जा सकता है कि नालंता विस्वविद्याले जो है वो किस काल की देन है तो वह है गुप्त काल की देन है नेक्स्ट है गुप्त सामराज्य के किस सासक ने मोर्यों द्वारा नेर में सुधर्शन जील का जील नो द्वार करवाया गुप्त सामराज्य के किस सासक ने मोर्यों द्वारा जो सुधर्शन जील बनवाई गई थी तो उसका जील नो द्वार करवाया तो इसका सही आंचर है इसकंद गुप्त ने जुनागड अभिलेक के अनुसार यानि जुनागड अभिलेक में लिखा गया है कि इसकंद गुप्त ने मोर्यों द्वारा जो सुदर्शन जील बनवाई गई थी उसका जील द्वार करवाया था नेक्स्ट कुशन देखेंगे जुनागड अभिलेक में लिखित किस गुप्त साशक को हूनों से जुजना पड़ा और अनततह पराजित भी किया जुनागड अभिलेक तो ऐसे अगर आपको याद रखना है कि जुनागड अभिलेक जो है वह है गुप्त सामराज्य से इसकंद गुप्त ने हुनों को पराजित किया था ये हमें जानकारी जुनागर अविलेक से मिलती है नेक्स्ट कुश्चन करेंगी गुप्त समराट किस धर्म को मानते थे तो ये वैदिक धर्म को मानते थे चंद्रगुत जित्य के समय कौन सा चीनी यात्री भारत आया था तो हमने जब हर्षवर्दन पड़ा था तो उस समय हर्षवर्दन के टाइम पर चीनी यात्री हुए इंसांग भारत आया था उसके बाद चंद्रकुप्त 2nd के समय फायान चीनी यात्री है वो भारत आया था तो इन में confusion ना हो तो इसे ऐसे याद रखना है आपको कि हर्ष हा से start होता है और उसके समय में हो इंसांग आया था वो भी हा से start होता है ठीक है आप एक को याद रख लेंगे तो ये वाला आपको याद रहेगा कि फायान जो था वो चंद्रकुप 2nd के समय आया था नेक्स्ट हैं म्रच कटिकम नाटक के लेखक कौन थे तो लास्ट चैप्टर्स में हम ये कर चुके हैं जो हमने पिछले classes में किये थे इसका सही आंसर है शुद्रक तो आपके रिवीजन ही हो रही है अगर कोई repeat होता है question मुढ्राराख्षस नाटक के लेखक कौन थे इसका सही आंसर है विशागदत विशागदत ने मुढ्राराखषस नाटक लिखा था नेक्स्ट है, सु विख्याद अमर सिंग कालीदा शुद्रक विशाक्दत, किसके दरवार में थे? इसका सही अंसर है चंद्रगुप्त सेकंड चंद्रगुप्त सेकंड या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के समय नवरत्न थे तो उनमें चिकिसक, गणितग्य और इसके अलावा कुछ खगोल, चास्त्री ये सबी थे तो यहां पर कुछ नाम है अमर सिंग, कालिदा, शुद्रक, विशाक्त थे ये सबी चंद्रगुप्त सेकंड के तरवार में थे और नवरत्न के बारे में भी मैं आपको पहले बता चुकी हूँ नेक्स्ट हैं, दसम्ल प्रणाली का अविश्कार भारत में किस काल में हुआ, दसम्ल प्रणाली का अविश्कार भारत में गुप्त काल में हुआ उसके बाद है आपका next question असी फुट मुची बुद्ध की तांबे की मूर्टी कहां इस्थित है? इसका सही आंसर है नालंदा में, यानि बिहार में गुप्त कालीन समाज की मुख्य विसेशनाएं क्या थी? गुप्त कालीन समाज की मुख्य विसेशनाएं क्या थी? उचिस्थान प्राप्त था समाज में, इस्त्रियों का समाज में भी महत्वपूर्स्थान था, परदा प्रता नहीं थी, इस्त्री सिक्षा भी थी और आट प्रकार के विवाओं का भी उलेक किया गया है यानि गुप्त कालीन समाज में, समाज जो था वह बहुत अच्छे इस्तर पर था बर्धन वंस के संस्थापक कौन थे, बर्धन वंस या फिर पुश्य भूती वंस, इस तरीके का नाम आएगा, तब भी आपको याद रखना है कि पुश्य भूती वंस के संस्थापक कौन थे तो इसका सही आंसर है पुश्य भूती, पुश्य भूती बंस के संसापक पुश्य भूती थे यहां तो आप याद रख लेंगे लेकिन अगर वर्धन बंस आता है तो आपको भी याद रखना है कि संसापक पुश्य भूती थे नेक्स्ट है राज्य वर्धन का वद किस साशक ने किया था राज्य वर्धन जो की हर्ष वर्धन का ही भाई था तो उसका वद जो है वह है 606 ईसवी में गौड साशक ससांक ने किया था हर्ष के समय कौन सा चीनी यात्री आया तो देखिए हर्स के समय कौन सा चीनी यात्री आया तो अभी हमने डिसकस किया था वेंसांग जो है वो चीनी यात्री भारत आये थे हर्स के समय में तो देखिए पहले अगर क्रम से पूछा जाता है तो फायान जो है वो पहले आये उसके बाद वेंसांग आये आपका syllabus की according हम first unit जो है वो complete कर चुके हैं और second unit जो है वो अब हमारी चल रही है और 10th की first chapter में आपकी syllabus की according आपकी second unit जो है वो भी complete हो जाएगी तो चलिए पालवंस का उद्भव किस से माना जाता है पालवंस का उद्भव किस से माना जाता है तो इसका सही अंसर है सास्सो पचास इस्वी के लगभग गोपाल से पालवंस का उद्भव माना जाता है तो पालवंस के जो संस्तापक हैं वो कौन है गोपाल नेक्स्ट है पालवंस का सबसे महान राजा कौन था इसका सही आंसर है पालवंस के सबसे महान राजा थे धरम पाल नेक्स्ट है किसकी राजसभा में सुमात्रा की राजा बाल पुत्र देव का दूत आया था तो सुमात्रा वही है जो हमने ब्रहत्र भारत में हमने पढ़ा था इंडोनेशिया जो विश्व का सबसे बड़ा द्वीब समू है तो उसी का भाग था सुमात्रा और जावा तो आपको ये बताना है किसकी राजसावा में सुमात्रा की राजा बाल पुत्र देव का दूत आया था तो इसका सही आंसर है देव पाल देव पाल ही थे पाल वन्स की राजा जिन्होंने अपनी राजधानी पाटली पुत्र से बंगाल ले गए थे नेक्स्ट कुश्चन है कुश्चन 129 वह बौध बिक्षू जो दसवी पाल राजा की निमंत्रन पर वहां गया तो देखिए कुश्चन यह पूछा जा रहा है कि वह बौध बिक्षू जो दसवी पाल राजा नेपाल की राजेकाल में तिबबत की जो राजा थी उनके निमंत तो यहाँ पर तिब्बत जो है वो मिस हो गया है वह है बहुत बिक्षू जो दसवी पाल राजा नेपाल की राज्यकाल में तिब्बत की राजा की निमंत्रन पर वहां गया कहां गया दसवी पाल राजा नेपाल की राज्यकाल में तो इसका सही आंसर है अतिशा अतिशा तिब्बत के राजा के निमंत्रन पर पाल राजा नेपाल की राजिकाल में गया नेक्स्ट है राष्टकूट वंस की स्थापना किस ने की थी इसका सही आंसर है राष्टकूट वंस की स्थापना दंती दुर्ग ने 736 इस्वी में की थी और कहा की थी महाराष्ट में की थी ठीक है नेक्स्ट है किस साशक ने ऐलोरा में केलास मंदिर बनवाया किस साशक ने ऐलोरा में केलास मंदिर बनवाया तो इसका सही आंसर है कृष्ण प्रथम ने देखिए कई बार एक्जाम में ये पूछा गया है कि अजन्ता की गुफाएं जो हैं वो किस काल की देन है तो आपका आंशर होगा कुप्त काल की देन है और एलोरा जो है एलोरा में कैलास मंदिर जो है वह है किस के समय में बने थे तो राश्ट गूटों के समय बने थे ठीक है ये भी आपको याद रखना है और एलोरा में कैलास मंदिर का निर्मार जो है वो कृष्ण प्रथम ने बन वाया था नेक्स्ट है गुर्जर प्रतिहार के शाशक वर्थ सराज को किसने पराजित किया था गुर्जर प्रतिहार के शाशक वर्थ सराज को किसने पराजित किया था इसका सही आंसर है राश्ट गूट वंस के चौथे शाशक धुर्वने किसने किया था राश्ट गूट वंस के चौथे शाशक नेक्स्ट है किस साशक ने गुर्जर प्रतिहार शाशक नागवट सेकिन और पाल शाशक धरम पाल को पराजित किया किस साशक ने गुर्जर प्रतिहार शाशक नागवट सेकिन और पाल शाशक धरम पाल को पराजित किया इसका सही आंसर है 50 आशक गोविंद तृतियने, किसने किया? 50 आशक गोविंद तृतियने next question पर चलते हैं question 134, माननेकेट को राष्ट्रकूट्रों की राजधानी किसने बनाई? माननेखित जो वर्तमान करनाटक में है तो इसको राष्ट्रकूटों की राष्धानी जो है वो किसने बनाई इसका सही आंसर है अमोग वर्ष ने किसने बनाई अमोग वर्ष ने नेक्स्ट है 135 किस अरव्यात्री ने अमोग वर्ष की गरना विश्व के ततकालिन चार महान शाशकों में की तो इसका सही आंसर है कि अमोग वर्ष जिनों ने मानने खेद को राष्ट्रकूटों की राष्धानी बनाई थी तो उन्हें सुलेमान अरव्यात्री ने विश्व के ततकालिन चार महान शाशकों में इनकी गरना की है नेक्स्ट है कुश्यन 136 अरवों ने राष्ट्रकूटों के शाशकों को किस से संबोधित किया देखिए शिंद की ओर से अरवों का जो प्रथम आकरमण था उसका बहुत ही डटकर सफलता पुरवक सामना जो है वो नागभट प्रथम ने किया था, जो की गुर्जर शाशक थे, है ना, ये भी आपको याद रखना है, तो वही अरब हैं जिन्होंने राश्टकूर्ट वन्स के सासकों को वलहरा के नाम से संबोधित किया, नेक्स्ट चलते हैं, question 137, गुर्जर प्रतिहारवंस का पहला साशक कौन था, जिसने समराट की पदवी धारन की, इसका सही आंसर है, वत्सराज, गुर्जर प्रतिहारवंस के साशक वत्सराज, जिन्होंने सबसे पहले समराट की पदवी धारन की थी, और इसके साथ ये भी याद रखना है, कि गुर्जर प्रतिहारवंस की स्थापना जो है, वो नागवट प्रत्थम ने की थी, किसने की थी, नागवट प्रत्थम ने की थी, नेक्स्ट है, कुश्चन 138, गुर्जर प्रतिहारवंस का सबसे प्रतापी शाशक कौन था, इसका सही आंसर है, सबसे प्रतापी शाशक जो है, वो मिहीर बोज था, कौन था, मिहीर बोज जिसे राजा बोज भी कहा गया, और मिहीर बोज ने ही आदिवरा की उपादी धार की थी और इसके साथ एक और आपको याद रखना है कि मिहिर बोज के समय ही जो अरव यात्री सुलेमान आया था जिसने राश्टपूर्ट वंस के साशकों को वल्लहरा कहा था तो एक बार और रिपीट कर देती हूँ में कि गुर्जर प्रतिहार वंस की स्थापना जो है वो नागभट प्रत्थम ने की थी पाल वंस की स्थापना जो है वो किस ने की थी कोपाल ने की थी राश्ट कूट वंस की स्थापना दंती दुर्ग ने 736 इसवी में की थी मिहिर बोज के समय कौन सा अरभ यात्री भारत आया था तो हमने अभी ये समझा था कि सुलेमान जो था अरभ यात्री वह मिहिर बोज के समय भारत आया था और मेहिर बोज कौन था गुर्जर प्रतिहारवंज का था या राष्ट्रकूर्डवंज का था तो मेहिर बोज जो था वो गुर्जर प्रतिहारवंज का प्रताप्टी शाशक था जिसने आदिवरा की उपादी धारण की थी करपूर मंजरी नाटक की रचेता कौन थे? इसका सही आंजर है राजशेखर, राजशेखर करपूर मंजरी नाटक की रचेता थे उसके बाद नेक्स्ट कुश्यन है, महा कवी राजशेखर का शिश्य वा उनका सनरक्षक कौन था? इसका सही आंजर है, महिंद्रपाल ये राजशेखर का शिश्य भी था और उनका सनरक्षक भी था तो कुश्यन इस तरीके से भी पूचा जा सकता है, कि महा कवी राजशेखर जो थे, वो किसके दरवार में थे? महिंद्रपाल के दरवार में थे नेक्स्ट है, महमूद गजणवी के हमले के समय कन्नोच का शाशक कौन था? इसका सही आंसर है, राज्यपाल महमूद गजणवी ने जब हमला किया था, तो उस समय कन्नोच का शाशक राज्यपाल था, जो की पालवंच का था और यह डर से, महमूद गजणवी के आकरमण की डर से यह है, शाशन छोड़कर भाग भी गया था नेक्स्ट है, कुरल जो तमिल भासा में लिखा गया ग्रंथ है, इसकी रचना किसने की? इसका सही आंसर है, इसकी रचना की तिरुवल्लुवर ने नेक्स्ट है, कुश्चन 144, चोल वन्स के राजा ने पुहार या पुगार वन्स की नीव डाली तो वो चोल राजा कौन थे? इसका सही आंसर है, करिकाल चोल राजा ने पुहार या पुगार वन्स की नीव डाली तो इसको भी आपको याद रखना है आपका किबल रीट का ही नहीं बलकि आपका पटवारी का सेकंड ग्रीट का फर्स्ट ग्रीट का आपके इतनी अच्छी तैयारी हो रही है यह आपको पता भी नहीं है और जब आप एक्साम देंगे जब आपको यह पता लगीगा कि हम तो कितना ज़्यादा समझ कर कुश्यंस को कर गए और हमने कौन बुक्स जो है वो कंप्लीट भी कर ली नेक्स्ट है चोल बंस की राजधानी को उरणपुर उरणपुर ना होका यहाँ पर इसे आप सही कर लेना उरणपुर उरणपुर से कावेरी पत्नम कौन ले गया था इसका सही आंसर है कि चोल बंस की राजधानी को उर्यूर से कावेरी पत्नम ले जाने वाले थे करिकाल यह वही चोल बंस के राजा थे जिनोंने पुगार बंस की नीव डाली थी नेक्स्ट है तनजोर में भगवान सिव का राज राजेश्वर मंदिर ने बन वाया था यह बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट कुष्यन है यह सीटेट में भी यह कुष्यन जो है वो आपका पूछा जाचुका है तो इसका सही आंचर है राज राज प्रत्थम ने तंजोर में भगवान सिव का राजिश्वर मंदिर जो है वो बनवाया था नेक्स्ट है संपूर्ण मद्रास मैसूर कुर्ग और सिंगल दीप को अपने अधीन करके पूरे भारत का एक शत्र समराट कौन बना तो हम दक्षिन भारत की राजवन्सों की बात कर रहे हैं तो संपूर्ण मद्रास मैसूर कुर्ग और सिंगल दीप को अपने अधीन करके पूरे भारत का एक शत्र समराट कौन बना इसका सही आंचर है जिन्होंने भगवान सिव का राज-राजेश्वर मंदिर तंजोर में बनवाया था वही राज-राज प्रत्थम ने दक्षिन भारत में मद्रास मैसूर कुर्ग और सिंगल दीप को अपने अधीन करके भारत का एक शत्र समराट बने थे इसका सही आंसर है राजेश्वर प्रत्थम ने किसने की थी राजेश्वर प्रत्थम का पुत्र राजा धिराजवचालुक के राजा सोमिस्वर के साथ कौन सा युद्ध हुआ था यह कुश्यन भी बहुत जादा इंपोर्टेंट है कि जब कोपम का युद्ध हुआ था राजा धिराज वह चालुक के राजा सोमिस्वर के साथ तो इस युद्ध में जो राजेश्वर प्रत्थम का पुत्र था राजा धिराज वह मारा गया था किस युद्ध में कोपम के युद्ध में नेक्स्ट है वीर राजेंद ने चालुक्यों को किस युद्ध में पराजित किया था इसका सही आंसर है कुंडल संगमम का युद्ध इसमें वी राजिंद ने चालुक्यों को पराजित किया था तो इससे पहले चालुक्यों ने राजिंद प्रिथम की पुत्र जो था राज धिराज उसको हराया था और उसमें वो मारा भी गया था उसके बाद हुआ था कुंडल संगमम का युद्ध जिसमें चालुक्यों को हराया था नेक्स्ट है कुश्चन 151 चालुक्यों वह चोलों के एक नए बंस की सापना किसने की थी? चालुक्यों वह चोलों के एक नए बंस की सापना करने वाले थी? कोलो तुंग किस ने की थी कोलो तुंग ने की थी नेक्स्ट कुश्चन करेंगे कुश्चन 152 है चोल राज्य में प्रिछलित सोने का सिक्का क्या कहलाता था जो सोले ओसका होता था चोल राज्य में प्रिछलित सोने का सिक्का क्या कहलाता था नेक्स्ट है चोल राजे में भूमी की उपच का कितना भाग लगान के रूप में मिलता था चोल राजे में भूमी की उपच का एक बटा छे या छटवा भाग जो है वो लगान के रूप में मिलता था तो चोल प्रशाशन के बारे में अगर देखते हैं तो संपूर्ट चोल राज्य जो है वह चार भागों में बटा था और चोलों का प्रशाशन जो है वह ग्राम पंचायत प्रणाली पर आधारेता नेक्स्ट है राज-राज-प्रथम का तंजोर का शिव मंदिर किस सैली में बना है तो इसका सही आंसर है द्रमिन्ट शैली किस में बना है द्रमिन्ट शैली में बना है नेक्स्ट है चोल युग में मंदिरों की किस सैली का विकास हुआ था तो इसका सही आंसर क्या होगा कि चोल युग में मंदिरों की गोपुरम सैली का विकास हुआ था याद रखना है इसको गोपुरम सैली का विकास हुआ था कब हुआ था चोल युग में मंदिरों की गोपुरम सैली का विकास हुआ था नेक्स्ट है question 156 नहरों की प्रणाली दक्षिन भारत में किसकी देन है? इसका सही आंसर है चोलों की नेक्स्ट है question 157 चोलों की मंदिर में सर्वुत्तम मंदिर कौन सा है? चोलों की मंदिर में सर्वुत्तम मंदिर कौन सा है? इसका सही आंसर है चिदंबरम वा तंजोर का मंदिर चिदंबरम वा तंजोर का मंदिर चोलों की मंदिर में सर्वुत्तम मंदिर है नेक्स्ट है question 158 चोल राजा किस धर्म के अनुयाई थे? इसका सही आंसर है चोल राजा शैब धर्म यानि शिव को मानते थे शैब धर्म के अनुयाई थे इसका सही आंसर है महेंद्र वर्मन या महेंद्र वर्माने देखिए पाल राजा जो थे वो अपने नाम के पीछे पाल लगाते थे जैसे धर्म, पाल, गोपाल और जो पल्लव राजा थे वो अपने नाम के पीछे वर्मा या वर्मन लगाते थे ये थोड़ा सा याद करने की बात है क्योंकि बहुत सारे शाशकों के बारे में हम उत्तर भारत और दक्षण भारत के वंसों में पढ़ते हैं तो वहां हम confuse हो जाते हैं तो पल्लव राजा थे वो अक्सर क्या लगाते थे वर्मन या वर्मा लगाते थे और पाल वंस की राजा जो थे वो क्या लगाते थे पाल नेक्स्ट है पल्लव राजाओं में महान वास्तु निर्माता कौन था तो इसका सही आंसर है महेंद्र वर्मन नेक्स्ट है मामलपुरम महाबलीपुरम नगर की स्थापना किसने की वो कहां पांच रथ मंदिरों का निर्मान करवाया तो बुक में बहुत अच्छी जो है वो तस्वीर दिखाई भी गई है पांच रथ मंदिर बने हुए हैं तो इस जो निर्मान जो है वह है किसने करवाया था महाबलीपुरम में इसका सही आंसर है जो प्रारंबिक पल्लव राजा थे उन्होंने महाबलीपुरम नगर की स्थापना की थी और वहाँ पर पांच रथ मंदिरों का निर्मान करवाया था गलती से भी इस चैप्टर का एक भी कुश्चन आपको मिस नहीं करना है क्योंकि आप इतनी महनत करोगे और आप ऐसे कुश्चन को अगर छोड़ दोगे और वही कुश्चन आपका एक्जाम में पूस लिया जाएगा तो आपकी महनत भी बिकार हो सकती है कहां से प्राप्त सिक्कों से प्रमारित होता है कि नहपान गौत्मी पुत्र साथ करनी से पराजित हुआ तो कहां के सिक्कों से हमें ये पता चलता है नहपान गौत्मी पुत्र साथ करनी से पराजित हुआ ता यह हमें जोगल धामभी के सिक्कों से प्राप्त होता है किस लेख में गौत्मी पुत्र साथ करनी को चेहरात वंस का उन्मूलक कहा गया इसका सही आंसर है नासिक लेख में नेक्स्ट है कुशन 164 चस्टक का पुत्र रुद्रदामन के बारे में किस अभिलेख से जानकरी मिलती है चस्टक का पुत्र रुद्रदामन ठीक है तो रुद्रदामन किस के पुत्र थे चस्टक के उनके बारे में हमें जानकरी किस अभिलेख से मिलती है इसका सही अंसर है जूनागर अभिलेख से हमें रुद्रदामन के बारे में पता चलता है नेक्स्ट है कुश्चन 165 किस राजा ने कांची पर अधिकार किया, वह कवी बिलहड को संरक्षन प्रदान किया, तो वो कौन से राजा थी जिन्हों ने कांची पर अधिकार किया, वह कवी बिलहड को संरक्षन प्रदान किया, इसका सही अंसर है, सात्वी नरीस विक्रमा दित्य सस्ट ने कांची पर अ और कवी विलहर को संद्रक्षन प्रदान किया. Next है, question 166, विक्रमांक देवचरित नाम ग्रंत किसने लिखा था? तो इसका सही आंसर है, विलहर कवी ने विक्रमांक देवचरित नाम ग्रंत लिखा था. और विलहर जो थे, उनको संद्रक्षन जो है, वह सातवे नरेश जो विक्रमां दिएक्ते सउचरित थे, उन्होंने संद्रक्षन प्रदान किया था. Next है, किस चालुक के राजा ने अस्वमेद यग किया? तो इसका सही आंसर होगा, पुल्केसिन प्रथम. कुलकेशिन प्रत्तम जो चालुक के रजा थे उन्होंने अस्वो मेग यग किया था next question है 168 question, मिताक्षिरा क्या है, तो इसका सही अंसर है हिंदु कानुन का एक अधिकारिक गραन्त मिताक्षिरा है मिताक्षिरा हिंदु कानुन का एक अधिकारिक ग्रन्त है नेक्स्ट है question 169 मद्दे एशिया की लड़ाकू जाती का क्या नाम था जिसने पक्षमी अफगानिस्तान वा बलुचिस्तान के सारे प्रदेश पर अपना अधिकार कर लिया था तो मद्दे एशिया से कुछ जातिया जो थी वो भारत पर आक्रमन करके और भारत में भी उन्होंने प्रवेश किया था जिनमें शक, हूर, कुशार ये सबी विदेशी जातिया थी तो मद्दे एशिया की सक लड़ाकू जाती जिसने पक्षमी अफगानिस्तान और बलुचिस्तान के सारे प्रदेश पर अधिकार कर लिया था नेक्स्ट हैं, सक किस दर्रे से होते हुए भारत आये थे सबसे पहले जो विदेशी जाती आये थी, पो थी शक जाती और ये भारत में एंट्री करते हैं बोलन दर्रे से नेक्स्ट है, कुशिन 1671 किस प्रदेश को जीतकर शकोने सोअरास्ट में सक शाशन की स्थापना की? तो उन्होंने सिंदु प्रिदेस को जीत कर next है question 172 मथुरा के प्रारंभिक शक शत्रप कौन थे? मथुरा के सबसे पहले जो शक थे शत्रप कौन थे? इसका सही आंसर है हमामश और हगान ये मथुरा के प्रारंभिक शक शत्रप थे तक्षिशिला कहा है पाकिस्तान में शक्षक्ति का विनास किस ने किया तो इसका राइट आंसर है पलवों ने सक्षक्ति का विनास किया तक्षिला में नेक्स्ट है कुशान वंस का संस्थापक कौन था तो इसका सही आंसर है कुजुल कड़ फिसस प्रथम जिनका शाषन 15-25-25 तक रहा था ये कुजुल कड़ फिसस प्रथम कुशान वंस के संस्थापक माने जाते हैं तो इन्हें आप याद कर लीजेगा ये आपके एक्जाम में पूछा जाने वाला कुशन है नेक्स्ट है कुशन 175 किस कुशान राजा की मुद्राओं पर तरभुज तरशूल धारी व्याग्र चर्मा ग्राही नंदी अभिमुक भगवान सिव की आकरती अंकित है तो वो कौन स ये कुशान राजा थे नेक्स्ट है 176 भारत में पहली बार अपने नाम के सोने के सिक्खे किसने चलाए तो भारत में सबसे पहले सोने के सिक्खे चलाने वाले थे कुशान राजा कुशानों ने सबसे पहले सोने के सिक्खे चलाए थे वो भी अपने नाम के next है कुशानों को अन्य किन नामों से जाना जाता है कुशानों को और अन्य नामों से जाना जाता है तो इन्हें यूची और तोचेरियन इन दोनों नामों से भी जाना जाता है next है question 178 किस कुशान शासक के समय चौथी बौध संगती संपन हुई और कहां हुई जिसकी अध्यक्षता आचारे पार्चुने कस्मीर के कुंडलवन में की थी तो वो कुछान शाशक थे राजा कनिश्क राजा कनिश्क के समय में चोती बोद संगती हुई थी एक कुशन ये बनता है यह बोद संगती कुंडलवन कस्मीर में हुई थी ये दूसरा आपका question बन जाता है यहीं से और ये पूचा जा सकता है कि इसकी जो चौती बौस अंगिती थी उसकी सदस्यता जो उसकी अध्यक्षता जो है वो किसने की थी तो आचारे पार्शोने की थी next है question 179 next है राजा कनिश्क की प्रतम और दूसरी राज़धानी क्या थी तो राजा कनिश्क ने सबसे पहली राज़धानी पेशावर को बनाई थी और दूसरी मतुरा को बनाई थी next है question number 180 सक समवत किसने चलाया very very most important question सक समवत किसने चलाया था गुप्त समवत जो था वो 319 ईस्वी में गुप्त सामराज्य में किसने चलाया था चंदरगुप्त ने चलाया था चंदरगुप्त प्रथम ने चलाया था और संग सक समवत जो है वह 78 ईस्वी में कनिस्क ने चलाया था नेक्स्ट है question 181 कनिस्क की खड़ी मूर्ती अंकित सोने की मुद्रा कहां पाई गई कनिस्क की सोने की मुद्रा जिसके उपर उसकी खड़ी मूर्ती बनी हुई है तो वह हमें कहां पर प्राप्त हुई इसका सही आंसर है महा इस्थान बोगरा नेक्स्ट है question 182 बौध धर्म की महायान साखा का अभिद्य वप्रचार किस राजा की समय हुआ था तो सबसे पहले ही नियान साखा आई थी उसके बाद बौध धर्म की महायान साखा का अभिद्य और प्रचार राजा कनिश्क की समय हुआ था इनी की समय में चौती बौध संगति का आयोजन भी किया गया था नेक्स्ट है किस राजा की दर्वार में पार्ष्व ये ए नहीं आएगा या दर्वार में पार्ष्व वसूमित्र अस्वगोस ये सबी तो बौध विचारक थी नागरजुन जो गड़ी तक गया था चरक जो चिकिस्सत था ऐसे विद्वान हुए तो राजा कनिस्क के दर्वार में वसूमित्र अस्वगोस पार्ष्व नागरजुन और चरक जैसे विद्वान थे नेक्स्ट है क्वेशन वन एटी फोर मद्दे एशिया की बरवर जाती का क्या नाम था जिसने सकों की भाती भारत में प्रवेश किया था तो इसका सही आंसर है हून जिन्हें दैते भी कहा गया नेक्स्ट है क्वेशन वन एटी फाइफ किस हून सरदार ने गुप्त सामराज्य को समाप्त करके महाराजा दिराज की पदवीधारन की थी तो इसका सही आंसर है तोर्मार नामक सरदार ने गुप्त सामराज्य को समाप्त किया और महाराजा दिराज की पदवीधारन की थी ये लास्ट कुश्यन था इस चेप्टर का जम करेंगे 10th क्लास का चेप्टर नमबर 2 संघर्स कालीन भारत जिसमें हम 1206 इसवी से लेकर 1757 इसवी तक का पढ़ेंगे इसका मतलब आपका जो दिल्ली सल्तनत काल है वहाँ से स्टार्टिंग हो भी और प्लासी के युद्ध तक ये चलेगा तो इसमें हम सभी जो भी दिल्ली सल्तनत में जो वंस हुए थे गुलाम बंस, खेलजी बंस, दुगलग बंस, सैयद बंस ये सब भी हम देखेंगे उसके बाद मुगल काल भी पढ़ेंगे और उसके बाद हम प्लासी का युद्ध भी पढ़ेंगे तो ये सब आपके इस चैप्टर में है और एक पूरी यूनिट जो है वो ये चैप्टर कवर करता है आपके स्लिबस के अकॉर्डिंग तो चलिए स्टार्ट करते हैं कुश्यन बन है मोहमद बिन कासिम वह सिंद की राजा दाहिर के बीच भयानक संघर्स कब हुआ था मोहमद बिन कासिम और सिंद की राजा दाहिर के मद्धे जो भयानक संघर्स है वह कब हुआ था तो इसका आंसर होगा 712 इसवी में अब थोड़ी सी इसकी बात कर लेते हैं कि अर्वों का जो पहला आक्रमन था वह मोहमद बिन कासिम के समय का ही माना जाता है से पूछ लिया जाएगा कि अर्वों का प्रथम आक्रमन मोहमद बिन कासिम के समय कब हुआ था तो 712 इसवी में मोहमद बिन कासिम और सिंद की राजा दाहिर के बीच भयानक संघर्स कब हुआ था 712 इसवी में तो इस युद्ध में क्या हुआ था जो राजा दाहिर थे वो मारे गए थे और इनकी जो पतनी थी उन्होंने जोहर किया था तो भारत का सबसे पहला जोहर जो है वो भी यही माना जाता है भारत का राजिस्तान का नहीं भारत का प्रथम जोहर जो है वो कब हुआ था 712 इसवी में ही हुआ था नेक्स्ट है question 2 भारत में मुस्लिम राज्य की सुरुवात कब हुई थी? भारत में मुस्लिम राज्य की सुरुवात जो है वो कब हुई थी? 1226 में कुतुबुद्दीन एबग के समय जो मुहमुद गौरी था वो जब भारत पर उसने आगर्मन किया था तो उसके बाद वह यहाँ पर कुतुबुद्दीन एबग को दिल्ली के साशन पर चोड़ कर और वह बापस गजनी चला गया था लेकिन बापस जब जा रहा था तो खोकरों जाती के द्वारा उसकी भी हत् अपर पर चोड़ के अपर वह बाद कerk थी इसलिए भारत में बुस्लिम राजी की सुरुवात जो है वह हो कुतुबुद्दीन एबग से माने जाती है नेक्स्ट है दिल्ली सल्तिनत काल का समय क्या था? दिल्ली सल्तिनत काल का समय जो है वह था बाराशो चै whitesVya से लेकर 1526 इसका सही आंसर है गुलाम वंस को हम यामिनी वंस के नाम से भी जानते हैं और इलवरी वंस के नाम से भी जानते हैं कुटुबुदिन एवक ने अपनी राजधानी किसे बनाई थी देखिए भारत में गुलाम बंस का जो संसापक है वो कुटुबुदिन एवक को माना जाता है तो इसने अपनी राजधानी जो है वो दिल्ली को नहीं बनाया इसने अपनी राजधानी जो है वो किसको बनाया लाहूर को Next है Question 6 अईसे Question जो है वो ही एक्जाम में आपके पूछे जाएंगे तो बिल्कुल ध्यान रखना है एक एक Question कुतो मिनार की पहली मस्जिद किसने और किसकी स्मरती में बनवाई कुतो मिनार की पहली मस्जिद किसने बनवाई और किसकी स्मरती में बनवाई तो इसका सही आंसर है कुतो मिनार की पहली मस्जिद जो है वो है कुतोबुदीन एबक ने बनवाई या फिर ऐसे भी बोल सकते हैं कि कुतोब मिनार का निर्मान कुतुबुदीन एबक ने करवाया तो यह ख्वाजा कुतुबुदीन बक्तियार काकी की इसमरती में बनवाई ठीक है तुर्कों के द्वारा बनवाई गई पहली मस्जिद भारत में तुर्कों के द्वारा बनवाई गई पहली मस्जिद जो दिल्ली में बनी कुबबत उल इसलाम मस्जिद कौन सी है? कुबबत उल इसलाम मस्जिद अभी इसे नोट कर लेजिए अपनी नोटबुक में और यह कुबबत उल इसलाम मस्जिद वह 27 विश्नु मंदर को तोड़वा कर बनवाई गई थी कुटूबधीन की मिरत्यु कैसे ह הי थी? कुतु बुद्दीन की मृत्यू जो है वो है चोगान या पोलो खेलते हुए 1210 इसवी में हुई थी ठीक है इसे भी आपको याद रखना है ऐसे पूछ लिया जाता है कुतु बुद्दीन की मृत्यू जो है वो कैसे हुई थी तो चौगान जिसे पोलो कहते हैं तो यह केलते हुए हुई थी और लाहुर में हुई थी जब वो चौगान या पोलो खेल रहे थे तो गोडे से गिर गए और गोडे से गिरने की वज़े से उनकी मौत हो गई मुस्लिम सामराज्जे का और दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कौन माना जाता है मुस्लिम सामराज्य का संस्थापक जो है वह कुतुबुदिन एवक को माना जाता है लेकिन जो वास्तविक संस्थापक है वो इल्टुतमिष को माना जाता है और इनका शाशनकाल जो है वो 1210 से 1234 ईसवी तक रहा इल्टुतमिष ने रडधंबोर मालवा का विल्ला दुर्ग कब जीता इल्टुतमिष ने रडधंबोर और मालवा का विल्ला दुर्ग कब जीता तो इसका सही आंसर है 1224 सीसवी में रडधंबोर और 1223 सीसवी में विल्ला दुर्ग को जीता नेक्स्ट है इल्टु तमिष ने मंगोल चंगेज खां से डर कर भागे हुए खारिज्म शाह की किस पुत्र की सायता नहीं की तो ऐसे भी पूचा जाता है कि इल्टु तमिष ने किस से भारत को बचाया था वह खारिज्म शाह की पुत्र को पकड़ना चाह रहा था लेकिन इल्टु तमिष ने उसकी सायता नहीं की और मंगोलों से भी भारत को भी बचाया तो हो पुत्र था मंगवर्नी इल्टु तम इसने मंगोल चंगेज खां से डर कर भागे हुए मंगवर्नी की सायता नहेंगी नेक्स्ट है question 12 रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी? तो इसका सही अंसर है रजिया सुल्तान इल्टु तम इसकी पुत्री थी नेक्स्ट करेंगे question 13 रजिया ने किसे अमीर अकूर जिसे अश्रुशाला का प्रधान कहा जाता है उसे निक्त किया तो इसका सही आंसर है मलिक जमालुद्दीन याकूत को रजिया ने अमीर अकूर निक्त किया नेक्स्ट देखेंगे question number 14 बल्वन का उपनाम क्या था तो रजिया सुल्तान के बाद ग्यासुद्दीन बल्वन बने थे रजिया सुल्तान जो पहली महला मुश्लिम सासिका थी तो ग्यासुद्दीन बल्वन जो था उसका उपनाम था उलुग खा ग्यासुद्दीन बल्वन ने इक्ता प्रणाली जो थी वहभी समाप्त की थी और इक्ता प्रणाली जो चलाई थी वो इल्तुतमिष ने चलाई थी तो आपको ये याद रखना है कि इल्टु तमिस ने एक्ता प्रणाली चलाई थी, जिसकी समापती बलवन ने की थी Next है, Question 15, बलवन कौन था? तो इसका आंसर है, बलवन इल्टु तमिस के चहल गानी दल से समबंदित एक तुर्की दास था इल्टु तमिस, जो 40 गुलामों का एक संग था, तो उसका एक तुर्की दास था Next है, बलवन ने मंगोलों का सामना करने के लिए एक सैन्ने विभाग को पुनरगठन किया तो उसका नाम था दीवाने आरिज, बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट कुश्यन है ये कि बलवन ने दीवाने आरिज सैन्ने विभाग की स्थापना की थी Next है, कुश्यन 17, सिजदा और पाबोस की प्रथा किसने प्रारम की ये वो प्रथा थी जिसमें जो राजा होता था तो उसके पैरों को चूम कर और सर जुखाने की ये प्रथा थी, तो ये है प्रथा जो है वो किसने स्टाट की, बलवन ने स्टाट की Next है, कुश्यन 18, लोह और रक्त की नीती किसने बनाई? लोह और रक्त की नीती बनाने वाला था बलवन next है question number 19 Kyゅ मर्स की हत्याकर जलालुदीन किलजी ने स्वैम को सुल्थान कब घोसित किया जलालुदीन किलजी ने किलजी बंस की स्थाफना की थी ठीक है 1290 में किलजी बंस का संस्थाफक जलालुदीन किलजी को माना जाता है और उसने किलजी बंस की स्वयम को सुल्तान घोसित किया 1290 में और खिल जीवन्स की स्थापना की next है question number 20 राजत्व सिद्दान्त किसने चलाया तो इसका सही आंसर होगा बलवन ने बलवन जिसने रक्त और लोह की नीती अपनाई थी इक्ता प्रणाली को समाप्त किया था सिजदा और पाबोस की प्रारंब किया था तो इसने राजत्व सिद्दान्त चलाया था ये क्या था? इसमें सुल्तान का जो पद होता था उसको प्रतवी पर इश्वर की चाया माना जाता है यानि जो कुछ है वो सुल्तान ही है नेक्सट है थормड़ी वंकी स्थापना किस ने की थी? तो ये हमने अभी देखा था कियोंत्री वंकी स्थापना जो है वो की थी जलालुदीन फिरोज खिलजी ने ठीक है? अगर फिरोज नहीं आता है तो जलालुदीन खिलजी यह लिक़्ा होगा कौन था जो कि अपने आपको सिकंदर सेकंड बोलता था तो इसका सही आंसर होगा अलाउदीन खिल जी अलाउदीन खिल जी इनके बच्पन का नाम था अली मुर्शारव ठीक है? मुर्शारव और जो अलाउदीन खिल जी उसने उपादी जो है वो सिकंदर इसानी की धारण की थी इसका उदेश जो था वो विस्व विजय करना था अलाउदीन खिल जी का उदेश था विस्व विजय करना गुजरात की बगेला राजबूद राजा कर्ण देव के खिलाफ सैन्य अभिहान किस खिलजी सासक ने चलाया तो वो सुल्तान थे अलाउदीन खिलजी Next है question 24 अलाउदीन ने रर्धमबर और चिक्तोड पर आक्रमन कब किया था जब हम राजिस्थान का इतिहास पढ़ेंगे तो वहाँ पर भी ये पूछा जाएगा कि अलाउदीन ने रर्धमबर और चिक्तोड पर आक्रमन कब किया था तो देखिए रर्धमबर पर आक्रमन किया था 1321 में जब वहाँ के साशक हमीर देव चोहान थे ठीक है और हमीर देव चोहान के समय ही क्या हुआ था जोहर हुआ था तो राजिस्थान का सबसे पहला जोहर जो है वो 1301 इसवी में रर्धमबर में हुआ था 1303 इसवी में चित्तोड पर आक्रमन किया था और उस समय रतन सींग राजा थे वहाँ के जो शाशक थी वो थी रतन सींग तो रतन सींग के समय जो रानी पदमावती थी उन्होंने जोहर किया था और ये हमें पता चलता है जो मलिक मुहमद जाईसी थी उन्होंने पदमावत में ये लिखा है 1940 में नेक्स्ट है अमीर कुसरो के अनुसार अलाउदिन किल जी के दक्षिन भारत से ने अभिहान में मलिक काफुर कहां तक पहुँचा अमीर कुसरो जो की अलाउदिन किल जी का दरवारी कवी था ये आपको याद रखना है इसके अलावा अमीर कुसरो की जो वुक थी खजाइन उल्फतु जिसमें उसने अलाउदीन का ही वर्डन किया है तो ये भी याद रखना है कि अलाउदीन खिलजी का दरवारी कवी अमीर कुस्रो जिसने खजाइन उल्फतु नामक बुक लिकी थी जिसमें अलाउदीन का वर्डन किया था तो उसने दक्षन भारसेन अभ्यान में म वैसल राज और पांडे राज, इनको जीतने के बाद और वह रामेश्वरम तक पहुँचा था, दक्षिन भारत के बिल्कुल अंत तक पहुँचा था, ठीक है, नेक्स्ट है, अलाउदीन ने कौन सी उपादी धारन की थी, तो अब ही हमने देखा था, अलाउदीन ने कौन सी उपादी धारन की थी, तो अलाउदीन ने खलीफा की उपादी धारन की थी, नेक्स्ट है, कुश्चन प्रंटी सेवन, अमीर कुस्रो ने अलाउदीन को किस पदवी से विवोसित किया, तो उन्होंने अलाउदीन को विश्व का सुल्तान और जनता का चरवाहा कहा, और अलाउदीन खिलजी इसने स्वयम सिकंदर इसानी की उपादी धारन की थी, क्योंकि वोई खुद को सिकंदर बोलता था, क्योंकि सिकंदर का उदेश भी विश्व विजय था, और अलाउद अलावधीन का सबसे महतवपूर सुधा क्या था अलाओ दिन का सबसे महतवपूर सुधार था बाजार नियंदर्ण next है निम्न का मिलान करे चलिए दीवाने रियासत सायना या दन्ड़ाधिकारि मुहतसि वरीत और ममालिक तो जब हम दिल्ली सल्तनत में जो प्रशाशन था, तो वो पढ़ेंगे जब ये जो शब्द हैं वो यूज होते हैं, तो देखिए दिवाने रियासत जो है वो व्यापार का नियंतरक रखने वाले अधिकारी को बोलते थे, सायना या दंडा अधिकारी जो है वो बाजार का द और जो गुप्तचर अधिकारी होता था, उसे बोलते थे वरीद ए ममालिक, तो ये आपको याद रखना है, सैनिकों को सबसे पहले किस मुस्लिम शाशक ने वितन दिया, तो देखिए, सबसे पहले अलाउदिन खिल जी ने क्या किया था, एक तो बाजार नियंतरन की जो नी अलाउदिन खिल जी के पुत्र का क्या नाम था, इसका सही अंसर है, कुतु बुद्धी मुभारक खिल जी, नेक्स्ट है, खिल जी वंस का अंतिम सुल्तान साशक कौन था, तो नासरुद्दीन खुशरव शाह जो है वो खिल जी वंस का अंतिम सुल्तान साशक था, नेक्स् Q33. तुगलक वंस का संस्थापक कौन था? तो तुगलक वंस का संस्थापक था ग्यासुद्दीन तुगलक. Next है Q34. ग्यासुद्दीन तुगलक ने अपने पुत्र को वारंगल किस राजा के खिलाफ भेजा? जोकी तेलंगाना के राजा थे. तो देखिए ग्यासुद्दीन तुगलक जो था उसने मलिक उल्गाजी के उपादी भी धारन की हुई थी. ये भी आपको याद रखना है. और ग्यासुद्दीन तुगलक के बारे में ये भी बात है कि ग्यासुद्दीन तुगलक और निजा रमुद्दीन ओलिया थे उन्हों ने उन्हें एक लाइन कही थी कि हुनोस दिल्ली दूरस्तियानि कि दिल्ली अभी दूर है तो ये लाइन भी आप याद रखिएगा क्योंकि कई बार ये लाइन जो है वो पूछ ली जाती है इसके अलावा अमीर कुछो जो थी उन्हों ने ग्यासुद्दीन तुगलक के बारे में कहा कि सैकुणों, पंडितों, कोतों ये अपनी पकड़ी में चुपा के रखता था ठीक है ये भी आपको याद रखना है ग्यासुद्दीन तुगलक का अंतिम सैनिक अभ्यान था बंगाल के विद्रो का दमन, क्योंकि इसके बार ही की मरत्यूं हो गई थी किसे कहा जाता है तो इसका सही आंसर है जुना खा जिनका पहले नाम जुना खा था बाद में मुहमद बिन तुगलक हुआ तो इन्हें रक्त का पिपासा कहा जाता था नेक्स्ट है कुश्चन 37 मुहमद तुगलक के समय तुगलक सामराजय कितने प्रांतों में बटा हुआ था तो कितने प्रांतों में बटा हुआ था तो इसका सही आंसर है तेईस प्रांतों में बटा हुआ था कुश्चन 38 मुहमद तुगलक ने देवगिरी राजधानी का नाम बदल कर क्या रखा तो मुहमद तुगलक ने देवगिरी राजधानी का नाम बदल कर क्या रखा जिनका पहले नाम था जूना खा तो इसका सही आंसर है दौलतावाद देवगिरी से नाम बदल के क्या रखा और उस समय दिल्ली सल्टनत में उसे दीवान एको ही कहा जाता था, तो अगर पूछ लिया जाए कि दीवान एको ही विवाकिस आपना किस ने की, तो मुहमद बिन तुगलक ने की, नेक्स देखते हैं 39, सांकेतिक मुद्रा की तुगलक वन्स के सुल्तान ने चलाई, तो इसका सही आंसर है, मुहमद बिन तुगलक ने चांदी के सिक्के के स्थान पर तामवे के सिक्के चलाई, ठीक है, और देश में अगर जब मुद्रा की कमी हुई, तब उसने सांकेतिक थी तो इन्हें पागल साशक भी कहा जाता है ठीक है वैसे तो ये सल्तनतकाल के सबसे विद्वान सासक थी हगोल सास्ति भी थे और गणितग्य आयोर्विज्यान इन सबी के ग्याता थे फिर भी इन्हें पागल साशक भी कहा जाता है नेक्स्ट है यहाँ पर कुछ मिस हो गया है देखिए कि मौरकों से जो इबन बतूता आया था वह किसके काल में आया था 1333 इस्वी में मौरकों से इबन बतूता जो आया था वह किसके काल में आया था तो वह आया था मोहमद बिन तुगलक के समय तो कुश्यन आपको दुबारा से मैं बता देती हूँ कि इसका मतलब यह है यहाँ थोड़ा सा मिस हो गया तो थोड़ा कन्फ्यूजन है यहाँ पर मोहमद बिन तुगलक के समय में मौरको से इबन बतूता जो यात्री था वह 1333 में भारत में आया था ठीक है और किसके शाशनकाल में आया था मोहमद बिन तुगलक के शाशनकाल में आया था नेक्स्ट है 41 सैना की नौकरी और सरकारी नौकरी को बंसानुगत किसने बनाया यह अगर किसी की सरकारी नौकरी है तो जो उसका पुत्र होगा वहे भी उसी नौकरी में लग जाएगा अपने पिता की मृत्यु के बाद तो यह फिरोज सहा ने चलाया धा नेक्स्ट है 42 फिरोज शाह के महतवलपूर कारे कौन कौन से थे तो इसका सही आंसर है फिरोशा के महतमूर का रहे थे भवन निर्मान कला, हिसार फिरोजा, फिरोजावाद, जोनपुर नगर बसाया, नहरे कुदवाई, पाग लगवाई, खरबूज और अंगूर की जो खेती थी उनको प्रोसाहन दिया तो ये सारे काम जो हैं वो फिरोजाव के थे, इसके अलावा आभी हमने देखा कि रोजगारों के लिए जो कारखाना है, वो फिरोजाव तुगलक ने, उन्होंने ही खुलवाया था, और मुहमद बिन कासिम जो था, उसने सबसे पहले जजिया कर लगाया था, उसके बाद दि की साशक मुहमद बिन कासिम ने जजिया कर लगाया, उसके बाद फिरोजाव तुगलक ने लगाया, उसके बाद फिर मुगलकाल में अकबर ने, औरंग जेव ने और फरुक्षियर ने नेक्स्ट है, चौबिस में से चार मुख्य कर फिरोजाह ने कौन कौन से रखे, चौबिस कर लगे हुए थे, तो उन में से केवल चार करों को ही फिरोजाह ने रखा, तो वो चार कर थे, खराज, जकात, खुम्स और जजिया, देखे, खराज जो था, वो था भूमी पर लगने वाला कर, जजिया, गैर मुसल्मानों पर लगने वाला कर, और खुम्स था, युद्ध में लूट का जो माल था, वो सैनिकों में वित्रण किया जाता था, तो वो कर था, नेक्स्ट है, कौश्चिन 44, फिरोजाह ने दासों के लिए कौन सा विभाग खोला, तो उन्ह ने दीवाने बंदगान, दीवाने बंदगान विभाग खोला, नेक्स्ट है, कुश्चिन 45, तुगलक वंस का अंतिम साशक कौन था, तो नासुरुद्दीन महमूद, तुगलक वंस का अंतिम साशक था, कहीं पर महमूद तुगलक भी आ जाता है, तो यहां तुगलक वंस क समाप्ति हो गई है आप देखिए तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमन कब किया था तो इसका सही आंसर है 1398 इसवी में कुशन 47 वीडियो थोड़ा सा बड़ा है लेकिन अगर हम थोड़ा सा बड़े नहीं करेंगे क्योंकि 10th क्लास में चैप्टर जो है वो बहुत ज्यादा बड़े भी है सयद वन्स की स्थापना किस ने की थी अब यहां से सयद वन्स स्टार्ट होता है सयद वन्स की स्थापना की थी 1414 इसवी में खिजर खाने ठीक है तो सयद वन्स का जो टाइम पीरिड है वो बहुत कम था 1412 से 1451 तक नेक्स्ट है कुश्यन 48 लोदी वन्स की स्थापना किस ने की सयद वन्स से ज्यादा कुश्यन बनते भी नहीं है लोदी वन्स की स्थापना किस ने की इसका सही आंसर है लोदी वन्स का जो स्थापक था वो था बहलोद लोदी जिसने 1451 में लोदी वन्स की स्थापना की थी नेक्स्ट है आगरा नगर की स्थापना किसमे की थी तो इसका सही आंसर है 1506 इस्वी में सिकंदर लोदी ने आगरा नगर की स्थापना की थी और सिकंदर लोदी जो था उसका उपनाम गुलुरुखा था क्या था गुलूरू खाँ देखिए आगरा नगर की स्थापना पंद्रह सो चार इसवी में ये भी देखने को मिलता है तो इसने क्या किया था आगरा को अपनी राजधानी बनाया था और यहां पर बादल गड का किला भी बनवाया था नेक्स्ट है और सिकंदर लोदी की मृत्यू जो है वह भी आगरा में ही हुई थी सिकंदर लोदी का उपनाम क्या था यह हमने अभी देखा था सिकंदर लोदी का उपनाम था गुलूरू खाँ कोश्शन 51 1517 से 18 में इब्राहिम लोदी और लाना सांगा के बीच कौन सा युद्ध हुआ अब ये बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट कोश्शन है की 1517 से 18 इनके बीच में अब्राहिम लोदी और आना सांगा के बीच कौन सा युद्ध हुआ था तो इसका सही आंसर है खातोली का युद्ध खानवा का युद्ध नहीं आएगा यहां आएगा खातोली का युद्ध तो इस युद्ध में अब्राहिम लोदी जो है वह भी पराजित हो गब हुआ था इब्राहिम लोधी और बाबर के बीच फानीपत का पहला इफ़ तो इसका सही अंसर है 1526, 21 अपरेल 1526, आप पूरी डेट को याद रखिएगा, 21 अपरेल 1526 पानीपत का पहला युढ बाबर और इब्राहिम लोधी के बीचinekा बीच में हुआ था, लेकिन बाबर के पास क्या था तोप खाना था तो इस युद में इबरहायम लोधी इसलिए पराजितना हो जाता है और ये लोधी वंस का साशक था जो की लड़ते हुए वहीं पर ही युद भूमी में ही मारा जाता है और इसके बाद जो दिल्ली सल्तनत की जो सत्ता थी वो मुगलवंस की स्थापना हो जाती है तो दिल्ली सल्तनत काल जो था वो 1206 से 1526 तक का माना जाता है पार्ट टू दिल्ली सल्तनत काली प्रशाशन तो ये बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट चैप्टर है चलिए स्टार्ट करते हैं सुल्तान की उपादी किन शाशकों द्व पहला तुर्की शाशक जो था वो था महमूद गजनभी नेक्स्ट है कोश्यन टू दिल्ली सल्तनत काल में केंद्रिय शाशन संस्था मजलिस एक खलवत जो वर्तमान मंत्री परिश्यत की हैं उसके चार इस्थम कौन-कौन से थे तो दिल्ली सल्तनत काल में जो केंद्रिय श चार भी बोलते हैं और दीवाने रिसालत जिसे की वर्तमान में विदेश मंतरी कहा जाता है ठीक है इसे याद रखिएगा थोड़ा सा ये नाम जो है वो टीपिकल है लेकिन फिर भी इनको एक दो बार आप देखेंगे तो ये याद हो जाएंगे नेक्स्ट है क्वेशन नमबर 3 वजीर का कार्याले क्या कहलाता था तो देखें इसका आंसर है दीवाने विजारत जो की वित्य विभाग होता है ना वर्तमान में उसी तरीके से वजीर का कार्याले जो था वो दिल्ली सल्थनतकाल में दीवाने विजारत था next पर चलेंगे question number 4 दिवाने विजारत के करमचारी कौन-कौन थे तो दिवाने विजारत यानि वित्विभाग के करमचारी कौन-कौन थे ऐसे आप याद रखिएगा तो दिवाने विजारत के थे मुस्तोफी जिसे महालेखा परिक्षक भी कहते हैं question number 5 है दिवाने मुस्तकराच विभाग की स्थापना किसने की थी? तो इसका आंसर है अलाउदीन खिल जी अलाउदीन खिल जी नहीं दिवाने मुस्तकराच विभाग की स्थापना की थी question 6 मुहमत तुगलक ने भूमी को क्रशी योग्य बनाने है तो किस विभाग की स्थापना की थी? मुहमत तुगलक ने भूमी को क्रशी योग्य बनाने के लिए किस विभाग की स्थापना की थी? तो इसका आंसर है दिवाने अमीर को ही किसकी स्थापना की थी? दिवाने अमीर कोही की स्थापना जो है वह मुहमत तुगलक ने की थी नेक्स्ट है सर्व प्रथम सैने संगठन विभाग प्रारंब किया सर्व प्रथम सैने संगठन विभाग जो है वो किसने प्रारंब किया था तो सबसे पहले सैनेकों के लिए जो विभाग बनाया था वो बलवन ने बनाया था तो बलवन ने सबसे पहले सैने संगठन विभाग जो है वो प्रारंब किया था नेक्स्ट है कोश्यन एट इस्थाई सैना वेतन और हुलिया प्रारंब की तो ये हम पहले कर चुके हैं कि पहले जो सैना थी उनको वेतन खुम्स के माध्यम से दिया जाता था और खुम्स क्या होता था जो लूट का जो भी माल होता था उसी मैंसे सैना को दिया जाता था लेक अलावदीन खिलजी ने जो इस्थाई सेना रखी और उस सेना को जैसे मंतली पेमेंट देते हैं उसी तरीके से वेतन दिया गया और हुलिया प्रथा दागने की जो प्रथा है वह भी अलावदीन खिलजी ने प्रारंब की नेक्स्ट है कुशियन नाइन से दिल्ली सल्टनतकाल में राज महल के लिए छे करमचारी कौन कौन थे तो दिल्ली सल्टनतकाल में राज महल के लिए जो छे करमचारी थे वो थे देखिए वकीर एदर, बारबक, अमीर ए हाजिव, अमीर ए सिकार, अमीर मंजलिस और सर ए जहा तो इस तरीके से आपको ये थोड़ा सा कटिन लग रहा है याद करने में, लेकिन देखिए, छह करमचारियों मैंसे आपको अमीर, यहाँ पर भी अमीर, यहाँ पर भी अमीर और यहाँ पर भी अमीर, तो तीन तो जो हैं, वो आपको याद हो जाने चाहिए, और उसके बाद वकीरेदर, बारवक और सरे जहाँदार, ये दो-तीन बार आप इसको revise करेंगे, याद हो जाएगा. Next है, Question 10, युद्ध के समय लूट के सामान को क्या कहा जाता था? तो ये मैंने अभी इसका जिक्र किया था, कि युद्ध के समय जो लूट के सामान होता था, उसे कहते थे खुम्स, या कहीं कहीं पर आपको खुम्स भी लिखा हुआ मिलेगा, तो युद्ध के समय लूट के सामान को कहा जाता था, खुम्स. नेक्स्ट है कुश्यन 11, ये चक्टर जो है, इसमें कुछ कुश्यन जो है, वो बहुत ज़्यादा डिपिकल था, लेकिन फिर भी ये बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है, आपको छोड़ना नहीं है, एक भी कुश्यन, प्रांतिय शाषन विवस्था में प्रांत पतियो कौन करता था, प्रांत पती की नुक्ती जो है, वह कौन करता था, तो जिन्हें वली या नाजिम कहा जाता था, तो उनकी नुक्ती जो है, वो सुल्तान करते थे, नेक्स्ट है, जिले का राजस्व अधिकारी कौन होता था, जो की राजस्व एकत्र करना जिसका अधिकार मे सीक नहीं सिक कहा जाता था जिले की राजस्व अधिकारी को next है question 14 इसलाम धर्में सरवोच्च स्थान किस का था ? इसलाम धर्में सबसे सरवोच्च स्थान जो था वो था सरीयत का ठीक है? सरीयत जो था वो सबसे उपर था next है question 15 मुसलिम राज्य में सर्वोच इस्थान किसका होता था ठीक है तो इसलाम धर्मों में सर्वोच इस्थान किसका था सरियत का सरियत के बाद जो इस्थान था वो था खलीफा या उलेमा का ठीक है मुसलिम राज्य में सर्वोच इस्थान किसको दिया गया खलीफा या उलेमा को नेक्स्ट है कुशिन नमबर 16 दिल्ली सल्तनत में सर्वोचिस्थान होता था दिल्ली सल्तनत काल में सर्वोचिस्थान जो है वो किसका था तो यहां सुल्तान जो होता था उसी का पद जो है वो सबसे सर्वोच होता था तो एक बार रिपीट कर देते हैं कि इसलाम धन में ुचिस्तान सुल्तान का हो दर्था नेक्स्ट है 70 सुल्तान की सक्ति पर किस वर्ग का प्रभाव रहा तो इसका नेक्स्ट है इलतु तमिज के काल में 40 अमीरों का समू क्या कहलाता था इल्टो तमिज के काल में 40 अमीरों का समूह क्या कहलाता था इसका आंसर है चहल गानी क्या कहलाता था चहल गानी नेक्स्ट है question 19 दिल्ली सल्दनत काल में वनसानुगत सिद्धान्त किसने लागू किया था इल्टो तमिज जो थे उन्होंने वनसानुबस सिद्धान्त जो है वो लागू किया था इल्टो तमिज के कोई पुत्र नहीं था उनकी पुत्री थी रजिया सुल्तान तो इल्टो तमिज की मृत्यू के बाद शाशन जो है वो रजिया सुल्तान के हाथ में आ गया था तो सबसे पहली जो मुसलिम साशिका थी जो की रजिय सुल्तान थी वो गद्दी पर बैटी थी इसका आंसर है अरबी फार्शी पिती नेक्स्ट है दिल्ली सल्तनतकाल में सेना के भाग कितने थे दिल्ली सल्तनतकाल में सेना के कितने भाग थे तो यहां तीन भाग थे गोडसवार सेना, गज सेना और पैदल सेना नेक्स्ट है कुश्यन नमबर 22 सल्तनत काल के तीन कर जो अलाउदिन खिलजी ने लगाये थे 24 कर चलते थे तो उसमें जो तीन कर थे वो चलाये थे अलाउदिन खिलजी ने करशी कर, चरी कर और चराई कर तो देखें करशी कर जो था वो खेती पर लगता था और चरी कर जो था वो मकान पर लगता था और चराई कर जो है वो पाशू पर लगता था Next है Question 23 सिचाई कर किसने लगाया? इसका अंसर है फिरोशाहा तुगलक ने सिचाई कर लगाया इसके अलावा फिरोशाहा तुगलक ने 24 में से 4 प्रकार के ही कर थे वो रखे एक तो खराज, जकात, जजिया और खुमस तो यह हम पहले इनकी बात कर भी चुके हैं तो यहाँ दो कुश्यन जो है वो आपसे पूछे गए हैं किसे चाई कर किसने लगाया? फिरोशाह तुगलक ने इसके अलावा फिरोशाह तुगलक ने 4 प्रकार के कर जो हैं वो लगाये थे खराज, जकात, जजिया और खुमसगर बरनी किसके दरवारी इतिहासकार थे? तो किसके दरवार में थे बरनी? आपको यह बताना है कि बरनी किसके दरवार में थे? तो बरनी इतिहासकार जो थे वो फिरोशाह तुगलक के दरवार में थे next है सलतनतकाल का अक्वर किसी कहा जाता है तो इसका answer है फिरोश हातुगलक को सलतनतकाल का अक्वर कहा जाता है तो आपका जो दिल्ली सलतनतकाल का प्रशाशन था उसके सभी question जो है वो include हो गए इसमें मुगल काल बाबर से ऑरंग जेव तक चलिए स्टार्ट करते हैं, कुश्यन नंबर वन है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब और किसके बीच हुआ? तो इसका सही आंसर है कि पानीपत का प्रथम युद्ध जो है वो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच 1526 इस्वी में हुआ था और इस युद्ध में इब्राह इब्राहिम लोदी को परास्त करके भारत में मुगल सामराज्य के स्थापना किस ने की? पानीपत के युद्ध में जो 1526 को लड़ा गया था उसमें इब्राहिम लोदी को परास्त करके भारत में मुगल सामराज्य के स्थापना बाबर ने की थी नेक्स्ट है कुश्चन 3 बाबर किस वंस का था तो इसका सही आंसर है बाबर तैमूर वंस का था नेक्स्ट है कुश्चन 4 बाबर ने फर्गना की गद्धी पर बैट कर किसकी उपादी धारण की किसकी उपादी धारणकी बादशा की उपादी धारणकी Next है question number 5 खानवा युद कब और किसके बीच हुआ तो उसका सही answer है खानवा का युद जो है वह है बावर और राना सांगा के बीच में 1527 इसवी में हुआ और इस युद्ध में भी बाबर जो है वो विजई हुआ नेक्स्ट है चंदेरी का युद्ध कब हुआ तो इसका सही आंसर है चंदेरी का युद्ध चंदेरी के मेधनी राय और बाबर के वीच में 1528 इस्वी में हुआ था नेक्स्ट है घागरा का युद्ध कब हुआ घागरा का युद्ध कब हुआ तो ये कुशन जो है वो बहुत इंपोर्टेंट है और इनकी सन और किस-किस के बीच में ये युद्ध लड़े गए थे ये सब भी आपको याद होने चाहिए तो घागरा का युद्ध जो है वो 1529 इसमी में बाबर और अफगानों के बीच में हुआ था तो चलिए मैं आपको बाबर के जो स्टार्टिंग से जो भी युद्ध थे वो एक बार याद करवा देती हूँ देखिए आप एक लाइन याद रखिए कि बाबर ने पहले पानी पिया खाना खाया उसके बाद चंदा देकर घर गया तो यह ट्रिक जो है वो इसके युद्ध से संबंदित है पानी पिया यानि कि पानी पत का युद्ध जो है वो पहले लड़ा गया खाना खाया उसके बाद खानवा का युद्ध चंदा दिया चंदेरी का युद्ध घर गया और घागरा का युद्ध ठीक है तो इस तरीके से आप इसको याद रखिएगा next करेंगे question number 8 खानवा के युद्ध में बाबर ने किस पद्धिती का प्रियोग किया था खानवा के युद्ध में जो बाबर और रानाशांगा के बीच में लड़ा गया था तो इस युद्ध में बाबर विजई हुआ था बाबर ने इसमें तुगलुकमा पद्धिती और जिहाद का नारा दिया था और खानवा का युद्ध कब हुआ था पंद्रसो सत्ताईसीस्वी में हुआ था next है question 9 खानवा के युद्ध में विजई होने पर बाबर ने कौन सी उपादी धारण की और बादशागी उपादी जब वो फरगना की गद्धी पर बैठा था जब उसने धारन की थी next है question 10 बाबर की मरत्यू कब हुई और उसे कहां दफनाया गया तो बाबर की मृत्यु जो है वो है 26 दिसंबर 1530 इसवी में आगरा में हुई थी और उसे राम बाग में दफनाया गया लेकिन बाबर की इच्छा की अकॉर्डिंग उसे बाद में काबुल में दफनाया गया जैसा कि उसने अपनी बाबर नामा जो है उसकी आतम कता उसमें उसने लिखा था नेक्स्ट है कुश्यन 11 बाबर ने अपनी आतम कता किस भासा में लिखी तो बाबर की जो आतम कथा उसका नाम याद रखना है बाबर नामा या तुझके बाबरी ठीक है और यह उसने तुर्की भासा में लिखी इसी में उसने लिखा था कि उसे जब उसकी म्रक्ति हो जाती है तो उसे काबुल में दफनाया जाए नेक्स्ट है बाबर नामा का तुर्की भासा से पार्सी भासा में अन्वाद किस ने किया बाबर ने अपनी आतम कथा तुर्की भासा में लिखी थी और इसे पार्सी भासा में अन्वाद करने वाले थे अब्दुर रहिम खान खाना नेक्स्ट है 13 हिमायू ने अपने भाईयों को कौन से प्रदेश दिये बाबर की मृत्यू के बाद हिमायू के भाईयों में उत्रादिकार के लिए लड़ाई भी हुई थी और संगर्स भी चला था काफी समय तक उसके बाद हिमायू जो है वो सबसे बड़ा था तो उसने अपने चारों भाईयों को कामरान को काबुल और कांधार दिया असकरी को संथल हिंदाल को अलवर और सुलेमान को बदक्वा ठीक है यह याद रखिएगा नेक्स्ट है 14 कुशन हिमायू ने किस सहर की स्थापना की थी हिमायू ने किस सहर की स्थापना की थी हिमायू ने दीन पना सहर की स्थापना की थी और हिमायू की जो मृत्यू है वह भी दीन पना सहर में जो एक पुस्तकाले था वहां सीडियों से गिरके उसकी मृत्यू हु हिमायू और शेर खां के बीच बक्सर के निकट चौसा का युद्ध कब हुआ तो वह युद्ध जो है वह 1549 इसवी में हुआ और जिसमें हिमायू हारा गया नेक्स्ट है कुश्यन 16 चौसा का युद्ध जीतने के बाद शेर खांने कौन सी उपादी धारण की चौसा का युद्ध जो 1549 में लड़ा गया था उसमें जो शेर खां था वो बेजाई हुआ था और हिमायू पराजित हुआ था तो जीतने के बाद शेर शासूरी ने शेर श नेक्स्ट हैं शेरशा का वास्तविक नाम क्या था देखिए शेरखा जो शेरखा सूरी थे तो उनका वास्तविक नाम परीद का था नेक्स्ट हैं कुशिन 18 कन्नोज या बिलग्राम का युद्ध कब और किसके बीच लड़ा गया चौसा का युद्ध जो है वह कब लड़ा गया था वो लड़ा गया था 1549 में हिमायू और शेरखा के बीच में और कन्नोज या बिलग्राम का युद्ध जो है वह है 1540 में हिमाय या चौशा का युद्धू ओधा था, ठीक है? हानने के बाद हिमायू भटकल में सेख अली अक्तर के पास गया और कुछ समय बाद सेख अली अक्तर की पुत्री से ही हिमायू ने विवाह किया था नेक्स्ट है question 20 मच्छी बाड़ा का युद्ध किस के बीच हुआ तो इसका सही आंसर है नसीब घां एवम ततार खां के नेत्रत्व वाली अफगानी सेना और हिमायू के बीच में एक तरफ तो अफगानी सेना थी और दूसरी तरफ मुगल सेना हिमायू की मृत्यू कब हुई हिमायू की मृत्यू जो है वह 24 जनवरी 1556 में जोस ने दीन पना नगर बसाया था उसमें इस्तित्पुस्त काले की सीडियों से गिर कर हुई थी किस मुगल शाशक ने 7 दिन 7 रंग के कपड़े पहनने का नियम बनाया था कि पूरे सप्ता जो है वो अलग-अलग रंग के कपड़े पहनता था तो वो था हिमायू हिमायू जो 7 दिन में 7 रंग के कपड़े पहनता था नेक्स्ट है 23 सूर सामराज्य का संस्थापक कौन था सूर सामराज्य का संस्थापक जो है वह था फरीद खा जिनका बच्पन का नम फरीद का था और बाद में उनका नम शेर्शासूरी पड़ा तो ये सूर सामराज्य के संस्थापक माने जाते हैं कौन शेर्शासूरी नेक्स देखेंगे सेर सासूरी को सेर खां की उपादी किस ने दी तो सेर सासूरी को सेर खां की उपादी देने वाले थे बिहार के साशक बहार खां जब उन्होंने शेर शाशूरी को निहत्ता और शेर के उपर वार करते हुए देखा तब उन्होंने उन्हें शेर खा की उपादी से नवाजा था और इनके बच्पन का नाम क्या था फरीद खाँ नेक्स्ट है गिरी सुमेल का युद किसके मध्य हुआ था गिरी सुमेल का युद किसके मध्य हुआ था तो ये कुशन जो है वो बहुत जादा इंपोर्टेंट है कि गिरी सुमेल का युद जो है वह है 1544 इसवी में मारवाड के मालदेव के साथ हुआ था सेरसा सूरी का और म नेक्स्ट हैं शेर्षा की मृत्यू कैसे और कब हुई शेर्षा सूरी की मृत्यू जह है वह है कालिंजर की युद्ध के दौरान बारूद में विस्पोर्ट होने से 1544 इस्वी में हुई थी कुशन 27 बंगाल के सोनार गाउं से पैसावर ग्रैन ट्रक रोड का निर्मान किस ने कराया तो ग्रैन ट्रक रोड का निर्मान जो है वो बंगाल से पाकिस्तान तक था और इसका निर्मान जो है वह है सेर्षा सूरी ने कराया शेर्षा सूरी का मकवरा कहा है? तो इसका आंसर है सासाराम बिहार में नेक्स्ट है मैं मुठी भरबाजरे के लिए हिंदुस्तान की सल्तनत खो देता यह कथन किसके थे? तो यह कथन जो है वो शेर्षा सूरी के थे जब गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था मालदेव के जैता कूपा और शेर्षा के बीच में 1544 में तो इस युद्ध को बहुत जीत पाया था तो जीतने के बाद उसने यह बोला था कि अगर मैं मुठी भर भाजरे के लिए हिंदुस्तान की सल्तनत खो देता अकवर का जन्म कब हुआ था तो यहां से अब अकवर से संबनित प्रशन जो है वो स्टार्ट होते हैं देखिए कहीं बच्चों का ये बोलना है कि क्या इसके बाद कोई हमें बुक पढ़नी होगी आप 6 से 10 तक की अगर आपने अच्छे से कवर कर ली तो यही काफी है क्योंकि अगर आप हाई लेवल का अगर एक्जाम देते हैं तो वहां आप आगे की जो बुक हैं वो पढ़ सकते हैं लेकिन रीट के लिए 6 से 10 तक सफिसेंट है अकवर का जन्म जो है वह है अमर कूट के के लिए में 1542 इस्वी में पाकिस्तान में हुआ था नेक्स्ट है कुश्यन 31 महाराना प्रताप का जन्म कब हुआ था देखिए महाराना प्रताप के बारे में तो हम बाद में पढ़ेंगे लेकिन मैंने यहां पर इसलिए ये वाला कुश्यन डाला है क्योंकि याद हो सके कि महाराना प्रताप का जन्म जो है वो 1540 इस्वी में ह और महाराना प्रताप अकवर से दो साल बड़े थे अकवर का जन्म 1542 में महाराना प्रताप का 1540 में अकवर का प्रतम राज्य रोहन कब हुआ अकवर का प्रतम राज्य रोहन जो है वह हुआ था काला नौर में 14 वर्ष की आयू में ही इनका राजय रोहन हो गया था 1556 वी में Next है Question 33 पानीपत की दूसरी लड़ाई कब हुई थी तो ये Question जो है ये भी बहुत ज़्यादा Important Question है देखिए पानीपत की जो पहली लड़ाई थी वो कब हुई थी तो सोचिए मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताई थी पानीपत की पहली लड़ाई 1526 वी में हुई थी और दूसरी लड़ाई जो है वो 5 नवंबर 1556 वी में अफगान से नपती हेमू और अकवर के बीच में हुई थी याद रखना है 1526 वी में भाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में पानीपत की प्रथम लड़ाई 1556 वी में हेमू और अकवर के बीच में पानीपत की तूसरी लड़ाई नेक्स्ट है हेमू ने कौन सी उपादी धारण की थी हल्दी गाटी का युद्ध कब हुआ हल्दी गाटी का युद्ध 1576 करेंगे तो वहां हम पढ़ेंगे इसके बारे में नेक्स्ट है Q36 अकवर ने खांदेज का नाम बदलकर क्या रखा था धन देज नेक्स्ट है अकवर की अंतिम अभ्यान कौन सा था अब यह Q45 जो है यह एक्जामे पूछा जाने वाला Q45 है याद रखियेगा अकवर का अंतिम अभ्यान जो है वो 1601 इसवी में असीरगड विजय यह अकवर का अंतिम अभ्यान था metallics है अकवर ने अब्दुल रहीम को खान खाना की उपादी कब दी थी 1584 इस्वी में गुजरात विजय करने के बाद अकवर ने अब्दुल रहीम खान खाना को खान खाना की उबादी प्रदान की थी नेक्स्ट है अकवर की मृत्यू कब हुई अकवर का जन्म अमरकोर्ट पाकिस्तान में हुआ था और मृत्यू जो है वो इसकी 25 से 1605 इसवी में हुई थी अकवर का मकवरा जो है वह सिकंदरा में है और सिकंदरा आगरा में है नेक्स्ट है 40 अकवर के दीन एलाई धर्म में सम्मलित होने वाला पहला हिंदू राजा कौन था तो वो पहले राजा जो थे वो थे बीरवल देखिए अकवर ने 1581 इस्वी में दीने इलाई धर्म जो है वो चलाया था और उसमें पहला हिंदू राजा कौन था जो संबलित हुआ था वो बीरवल था नेक्स्ट हैं दीने इलाई धर्म का पुरोहित कौन था तो अकवर के द्वारा दीने इलाई चलाया गया था उसमें पहला हिंदू जो संबलित हुआ था वो बीरवल था और इसके पुरोहित जो थे वो थे अबुल फजल नेक्स्ट देखिए जैन मुनी हर विजय सुरी को कौन सी उपादी से अकवर ने संडक्षन प्रदान किया जैन मुनी हर विजय सुरी most important question है ये जैन मुनी हर विजय सुरी को अकवर ने जगत गुरु के उपादी दी थी 43, अक्वर ने इलाही संवत कैलेंडर कब जारी किया था? तो अक्वर ने इलाही संवत कैलेंडर जो है वो जारी किया था 1583 में 1583 में Next है, अक्वर के साथ संधी करने वाला पहला राजपुत कौन था? अक्वर के साथ संधी करने वाला पहला राजपुत था आमेर के कचवाह भारमल कौन थे? आमेर के कचवाह भारमल इनकी पुत्री से ही अक्वर ने विवाह किया था Next है, किस राजपुत राजा को अक्वर ने उच्च पदों पर न्युक्त किया था? तो वो कौन से राजबूत राजा थे जिनको अकवर ने उच्छ पदों पर निउक्त किया था तो वो थे भगवान दास और राजा मान सिंग नेक्स्ट है अब देखिए अकवर की द्वारा जो कारे किये गए थे वो याद नहीं रहते हैं तो यहां मैंने सभी उनके जो विशेश कारे थे उनको मैंने लिख दिया है याद कर सकते हैं से अच्छे से देखिए तीर्थी आत्राकर की समाप्ती जो है वह 1563 इस्वी में अकवर ने की थी जजिया कर जो की गैर मुसलिम पर लगता था यानि की हिंदूओं पर तो उसकी समाप्ती 1564 इस्वी में की थी एक साल बाद इबादत खाना 1575 इस्वी में बनवाया था दी ने इलाई धर्म की स्थापना 1581 इस्वी में की थी पुरोही जो अबुल फजल थे और पहला हिंदू शाशक कौन था जो शमलित हुआ था इस धर्म में बीरवल और नेक्स्ट है इलाई समवत कैलेंडर जो है वो 1583 इस्वी में जारी किया था तो ये सभी एकदम ग्रम से हैं इन्हें आप इस तरीके से याद रखिएगा तीर्थी आत्रा समाप्त 1563 जजिया कर्की समाप्ती 1564 इबादत खाना 1575 दीन इलाई धर्म 1581 और इलाई समवत कैलेंडर 1583 अकवर ने फतेपुर सीक्री में बुलन दर्वाजक किस विजय के उपलक्ष में बनवाया अकवर ने आगरा की फतेपुर सीक्री में बुलन दर्वाजक बनवाया तो वह उसने गुजराद विजय के उपलक्ष में बनवाया नेक्स्ट है 48, यहां से अब जहांगीर के बारे में स्टार्ट होता है, जहांगीर के बच्पन का नाम क्या था, जहांगीर अकवर के पुत्र थे, तो इनके बच्पन का नाम था सलीम, इसलिए इनका नाम पड़ा था, क्योंकि अकवर ने पुत्र की प्राप्ति जो है, वो सेक सलीम चिस्ती की दरगा जो बनी हुई है, वहाँ सेक सलीम चिस्ती से की थी, तो उनके नाम पर ही उन्होंने अपने बेटे का नाम सलीम रखा, और ये इन्हें प्यार से सेखु बाबा भी कहते थे नेक्स्ट है जहांगीर ने अबुल फजल का वद्ध कब कराया जहांगीर ने अपने पिता से विद्रोह किया था तो वो चले गए थे तो अकवर ने अबुल फजल को भेजा था जहांगीर को राजमहल बापस बुलाने के लिए जहांगीर ने अबुल फजल का वद जो है वह 1602 इसवी में करवाया था सलीम ने जहांगीर बादशा के उपादी कब धारन की थी तो उन्होंने 1605 इसवी में की थी आगरा किले में नेक्स्ट है 51 जहांगीर ने किस सिख्ध गुरु को मृत्युदंड दिया था तो सिख्ध गुरु को मृत्युदंड देने वाले दो थे जहांगीर और औरंगजेव तो जहांगीर ने गुरु अरजुन देव को मृत्युदंड दिया था ठीक है ये आपको याद रखना है कि गुरु अर्जुन देव को मृत्यु दंड दिया था जहांगीर ने और जब औरंग जेव पढ़ेंगे तो वहाँ पर गुरु तेग बहादुर को फांसी जो है वो किसने दिलाई थी? औरंग जेव ने सैनिक और व्यापारिक दरस्टी से जहांगीर की कौन सी विजय सबसे महत्वपून मानी जाती है तो इसका अंसर है कांधार विजय नेक्स्ट हैं 1611 इस वी में जहांगीर ने महरु निसा नामक विद्वा से विभा किया वह कौन सी उपादी दी? तो उन्होंने महरु निसा से विभा किया और फिर उन्हें नूर जहां या नूर बहल की उपादी दी कैप्टन हौकिन्स तदा सर टॉमस रो किसके दरवार में आये थे? अब ये कुशन एक्जाम में पूछा भी गया है और आगे भी पूछा जा सकता है कि कैप्टन हौकिन्स और सर टॉमस रो ये आये थे जहांगीर के साशनकाल में नेक्स्ट है सहाजा की बच्पन का क्या नाम था? जहांगीर की बच्पन का नाम क्या था? सलीम और सहाजा की बच्पन का नाम था? खुर्रम नेक्स्ट करेंगे कुश्यन 56 सहाजा का राज्य रोहन कहां हुआ था? तो इनका राज्य रोहन आगरा में 1628 इसवी में हुआ था नेक्स्ट है 57 सोले सो बत्तिस में पुर्तगालियों को सहाजा ने कहां पराजित किया था? तो सहाजा ने पुर्तगालियों को पराजित किया था 1632 इसवी में हुगली में पराजित किया था नेक्स्ट है 58 औरंगजेव ने अपने पिता सहाजा को कहां कैद किया था तो औरंगजेव ने आगरा के किले में सहाजा को कैद किया था नेक्स्ट है धर्मट का युद किसके बीच हुआ था धर्मट का युद्ध किसके बीच हुआ था तो उत्रादिकार के लिए जो युद्ध हुआ था औरंगजेव और दाराशिकों के बीच में धर्मट का युद्ध जो है वाई दाराशिकों और औरंगजेव के बीच में हुआ था जिसमें विजयी औरंग्जेव हुआ था नेक्स्ट है फ्रेंच यात्री बर्नियर टैविनियर इटैलियन यात्री मनुची ये किसके शाशनकाल में आये थे बर्नियर टैविनियर और मनुची ये जब ही आये थे सहाजा के शाशनकाल में और इससे पहले हमने जो देखे थे कि Captain Hawkins, Sir Thomas Rowe, ये सभी जहांगीर के शाशनकाल में आये थे, ठीक है, तो ये दोनों ही आपको याद रखने है औरंगजेव ने दक्कन का Governor किसे न्युक्त किया, तो इसका आंसर है मिरजा राजा जैसिंग को नेक्स्ट है, पुरंदर की संदी कब और किसके बीच में हुई, तो ये संदी जो थी, वह है जून 1665 में सिवाजी और राजा जैसिंग के बीच में हुई थी जून 1665 सिवाजी और मिरजा राजा जैसिंग के 1689 में हिंदूओं पर पुर्णे जजिया कर किसने लगाया था, अकवर ने जजिया कर जो गैर मुसलिम पर लगता था, वो समाप्त कर दिया था, 1564 इसवी में उसके बाद 1689 इसवी में हिंदूओं पर दुबारा से जजिया कर लगाने वाला था औरंगजेव, औरंगजेव एक कटर मुसल्मान था नेक्स्ट है, किस मुगल साशक ने मंदिरों को अधिक तोड़ा, यानि सबसे ज़्यादा मंदिरों को तोड़ने वाला वो मुगल साशक था, औरंगजेव नेक्स्ट है, 65, औरंगजेव ने वीजापूर के बाद कब गोल कुंडा पर भी अधिकार किया, तो यहाँ पर ये तो पता लगता है, कि औरंगजेव ने वीजापूर पर भी अधिकार किया था, और गोल कुंडा पर भी किया था, तो गोल कुंडा पर अधिकार जो है, वो जो मजहब को एक औजार की तरह प्रियोग कर रहा था वो था औरंग जेव. Next है question 67. सिखों के किस गुरु को औरंग जेव ने फासी दी थी? तो जहांगीर ने गुरु अर्जुन देव को फासी दी थी और औरंग जेव ने कुरु तेक बहादुर को फासी दी थी. नेक्स्ट है 68 औरंगजेव की मृत्यू कब होई थी औरंगजेव की मृत्यू कब होई थी तो इसका आंसर है 1707 इसवी में एहमद नगर में औरंगजेव की मृत्यू होई थी तो औरंगजेव से पहले जो मुगल काल था वो अच्छे इस्तिती में था लेकिन औरंगजेव की मृत्यू के बाद मुगल प्रशाशन या मुगल शाशन जो है वो उसकी इस्तिती जो है वो गिरने लगी थी नेक्स्ट है 69 औरंगजेव के बाद शाशक कौन बना तो औरंगजेव की मृत्यू के बाद बहादुर शाह 1707 इस्तिती में शाशक बने इसके बाद से सभी शाशक जो थे वो कमजोर ही थे औरंगजीव की शाशन कल में, कब गोकुल के निद्रत्वों में जाटों और सतनाम्यों ने विद्रों किया पाजम करेंगे मुगल कालीन प्रेशाशन तो यहाँ से आपका कुश्चन जो है, वो 100% अपके एक्जाम में पूछा जाएगा आपका REIT होगा 1st grade या 2nd grade सभी में यहां से एक कुश्चन जो है वो आता ही है और आपको ध्यान से ये देखना है प्लीज शेयर करा करिए वीडियो को क्योंकि सभी को इसका फायदा मिल सके तो चलिए स्टार्ट करते हैं केंद्रिय प्रशाशन की साशन विवस्था क्या थी? तो इसका आंसर है केंद्र उसके बाद केंद्र जो था वो प्रांत या सूबो इसमें बटा हुआ था जैसे आज के राज्य जो होते हैं इस तरीके से उसके बाद सूबे जिलों में बटे हुए थे जिले परगनों में और परगना ग्राम में तो जैसे आज की विवस्ता है इसी तरीके से मुगल काल में केंद्री प्रशाशन की शाशन विवस्ता थी Next है Question 2 मुगल काल में प्रधान सैनापती होता था मुगल काल में जो प्रधान सैनापती होता था वो कौन होता था तो वो बादशा या समराट होता था समराट का पद जो था वो सबसे उच्छ माना गया है और उसी को इश्वर का प्रतिनिदी भी माना गया तो मुगल काल में प्रधान जयनपती जो था वो बादशा या समराट था Next है Question number 3 बादशा के बाद केंद्रिय प्रशाशन का सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता था तो बादशा जो था वो केंद्रिय प्रशाशन में सबसे उच्छ था उसके बाद जो अधिकारी आता था उसको कहा जाता था वकील ए मुतलक या वजीर आला क्या कहा जाता था वकीर ए मुतलक या वजीर ए आला और अकवर ने वजीर ए आला का नाम बदल कर दीवाने कुल रख दिया था ठीक है ये भी आपको याद रखना है कि अकवर ने वजीर ए मुतलक या वजीर ए आला का नाम बदल कर रखा था दीवाने कुल नेक्स्ट हैं question number 4 प्रांतिय शाषन किसमें विवक्त था तो यह बटा हुआ था सूबों में ठीक है सूबों में बटा हुआ था तो सबसे पहले अकवर की समय में 12 सूबे थे लेकिन अकवर ने तीन जो प्रांत थे कांदेश, बरार और एहमत दगर इनको जीता था उसके बाद अकवर के पास 12 सूबे हो गए थे तो सूबों को स्टार्ट करने वाले सूबों की जो विवस्ता थी इसको स्टार्ट करने वाले भी अकवर ही थे नेक्स्ट है, कुश्चन 5, अकवर के समय कितने सूबे थे, तो मैंने यह आपको बताया था, कि अकवर के समय पहले 12 थे, और फिर उन्होंने 3 सूबों, तीन प्रांतों को जीत लिया, तो उसके बाद हो गए 15 नेक्स्ट है, औरंगजेब के समय कितने सूबे हुए, तो औरंगजेब के समय प्रांतों की शंख्या थी 21 नेक्स्ट है, सूबों की विवस्था प्रारम करने वाला समराथ कौन था, तो सूबों की विवस्था चाहे सूबे लिखा हो या प्रांत लिखा हो, एक ही बात है, सूबों की विवस्था और प्रारम करने वाला समराथ था, अकवर क्योंकि उससे पहले शाशन विवस्था के बारे में ध्यान बाबर, हिमायू तो इन लोगों ने नहीं दिया तो अकवर ने ही ध्यान दिया था कुशनेट है दीवाने वित्विभाग का प्रमुक या प्रधान कौन होता है दीवाने वित्य विवाक का प्रमुक या प्रधान उस समय कौन था? तो वह था सद्र मीरे समा कौन था? सद्र मीरे समा Next करेंगे? Question number 8 जिले का शाषन किसके हातों में था? य JUST कुछ लोगों के हातों में था तो उन लोगों को उस समय किस नामों से जामते थे देखिए फौसदार, अमल गुजार, सिकदार, आमिल और कानून गो फौसदार जो था वह सैनिक का प्रमुक होता था सैनिकों का प्रमुक अमल गुजार, माल गुजारी का अधिकारी था सिकदार जो होता था वो परगना का प्रमुक होता था आमिल जो था वो मुनसिफ जो मुनसी होते हैं वो और कानून गो जो था वो पटवारी होता था जैसे पटवारियों का जो अधिकारी होता है वह है ठीक है तो जिले का शाषन जो है वो इन लोगों के हाथ में था फॉसदार अमल गुजार सिकदार आमिल और कानून गो नेक्स्ट है सैना विभाग का प्रमुक कौन होता था तो सैना विभाग का प्रमुक जो है वो कौन होता था सैना पति यार मीर बक्षी आप जब मूवी वगरा देखते हैं तो वहाँ पर भी मीर बक्षी के नाम से संबोधित करते हैं तो ये चीज़ देखी होगी, तो वो सैना विभाग का प्रमुक होता था, हैड होता था नेक्स्ट है काजी उल्कुजात कौन होता था तो काजी ये तो नाम से ही समझ में आ जाना चाहिए कि ये किस पद की बात हो रही है काजी उल्कुजात जो है वह न्याय विवाग का प्रमुख होता था next है question 12 सैना किस प्रथा पर आधारित थी तो जो मुगल काल में सैना जो थी वह मनसबदारी प्रथा पर आधारित थी next है question 13 मनसबदारी किसमे विवक्त थे मनसबदारी किसमें विवक्त थे तो वो जात और सवार में विवक्त थे तो मनसबदार जो यह एक पद होता था यह जात और सवार में बटे हुए थे Next है Question 14 दान और संपत्ती का प्रमुक कौन होता था सद्र उस सुद्र ये दान और संपत्ती का प्रमुक होता था तो ये जो जितने भी अधिकारी हैं जो पद हैं ये याद रखने हैं वीडियो को बार बार देखिए दो तीन बार देखेंगे सुनेंगे तो ये याद हो जाएंगे तोप खाने का प्रमुक कौन होता था तो तोब खाने का जो प्रमुक था वो मीर ए आतिरा या फिर मीर ए आतिश ये भी लिखा होता है तोब खाने का प्रमुक होता था मीर ए आतिरा नेक्स्ट देखेंगे कुश्यन 16 है वाकिया नवीस कौन होता था वाकिया नवीस कौन होता था तो वाकिया यानि की जब कोई चीज वाची जाती है तो वो होता था समाचार पत्र लिखने का काम करने वाला जो समाचार पत्र लिखता था तो उसको बोलते थे वाकिया नवीस वो इसी तरीके की थी दीवान ए तन कौन होता था दीवाने तन यह होता था तन से आप याद रख सकते हैं वेतन तो दीवाने तन होता था जो सैना को वेतन देता था next है question 18 मीर ए बर कौन होता था इसका सही आंसर है वन विभाग का प्रमुक तो इसे भी याद ऐसे रखेंगे वर को वन से याद रखिए मीर ए वर कौन होता था वन विभाग का प्रमुक next question है मुहतसिव कौन होता था मुहतसिव कौन होता था तो सरियत के खिलाफ जो काम करने वाले होते थे जो सरियत के खिलाफ जाते थे उनको रोगना और प्रजा का हित यही मुहतसिव का काम होता था नेक्स्ट है 20 दरोगा ए डांक चौकी कौन होता था गुप्तचर एवं डांक विभाग का प्रमुग जो था वह दरोगा ए डांक चौकी होता था तो ये आपके जो 20 कुश्चन है मुगल प्रशाशन से संबंदित थे सभी प्रशन जो है वो इसमें शामिल है मुगल राजबूत संबंद तो इसमें हम पढ़ेंगे महराव सेखा उसके बाद हमीर देव जोहान महाराणा प्रताब राव चंदर सिन तो इन सभी शाश्कों के सकते हैं जो बच्चे को कोचिंग को पे नहीं कर सकते हैं, जो बच्चे कोचिंग को बड़ी बड़ी कोचिंग को पे नहीं कर सकते हैं तो उन लोगों को फ्री में यहां मैटेरियल जो है वो इसी लिए प्रोवाइट करवा रही हूं है ताकि उनको फायदा हो सके बिल्कुल भी उनको टेंशन नहीं लेनी है कि हम पढ़ाई कैसे करेंगे बिल्कुल आप करेंगे देखिए मैं अपनी इस्तिती को जानते हुए हर बच्चे को इसने शामिल करना चाती हूँ कि जो भी बच्चे जो हैं वो नहीं पे कर सकते हैं जिनकी स्तिती नहीं है इतनी तो वो बच्चे प्लीज जुड़िए हमारे चैनल के साथ और कंटेंड जो है वो आपका इतना अच्छा है इतना मतलब बढ़िया मैं आपको प्रवाइड करवा रही हूँ कि आप रीट के बाद अगर कोई और भी कॉम्टिशन एक्जाम देंगे तो वहाँ भी ये आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा कुश्यन वन है महराव सेखा का जन्म कब हुआ तो महराव सेखा का जन्म 24 سितंबर 1433 में हुआ महराव सेखा का जन्म 24 Settle 1433 में हुआ महराव कुम्भा गद्धी पर कब बैठे महराincुम्भा गद्धी पर कब बैठे तो यहाँ पर मैंने इसलिए इंक्लूड किया है महराव सेखा का जन्म द pushed1433 में होता है और उसी समय 14 से 33 से में महाराणा कुमबा जो है वो गद्दी पर बैठते हैं तो इस तरीके से आप ये दौनों कुशन जो है वो याद रख सकते हैं नेक्स्ट है महाराव सेखा के पिता का क्या नाम था तो महाराव सेखा के पिता का नाम मोकल था next है महाराणा कुमबा की पिता का क्या नाम था तो देखिए महाराव सेखा और महाराणा कुमबा इन दोनों के पिता का नाम मोकल था तो ये भी आपको याद रहेगा next है question 5 महाराव सेखा को महाराव की उपादी किसने प्रदान की थी महराव सेखा को महराव की उपादी किसने प्रदान की थी तो इसका सही आंजर है आमेर के शाशक उदे करण ने आमेर के शाशक उदे करण ने महराव सेखा को महराव की उपादी प्रदान की थी Next है Question 6 महराव सेखा का प्रत्थम सफल अभ्यान कौन सा था महाराव सेखा का सबसे पहला सफल अभ्यान कौन सा था मुलतान, सेवार, नगर चल के सांखला राजपूत पर आकमर कर विजय प्राप्त करना ये उनका सफल अभ्यान था नेक्स्ट है हम अभी महाराव सेखा को पढ़ रहे हैं राजपूत शाशक 1473 इसवी से 1476 इसवी में राव सेखा ने पनी पठानों की साहता से किस पर विजय प्राप्त की थी 1473 से 1477 इसवी में राव सेखा ने पनी पठानों की साहता से किस पर विजय प्राप्त की थी तो उन्होंने नोपसीन जाटू से दादरी और भिवानी नेक्स्ट है कुश्चन एट महाराव सेखा ने किसी अपनी राजधानी बनाया था तो महाराव सेखा ने अपनी राजधानी जो है वो आमीर सर को बनाया था 1449 इस्वी में और गदी पर वो कब बैठे थे नेक्स्ट है कुश्चन नाइन सेखा ने भगवान जगदीज का मंदिर तथा सिकारगड का किला कब बनवाया महाराव सेखा ने भगवान जगदीज का मंदिर और सिकारगड का किला कब बनवाया तो इसका आंसर है 1449 में भगवान जगदीश का मंतिर और 1487 इसवी में शिकारगड का किला बनवाया नेक्स्ट है महाराव सिखा की मृत्यू कहां हुई थी तो महाराव सिखा की मृत्यू जो है वह है रालावता में 1488 इसवी में हुई थी इनका जन्म जो है वह 1433 इसवी में हुआ था और मृत्यू 1488 इसवी में हुई थी तो ऐसे भी याद रख सकते हैं जन्म जो है वह 1433 को और मृत्यू 1488 को नेक्स्ट है 11 कुश्यन महाराव सिखा ने कितने युद्ध लड़े तो इसका आंसर है 52 युद्ध लड़े बहुत ही important chapter चल रही है इन में सो कोई भी question आप exam में देखिएगा तो महराव सीखा जो है उन्होंने कितने युद लड़े थे 52 जैपुर के कच्छवाह वंसके संस्थापक किसे माना जाता है जैपुर के कच्छवाह वंसके संस्थापक जो है वो महराव सीखा को ही माना जाता है next है महराव सीखा की पतनी गंगा कुमारी ने आमेर सर के ले के मुहाने पर कौन सा मंदिर बनवाया महाराव सेखा की पत्नी गंगा कुमारी ने आमेर सर के ले के मुहाने पर कौन सा मंदिर बनवाया तो उन्होंने कल्याण जी का मंदिर बनवाया किसने बनवाया महाराव सेखा की पत्नी गंगा कुमारी ने नेक्स्ट है जैतर सिंग के पुत्र का क्या नाम था जैतर सिंग के पुत्र का क्या नाम था अब हम मेवाड की तरफ आ गए हैं जैतर सिंग के पुत्र का क्या नाम था हमीर देव चोहान जैतर सिंग के पुत्र का नाम हमीर देव चोहान था नेक्स्ट है हमीर देव का राज्य रोहन कब हुआ हमीर देव का राजय रूहन जो है वो कब हुआ था? 1282 इसवी में हमीर देव का राजय रूहन हुआ था, हमीर देव चोहान का नेक्स्ट है हमीर देव ने सिंघहासन पर बैठते ही मांडल गर्ड में किसे पराजित किया रर्थमबोर जीतकर हमीर देव चोहान ने कौन सा यग करवाया रड़ धंबोर विजय करके हमीर देव चोहान ने कोटिय जन्यग कराया बहुत ही important question है ये रड़ धंबोर जीतकर हमीर देव चोहान ने कोटिय जन्यग करवाया ये question जो है वो किसी exam में पूछा भी जा चुका है next है हमीर देव चोहान ने कितने युद्ध लड़े जिसमें 16 युद्ध में तो हमीर देव चोहान विजय रहे थे लेकिन जो अंतिम युद्ध था 17 युद्ध उसमें अलाउदीन खिल जी के द्वारा पराजित हुए थे वो भी कुछ गदारों की वज़े से पराजित हुए थे रड़ थंबोर दुर्ग की कुझी कौन सी है तो इसका सही आंसर है जायन दुर्ग की तो अगर रड़ थंबोर को विज़ित करना है तो सबसे पहले रड थंबोर दुर्ग की जो कुंजी है उसे विजित करना होता था नेक्स्ट है जलालुदीन किल जी ने रड थंबोर पर आक्रमण कितनी बार किया जलालुदीन किल जी ने रड थंबोर पर आक्रमण जो है वो दो बार किया था जलालुदीन की हत्या कब और किस ने की थी तो इसकी हत्या जो है वो इसी के भतीजे या दमाद अलाउदीन खिल जी ने की थी 1296 इसरी में नेक्स्ट है कुश्यन 22 जलालुदीन खिल जी द्वारा रड धंबोर पर आकर्मन का क्या कारण था जलालुदीन खिल जी ने रड धंबोर पर आकर्मन किया था लेकिन उसने क्यों किया था तो इसका कारण था कि हमीर दिव चोहान का दिल्ली सल्तनत को कर ना देना उस समय यह था कि रड्धंबोर जो है वो दिल्ली पर कोई भी सुलतान बैठेगा तो उसको टेक्स्ट देगा लेकिन हमीर देव-चौहान ने दिल्ली श्लतनत को टेक्स्ट देने से मना कर दिया था इसलिए जलालोदिन जिलजी ने रड्धंबोर पर आक्रमर करना बौर पर आक्रमन का क्या करण था अब अलाउदीन खिलजी क्यों करना चाता था क्योंकि उसके एक कारण तो यह था सामराज जवाद ने थी कि उसने टैक्स नहीं दिया था हमीर देव चौहान ने और दूसरा कारण था कि अलाउदीन के जो बागी मंगोल मुहम्मद शा और क देवू तो इनको शरंड दे रखी दी और इनको बापस देने से भी मना कर दिया था इसी लिए अलाउदीन जो है वो रड़ थमबोर पर आक्रमन करना चाता था नेक्स्ट है question 24 अलाउदीन खिल जी ने 1299 इस्वी में रड़ थमबोर आक्रमन के लिए किसे भेजा तो 1299 इस्वी में रड़ थमबोर पर आक्रमन करने के लिए उसने अपने दो खास सेनापती उल्गु खा उलूग खा और नुश्रत खा इन दोनों को भेजा था याद रखियेगा रड़ थमबोर आक्रमन के लिए अलाउदीन खिल जी ने उलूग खा और नुश्रत खा इन दोनों को भेजा था नेक्स्ट है 25 हमीर ने अपने किन सैनिक अधिकारियों को लूट का माल लेने भेजा तो जब उलूख खा और नुश्रत खा लूट का सामान लेकर जा रहे थे तो हमीर देव चौहान ने भीम सिंग और धर्म सिंग को वो लूट का सामान लाने के लिए भेजा नेक्स्ट है 26 कुश्चन रड़ धंबोर को बचाने में हमीर का कौन सा सैनिक अधिकारी मारा गया अब ये कुश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है कि रड़ धंबोर को बचाने में हमीर का कौन सा सैनिक अधिकारी मारा गया तो भीम सिंग जो था वो इस अभियान में मारा गया था नेक्स्ट है कुश्यन नमबर 27 रड थमबोर विजय करने में अलाउदीन की सहायता किन दो गद्दारों ने की थी तो देखिए मैंने आपको बताया था कि हमीर दे चौहान जो है वो 16 युद्द जो है वो विजित कर चुके थे लेकिन 17 युद्द जो है वो रड थमबोर का था और इसमें उनके पराजे के कारण भी दो गद्दार ही थे तो अलाउदीन किल जी की सहायता करने वो दो गद्दार थे रणमर और रतीपाल तो आगे ऐसे ही और भी गद्दारों के नाम आएंगे तो आपको याद रखना है रड थमबोर जो है रा से स्टार्ट होता है और वो गदार जो है उन दोनों के नाम भी रा से स्टार्ट होते हैं नेक्स्ट है कुश्चन 28 राजिस्थान का प्रतम साका कौन सा है तो राजिस्थान का वो प्रथम साका जो है वह रड धंबोर का है जो कि 1321 इसबी में हुआ था नेक्स्ट है अलाउदीन किलजी ने रड धंबोर विजय कब किया था तो अलाउदीन किलजी ने रड धंबोर जो है वह किया था 1321 इसबी में तो दोनों का अंसर एक ही होगा कि राजिस्थान का प्रतम साका जो है वो रडधंबोर में 1301 में और अलाउदिन किल जी जो रडधंबोर को विजे करता है 1301 इसवी में नेक्स्ट है अलाउदिन किल जी का प्रसिद दरवारी विद्वान कौन था तो अलाउदिनखिल जी का प्रशिद दर्वारी विद्वान था अमीर खुसरो। ये वही अमीर खुसरो है जिनोंने साथ कुछ सुल्तानों का काल देखा था। नेक्स्ट है हमीर का हमीर देव चोहान का दरवारी कवी कौन था हमीर देव चोहान का दरवारी कवी कौन था तो आंसर है विज्या दित्य याद रखिएगा हमीर देव चोहान का दरवारी कवी था विज्या दित्य नेक्स्ट है 32 कुशन हमीर ने पदमला तालाव किसके नाम पर बनवाया था तो अपनी पुत्री पदमला के नाम पर ही हमीर ने पदमला तालाव बनवाया था नेक्स्ट हैं रड थमबौर के चोहान का अंतिम चाशक कौन था तो हमीर देव चोहान के बाद रड थमबौर में चोहान चाशकों के नीव जोती वो समाप्त हो गई थी तो ये अंतिम चाशक थे रड थमबौर में चोहान वंस के नेक्स्ट है रड धंबोर में 32 खंबे की चतरी किसने बनवाई थी जिसे न्याय की चतरी कहते हैं तो इसका आंसर है कि जब हमीर देव चोहन गदी पर बैठे थे तो उन्होंने अपने पिता जैतर सिंग के लिए रड थंबोर में 32 कंबे की चतरी बनवाई थी जिसे न्याय की चतरी कहा जाता है तो आपको इन में एक कुश्चन जो वो भी एड करना है एक कुश्चन और वो क्या है कि रड थंबोर युद्ध के समय अलाउदीन खिल जी का कौन सा सैनापती जो था वो मारा गया था तो आपको आंसर लिखना है नुसरत खां ये इंपोर्टेंट है तो ये मैं भूल गई इसमें लिखना आपको याद रखना है और लिखना है आप जहां भी लिख रहे हैं नोट कर लीजिए तो अब हम करने वाले हैं महाराणा प्रताप, तो महाराणा प्रताप से रिलीटिट जो भी प्रशनों में सभी इसमें इंक्लूड कर लिए गए हैं Question number one है महाराणा प्रताप का जन्म वा मृत्यू कब हुई थी? महाराणा प्रताप का जन्म और मृत्यू कब हुई थी? हुई थी ठीक है तो इसको याद रखिएगा और अगर हिंदू कालेंडर की बात करते हैं तो महाराना प्रताप का जन्म विक्रम संबत 1597 जेस्ट सुक्ल तरत्तिय रविवार को हुई थी ठीक है और याद रखना है कहां हुआ था कुंबलगर दुर्ग के बादल महल में नेक्स्ट है कुश्य नमबर टू महाराना प्रताप के माता पिता के क्या नाम था महाराना प्रताप के माता पिता का नाम क्या था तो उनके पिता का नाम था राना उदेशिंग और माता का नाम था जेवनता वाई नेक्स्ट है कुश्यन नमबर 3 महाराना प्रताप का विवाह कब और किसके साथ हुआ तो महाराना प्रताप का विवाह जो है वह है अजब देपवार के साथ हुआ था 1557 इस्वी में नेक्स्ट है कुश्यन नमबर 4 महाराना प्रताप की पुत्र का क्या नाम था तो महारान प्रताप की पुत्र का नाम था अमर्सी Next है Question No.5 महारान उदे सिंग की मृत्तिव कब हुई थी? महारान उदे सिंग जो प्रताप की पिता थे तो उनकी मृत्तिव हुई थी 28 परवरी 1572 इसवी को गोगुंदा में ठीक है? कब हुई थी? 28 परवरी 1572 इसवी को गोगुंदा में हुई थी Next है Question No.6 महारान प्रताप का राज्य अभिशेक कब हुआ? तो महारान प्रताप का राज्य अभिशेक उनकी पिता राना उदे सिंग की मृत्तिव के दिन ही हुआ था ठीक है? कब हुआ था? 28 परवरी 1572 इसवी को मिवार में महादेव बावडी पर हुआ था Next है Question 7 अकवर ने नागोर दर्वार कब लगवाया? अकवर ने नागोर दर्वार कब लगवाया? तो अकवर ने नागोर दर्वार 1570 इसवी में लगवाया था जिसमें अधिक तर राजपूतों ने अकवर की अधिन्ता स्वीकार की थी Next है Question 8 नागोर दर्वार में किसने अकवर की अधिन्ता स्वीकार नहीं की? तो ज़्यादा तर राजपूतों ने अकवर की अधिन्ता स्वीकार कर ली थी लेकिन मेवार्ड ने अकवर की अधिन्ता स्विकार नहीं की थी Next है Question No.9 अकवर ने प्रताप को अधिन्ता स्विकार करवाने के लिए कौन से चार दल भेजे थे तो अकवर ने महाराना प्रताप को अधिन्ता स्विकार करवाने के लिए चार दल भेजे थे वो दल कौन से थे? तो इसका आंसर है 1572 इस्वी को जलाल खां को, जून 1573 इस्वी में आमेर के मान सिंग, अक्टूबर 1573 इस्वी में ही आमेर के भगवान दास को, और दिसंबर 1573 इस्वी में टोडर मल को. तो अक्वर ने प्रताप को अधिनता सुईकार करने के लिए जो चार दल भेजे थे, वो जलाल खां, मान सिंग, भगवान दास और टोडर मल इनको भेजा था, इन्हें करम से ही याद रखना है, तो इसकी एक ट्रिक है, जमा भटो, यानि जा से जलाल, मा से मान सिंग, भा से भगवान दास और टासे टू डर्मल, नेक्स्ट है, कुश्यन नमबर टैन, अजमीर में इस्तित के लिए में संग्रहाले को अंग्रीजों के समय में क्या कहा जाने लगा था, तो इसका सही उत्तर है, मैग जीन, क्या कहा जाने लगा, मैग जीन, नेक्स्ट है, अकवर ने राजा मान सिंग को साही शैना लेकर युद्ध के लिए बेजा था, उस सैना ने अपना पड़ाव कहा डाला था, अकवर ने राजा मान सिंग को प्रताप को पकड़ने के लिए बेजा था, कि वो अपनी अधिनता जो है वो स्विकार करे, तो नेक्स्ट है हल्दी घाटी नामक घाटी में अपना पड़ाव किस ने डाला तो हल्दी घाटी जो नामक घाटी है वहाँ पर अपना पड़ाव डालने वाले थे महाराना प्रताब नेक्स्ट है हल्दी घाटी किसके मध्य इस्तित है हल्दी घाटी जो घाटी है वह इस्तित है गोगुंदा और खमनोर की पहाडियों के बीच में याद रखिएगा गोगुंदा और खमनोर की पहाडियों के बीच में तो इसको आप इस तरीके से याद रखेंगे कि गा से पह नेक्स्ट है हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था तो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था 18 जून 1576 इसवी में तो RBSC की बुक में 18 जून है और आपको 21 जून भी देखने को मिलेगा तो एक्जाम में आप्शन में या तो 18 जून आएगा या 21 जून आएगा ठीके दोनों एक साथ नहीं आएगे याद रखना है हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून हुआ था नेक्स्ट है रासपूतों में प्रथम आक्रमन का नेतरत्व कौन कर रहा था तो इसका आंसर है हकीम खां सूर नेक्स्ट है कुशन नमबर 16 मुगलों की तरफ से नेतरत्व कौन कर रहा था तो हकीम कांसूर वो रासपूतों की तरफ से नेतरत्व कर रहे थे तो मुगलों की तरफ से नेतरत्व करने वाले थे जैनपति मांजिंग और आसिफ खां नेस्ट है 17 कुशन अकवर ने राम प्रसाद हाती का नाम बदल कर क्या रखा तो अकवर ने राम प्रसाद हाती उनके हाती का नाम था महाराना प्रताप के हाती का नाम था राम प्रसाद तो उसका नाम बदल कर अकवर ने क्या रखा पीर प्रसाद मानसिंग किस हाती पर बैठा था जो मुगलों की तरफ से नित्रत्व कर रहा था तो वह बैठा था मर्दाना हाती पर तो ऐसे भी पूचा जा सकता है कि मानसिंग के हाती का क्या नाम था मानसिंग के हाती का नाम था मर्दाना नेक्स्ट है 19 कुष्यन महाराना प्रताप की गोडे का क्या नाम था तो महाराना प्रताप की गोडे का नाम हम सभी जानते हैं चेतक कुष्यन नमबर 20 पहले मोर्चे में जीतने के बाद राजपूत बनास नदी के किनारे वाले मैदान में छिपे तो उस मैदान को क्या कहते है तो पहले मोर्चे में राजपूत सैना जो थी वो विज़यी हुई तो वो बना सनधी के किनारे वाले मैदान में छुपे तो उस मैदान को कहते हैं रक्त ताल नेक्स्ट है 31 कोश्यन हल्दी खाटी के युद्ध में महाराणा परताब ने राज चिन उतार कर किसे सौपा तो महाराणा परताब जो थे वो घायल हुए हल्दी खाटी के युद्ध में तो उन्होंने अपना राज चिन उतार कर दे दिया था सादरी के जाला मनना को ठीक है याद रखियेगा सादरी के जाला मन्ना को नेक्स्ट है कुश्यन 22 महाराना प्रताप के गोडे चेतक की चतरी कहां बनी हुई है तो चेतक बहुत बुई तरह से घायल हो गया था और वहे वीरगती को भी प्राप्ट हुआ था तो चेतक की जो चतरी है वह बलीचा गाउं में बनी हुई है नेक्स्ट है हल्दी गाटी के युद्ध की जानकरी हमें कहां मिलती है कहां से हमें हल्दी गाटी के युद्ध का वर्णन मिलता है तो यह हमें मिलता है अमर कावेवन सावली ग्रंथ व राज प्रसस्ती से ठीक है याद रखना है अमर कावेवन सावली ग्रंथ और राज प्रसस्ती से नेक्स्ट है कुशिन 24 राज प्रसस्ती की रचना संस्कृत भासा में किसने की तो राजप्रसिस्ती की रचना जो है वह संस्कृत भासा में की थी रंचोड भट ने याद रखना है राजप्रसिस्ती और राजप्रसिस्ती और राजप्रसिस्ती ही रंचोड भट तो राजप्रसिस्ती की रचना करने वाले थे रणचोडभट जो की संस्कृत भासा में की नेक्स्ट है हल्दी घटी का युद्ध कौन जीता तो देखिए हल्दी घटी का युद्ध जो है वह एक अनिर्नायक युद्ध माना जाता है क्योंकि अकवर का उदेश्य था महाराना प्रताप को अपनी अधीनता स्वीकार करवाना देकिन वह नहीं कर पाए क्योंकि उन्होंने जो भी दल भेजे वो असफल हुए इस वज़े से महाराना प्रताप जो है वो अकवर के अधीनत उन्हों नहीं आए और महाराणार प्रताप ने पूरी तरीके से अकवर की सैना को भी पराजित नहीं किया तो यह अनिरणाय की युद्ध माना जाता है नेक्स्ट है हल्दी घाटी के युद्ध के बाद अकवर ने सहवाज खान को मेवार पर अभियान करने कितनी वार भेजा तो हल्दी घाटी का युद्ध उसमें किसी की भी हार या जीत नहीं दिखी हमें उसके बाद अकवर ने फिर से सहवाज खान को मेवार पर अभियान करने के लिए भेजा तो उन्होंने यह तीन बार किया तीन बार सहवाज खान को भेजा 1577, 1578 और 1589 लेकिन ये तीनों बार ही वह सफल हुआ क्या हुआ? असफल हुआ हल्दी घाटी के युद्ध के बाद प्रताप ने अपनी राजधानी किसे बनाई तो हल्दी घाटी के युद्ध के बाद महाराना प्रताप ने अपने अस्थाई राजधानी बनाई पोल्यारी गाउं को और यह पढ़ता है आवरगण में Next है Question number 28 1580 में अकबर ने प्रताप के विरुद किसे भेजा 1580 में अकबर ने प्रताप के विरुद किसे भेजा तो अकबर ने कई वार महारान प्रताप के विरुद जो दल थे उनको भेजा था तो 1580 में भेजा अब्दुल रहीम खान खाना को जो बेरम खान के पुत्र थे नेक्स्ट है कुश्यन 29 दिवीर का युद्ध कब हुआ तो हल्दी काटी के युद्ध के बाद दिवीर का युद्ध होता है और यह युद्ध जो है वह 1582 इस्वी में होता है और महाराना प्रताप के पुत्र अमर सिंग और मुगलों के मद्य होता है कर्णल जैम स्टॉड ने दिवीर के युद्ध को क्या कहा कर्णल जैम स्टॉड ने दिवीर के युद्ध को मेवाड का मेराथन कहा ठीक है याद रखना है क्या कहा मेवाड का मेराथन 31 है कर्णल जैम स्टॉर्ड ने हल्दी घाटी के युद्ध को क्या कहा तो हल्दी घाटी के युद्ध को कर्णल जैम स्टॉर्ड ने मेवाड की धर्मोपली कहा दिवेर के युद्ध को क्या कहा दिवीर के युद को कर्णल जेम स्टॉड ने मेवाड का मेरा थन कहा और हल्दीगाटी के युद को मेवाड की धर्मपली नेक्स्ट है अकवर का अंतिम अभ्यान प्रताप की विरुद कौन सा था अकवर का पहला अभ्यान जो मैंने ट्रिक के द्वारा बताया आपको जमा भटो उसके बाद अकवर का जो अंतिम अभ्यान था जिसमें उन्होंने प्रताब की बुरुद बेजा आमेर के भार्मल की चोटी पुत्र जगणनात कच्वाहा को बेजा पांच दिसम्बर 1584 इस्वी को ठीक है याद रखना है इसको किसको बेजा आमेर के राजा भार्मल की जो चोटी बेटे थे जगणनात कच्वाहा महरान प्रताब ने 1585 इस्वी को अपनी आपात कालिन राजधानी किसे बनाया तो 1585 इस्वी में महरान प्रताब ने आपात कालिन राजधानी बनाया चावंड को नेक्स्ट हैं कुशन 34 चावंड में महरान प्रताब ने किसका मंदिर बनवाया कुशन 35 महरान प्रताब की मृत्यू कहां हुई महरान प्रताब की मृत्यू कहां हुई तो उनकी मृत्यू जो थी वो 1597 इस्वी में हुई थी और यह चावंड में ही हुई थी 19 जन्वरी 1597 इस्वी को चावंड में कुशन 36 महरान प्रताब की चत्री कहां बनी हुई है महाराणा प्रताप की मृत्यू चावंड में हुई थी और इनकी चत्री चावंड में ही बांडोली गाउं में बनी हुई है जो की आठ खम वो की चत्री है हम करने वाले हैं मारवाड के राउचंद्रसेन और विकानेर के राइसिंग से संबंदित सभी प्रशन तो ये बहुत ज़्यादा important रहेगा आपकी syllabus के according तो आपको इन हर question पर ध्यान देना है और आपको यहीं पर learn करते हुए चलना है तो last जो हमने महाराणा प्रतापका किया था यदि आपने वहाँ अच्छे से वीडियो नहीं देखा है तो please वीडियो देखिएगा क्योंकि आपके लिए बहुत ज़्यादा important chapter है ये चलिए start करते हैं question number one है राउचंद्रसेन का जन्म और मृत्यू कब हुई थी मारवाड के राउचंद्रसेन का जन्म और मृत्यू कब हुई थी तो इसका सही आंसर है इनका जन्म 16 जुलाई 1541 ऐस्वी में हुई थी और मृत्यू 11 जन्वरी 1581 ऐस्वी में हुई थी next है question number two राउचंद्रसेन के माता पिता का क्या नाम था तो राउचंद्रसेन के पिता का नाम था मारवाड के मालदेव और इनकी माता का नाम था रानी स्वरूपते next question है मालदेव के कितने पुत्र थे मालदेव के कितने पुत्र थे तो मारवाड के मालदेव के पुत्र थे, सबसे बड़े बेटे थे राम, उसके बाद मोटा राजा उदैसिंग, उसके बाद राव चंदरसेंग, और सबसे छोटे थे रायमन next है question number 4, मालदेव से रानी स्वरूप दे ने कहकर किसे मारवाड का युवराज बनाया तो रानी स्वरूप दे ने मारवाड के जो मालदेव थे, उन से कहकर किसे मारवाड का युवराज बनाया तो राजपूतों में ये परंपरा थी कि जो सबसे बड़ा बेटा होता है वही युवराज बनता है, वही उत्रादिकारी बनता है लेकिन रानी सुरूप दे ने राम को उत्रादिकारी ना बना कर रावचंदरसेन को मारवाड का युवराज बनाया उनकी योकिताओं को देख कर तो जिस तरीके से मिवाड में महाराना प्रताप जाने जाते हैं उसी तरीके से मारवाड में रावचंदरशेन जाने जाते हैं रावचंदरशेन कब शाषक बने तो रावचंदरशेन 1562 इसवी 31 दिसंबर 1562 इसवी में मारवाड के शाषक बने मारवाड में जोदपूर के शाषक बने नेक्स्ट है कुश्यन नमबर 6 मालदेव का कौन सा पुत्र अकवर की शरण में गया था तो इसका सही अंजर है बड़ा बेटा राम जोकि जो राम था उसको उत्रादिकारी नहीं बनाया गया था तो ये नाराज होकर अकवर की शरण में चले गए थे नेक्स्ट है कुश्यन नमबर 7 किसके नितरत्व में अकवर ने मारवाड में जोदपूर के लिए परकबजा करने के लिए सेना पेजी तो किसके नितरत्व में बेजी थी अकवर ने अकवर ने मारवाड में जोदपूर के लिए परकबजा करने के लिए हुसेन खांकुली को पेजा था याद रखना है इसे बहुत अच्छे से नेक्स्ट है एट अकवर का जोदपूर के लिए परकबजा कब हुआ अकबर ने उसेन काकुली को भेजा था तो उनकी सेना ने जोदपुर पर कबजा 1564 इस्वी में कर लिया था तो रावचंदर सेन जो है वो 1562 इस्वी में जोदपुर के शाशक बने थे लेकिन ज्यादा टाइम तक नहीं रह पाये थे वो दो सालों तक ही रह पाये थे नेक्स्ट हैं question नमबर 9 मारवड के रावचंदर सेन ने जोदपुर से भाग कर कहां शरन ली जब जोदपुर पर अकबर का कबजा हो गया था तो वहां से मारवाड के जो रावचंदर सेन थे वो भाद्रा जूम भाग कर चले गए थे क्योंकि वो अकवर की अधिनता सुईconstruct नहीं करना चाते थे तो जिस तरीके से मेवार में महाराणा परताब जो है वो अधिनता सुईकार नहीं करते हैं और निरंथर संगर्ज करते रहते हैं, उसी तरीके से रावचांदर सेन का जीवन भी निकला नागोर दरवार के बाद किसी अकवर ने 1572 इस वी में जोदपूर का अधिकारी न्युक्त किया अब जोदपूर में कोई भी शाशक नहीं था तो अकवर अपनी तरफ से ही शाशक बनाता है तो जब 1570 में नागोर दरवार में सभी राशपूत कुछ को छोड़कर सभी राशपूतों ने अकवर के दिनता सुरिकार कर ली थी तो उन्हीं मैंसे बीकानेर के राइसिंग को अकवर ने 1572 में जोदपूर का अधिकारी न्युक्त किया नेक्स्ट है विस्मरत नायक और बूला विस्रा राजा के नाम से मारवार के कौन से साशक जाने जाते हैं तो देखिए बूला विस्रा राजा और विस्मरत नायक के नाम से जाने जाते हैं राव चंदरसेन वो भी मेवार के महारान प्रताप की तरह ही संगर्ज करते रहे फिर भी उनके बारे में इतनी अधिक जानकारी नहीं मिलती है जैसे कि इतिहास ने उन्हें भूलाई दिया हो तो इसी लिए इन्हें भूला विस्रा राजा या विस्रत नायक कहा गया कुशन 12 भादरा जूर जाते हैं तो जोत्पुर से वह भादरा जूर जाते हैं और भादरा जूर से चंदरसैन जो है वह अपने भतीजे कल्ण जी के पास चले जाते हैं नेक्स्ट है जब वहां भी उन्हें जब वहां भी उन्हें अपने अच्छा नहीं लगता है तो सोजत से रावचंदर से कहां चले जाते हैं तो जब कल्लजी के पास से तो वहां भी उन्हें अच्छा नहीं लगता है तो वहां से वो स्विवाना चले जाते हैं जो की बाड मे नेक्स्ट है कुश्यन नमबर 14 तो देखिए कुश्यन इस तरीके से बनाए गए है कि आप नोट्स बना रहे हैं तो प्लीज वहाँ पर इन्हें नोट करते चाहिए आपके एक्जाम के औरेंटिड ही हैं ये चैप्टर्स राओ चंदर सेन की समाधी कहां बनी हुई है तो पहाड़ी के पास है वहाँ इनकी समाधी बनी हुई है तो ये आपके लिए इंपोर्टन रहेगा कुश्यन नेक्स्ट है राइसिंग किसके पुत्र थे राइसिंग किसके पुत्र थे तो देखिए हमने अभी मारवड के राओ चंदर सेन इनके बारे में डिटेल से सारे कु राइसिंग को वहाँ पर अधिकारी न्युक्त किया था 1532 स्वील है तो ये जो राइसिंग थे ये बीकानेर के कल्यान मल राटोर की बेटे थे तो देखिए कुश्चन अंसर के थूँ आप जो है वो एक स्टोरी सी मायंड में बना के रखिए क्योंकि तब ही आप इनको इनका जन्म हुआ था 20 जुलाई 1541 इस्वी को तो आपको ये याद रखना में बिल्कुल कटना ही नहीं होगी क्योंकि जब मारवार के राव चंदरसेन इनका जन्म हुआ था 1541 में ही तो इसी समय विकानेर के राव सींग का जन्म भी हुआ था दोनों ही सेम एस के थे और इ हमने देखा था कि जो बिकानेर स्वरी मारवार के जो राव चंदरसेन थे उनकी मृत्यू 1581 इस्वी में हुई थी नेक्स्ट है राय सींग जब जोदपूर के शाशक बने तो किसने नागोर में विद्रो किया तो आप राय सींग जैसे पड़ रहे हैं तो आप इनके आगे बिकानेर भी लगाएं चोंकि इसी से आप याद रखेंगे कि कौन से जो राजा थे उनकी बात हम कर रहे हैं वो कह तो बिकानेर के राय सींग जब जोदपूर के शाशक बने तो किसने नागोर में विद्रो किया तो इब्राहिम मिर्जा ने नागोर में विद्रो किया जब राय सींग बिकानेर के राय सींग को जोदपूर का शाशक अकवर ने बनाया था नेक्स्ट है 18 question दताडी का युद्ध किसके बीच हुआ तो यह युद्ध जो था वह है 1583 इस्वी में जगमाल और सिरोही के देवरा सुर्तार के बीच हुआ था याद रखना है जगमाल और सिरोही के देवरा सुर्तार के मध्य है तो जगमाल यह वही है जो कि महरान प्रताप के बाई थे 1583 इस्वी में जगमाल और सिरोही के देवरा सुर्तार के मध्य हुआ था और इसमें जगमाल की मृत्यू हो जाती है नेक्स्ट है 19 राइसिंग को राय की उपादी किस ने दी विकानेर के राइसिंग को राय की उपादी देने वाले थे अकवर कुश्यन परंटी विकानेर के जुनागड का निर्मान किस ने कराया विकानेर के जुनागड का निर्मान किस ने कराया तो इसका आंसर है राइसिंग ने अपने प्रधान मंत्री करम चंद की देख रेग में 1589 से 94 इसवी तक जूनागड का निर्मान कराया याद रखना है जुनागड का निर्मान करने वाले कौन थे विकानेर के राइसिंग और किसकी देखरेग में अपने प्रधानमंत्रिक करमचंत की देखरेग में इस जीज़ को याद रखिएगा नेक्स्ट है question 21 राइसिंग प्रसस्ती का रचेता कौन था तो इसके रचेता जो थे वो थे जैता कभी याद रखना है इसको बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है ये कि राइसिंग प्रसस्ती के रचेता थे जैता कभी नेक्स्ट है राइसिंग ने कौन कौन से साहित्य लिखे तो राइसिंग जो है उनके समय में बहुत सारी चीज़ों का निर्मान भी हुआ ये साहित्यकार भी थे कभी भी थे और राइसिंग ने राइसिंग मोहतसव वैदक वनसावली जोतिस रतनमाला जोतिस ग्रंतों की भासा पर बाल बोधनी नामक्ती का लिखा तो इसको भी आपको याद रखना है तो ठीक है ये दो कुश्यन जो है वो आपको तो याद रखने ही है इनको बार बार आप अपने मूंसे ही बोलिए वीडियो को पॉज कीजिए और उसके बाद इसका कुद याद करके और आंसर जो है वो लगाने की कोशिश करिए बीगानेर के जुनाकड का निर्मार जो है वो राइसिंग ने करवाया था अपने प्रधान मंत्री करमचंद की देखरेग में राय प्रसिस्ती जो की इनके समय में ही इसकी रचना हुई थी और कभी कौन थे चैता कभी और राइसिंग ने साहित ते लिखे राइसिंग पर बाल बोधनी नमक्ती का भी लिखा। जिंद्र कहां कहा गया? किस गृंट में कहा गया? कर्म चंद्र वनसोत कीरतनक काववी गृंट में. Next है question 24. बिकानेरी चितरकला की शुरुवात किसके शाषनकाल में मानी जाती है? तो ये भी बिकानेर के राइसिंग के शाषनकाल में ही मानी जाती है. तो आज हमने दो साशकों के बारे में पढ़ा मारवण के रावचंदर सेंग और विकानेर के राय सिंग तो इनसे रेलेटिव सभी प्रशन जो है वो आपको याद रखने हैं क्योंकि आपके second chapter जो है उसमें से कहीं से भी प्रशन जो है वो आ सकते हैं आजम करने वाले हैं आमीर के सवाई जैसिंग और अमर सिंग के बारे में तो यहां से प्रशन जो है वो आपके एक्जाम में पूझे ही जाते हैं सलेबस के according की भी अगर आप देखेंगे तो हमारा चल रहा है मुगल राजपूत संबंद ठीक है तो यह आपको अच्छे से पढ़ना भी है और आपको अच्छे से रिवाइज भी करना है बार बार वीडियो को देखिए मैं बार बार कहती हूँ आप से कि आप तैयारी अगर कर रहे हैं और बिल्कुल मन लगा के कर रहे हैं तो आपको हर कोश्चन जो है वो दिहान से देखना होगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं कल हमने 24 कोश्चन तक वीकानेर के राइसिंग तक किया था चलिए आज हम सवाई जैसिंग के बारे में देख रहे हैं देखिए ये सवाई जैसिंग जो है वो आमेर के सवाई जैसिंग है और इससे पहले जो हमने मिरजा राजा जैसिंग के बारे में पढ़ा था तो वो पुरंदर की संदी होई थी सिवाजी के साथ तो वो अलग है ठीकें, याद रखना है मिलाना नहीं एक डूसरे को वो पहली की शाशक थी और ये बाद की शाशक है सवाई जैसिंग या जैसिंग दृति का जन्म कब हुआ तो सवाई जैसिंग और जैसिंग सेकेंड का आ जाता है जिनको इनका जन्म हुआ 3 सितंबर 1688 इस्वी में ठीक है मन्त आपको याद नहीं रहता है कोई बात नहीं सन आपको ध्यान में रखनी है नेक्स्ट है सवाई जैसिंग गद्धी पर कब बैठे तो सवाई जैसिंग का जन्म जब हुआ था तो उसके 11 साल बाद ही 10 या 11 साल बाद ही 1699 इस्वी में यह गद्धी पर बैठे थे 19 दिसंबर 1699 इस्वी में नेक्स्ट है 27 सवाई जैसिंग और उनके छोटे भाई का नाम विजैसिंग औरंग जीब ने रखा पहले इनका नाम क्या था तो सवाई जैसिंग का पहले नाम था विजैसिंग और विजैसिंग का नाम था जैसिंग जिनका औरंग जैसिंग ने बदल दिया था तो आप confused होंगे कि हम किस के बारे में पढ़ रहे हैं तो हम पढ़ रहे हैं विजैसिंग के बारे में जिनका नाम बदल कर सवाई जैसिंग जो है वो किस ने रखा औरंगजीव ने रखा तो आपको सवाई Jaising के बारे में अच्छे से याद रखना है कि इनका पहले नाम था Vijaising औरंग जीव के चार पुत्रों का क्या नाम था? औरंग जीव के चार पुत्र थे और उनका नाम था मुज़म, आज़म, अकबर और कामबक्ष मुज़म, आज़म, अकबर और कामबक्ष नेक्स्ट हैं आप वीडियो को लाइक भी किया कीजिए आप पूरा वीडियो देखते हैं आपका एक सेकिंड से भी ज़्यादा कर टाइम नहीं लगता है लाइक करने में तो प्लीज लाइक किया कीजिए प्रंटी नाइन है 1707 इसवी में जब औरंगजीव की मुरत्ति हो गई थी तो मुज़म और आज़म के बीच कौन सा युद हुआ था ठीक है तो औरंगजीव की मुरत्ति के बाद उस चादिकार के लिए युद छिड़ गया था भाईयों में तो मुज़म और आज़म के बीच में एक युद हुआ था जाज़व का युद इसमें मुज़म जो था वो विज़ई हुआ था और मुज़म ने अपना नाम बदल कर रख लिया था बहादुर्शा प्रथम यह हम आगे भी देखेंगे तो जब हम पढ़ते हैं मुगल काल तो हम देखते हैं कि औरंग जीव की मुरत्यू के बाद जो शाशक बने थे वो थे बहादुर्शा प्रथम तो यह वही मुज़म थे नेक्स्ट है सवाई जैसिंग ने जाज़व के युद में किसका साथ दिया था नेक्स्ट है मुज़म का साथ किस ने दिया था तो मुज़म जिन्होंने अपना नाम बदल कर बहादुर्शा रख लिया था जाज़व के युद के बाद तो इसे युद में मुज़म का साथ दिया था सवाई जैसिंग के भाई विजैसिंग ने नेक्स्ट है जाजों का युद्ध जीतने के बाद मौजब ने अपना नाम बदल कर क्या रखा तो हम ने यह देखआ, कि उन्होंने अपना नाम बदल कर रखा, बहादूर्शा प्रत्म कुशिन 33 है मुवजम ने जीतने के बाद विजय सिंग को आमेर का शाशक बनाया और आमेर का नाम क्या रखा तो मुवजम ने या फिर बहादुर्शा प्रथम कह दीजे उन्होंने आमेर का नाम बदल कर रखा इसलामाबाद और बाद मेसी का नाम मुमिनाबाद रख दिया नेक्स्ट है 34 दिवारी समझोता क्या है दिवारी समझोता क्या है तो अब हम अमर सिंग के बारे में पढ़ेंगे चलिए दिवारी समझोता क्या है अमर सिंग दृतिये ने सवाई जै सिंग से अपनी पुत्री चंदर कुभरी के साथ शादी और उसके पुत्र को आमेर का आगामी राजा बनाने की शर्त रखी और बदले में अमर सिंग सेकंड आमेर के सवाई जै सिंग और मारबाट के अजी सिंग की साहता करेंगे ऐसा उन्होंने वचन भी दिया तो जो अमर सिंग सेकंड थे उन्होंने सवाई जै सिंग की हैल्प करने के लिए ये सर्त रखी थी देखिए जो विजय सिंग था उसको तो आमेर का शाशक बना दिया था बहादुर्चा प्रतम ने मुखजम ने तो जो सवाई जै सिंग थे वो परेशान थे तो इनका साथ दिया था अमर सिंग सेकंड ने ठीक है याद रखना है तो अमर सिंग 2 ने इसके लिए सर्थ रखी थी कि मारवार के एक अजीत सिंग और सवाई जैसिंग की help वो जबी करेंगे जब सवाई जैसिंग अपनी पुत्री चंदर कबरी का विवाहा जो है वो उसके बेटे से करेंगे और जो आगामी राजकुमार होगा उसी वह आमेर का राजा बनाएंगे ये था देवारी समझोता नेक्स्ट है मुगल सासक रंगीला ने भरतपूर रियासत में चूडामन के विद्रो को दवाने को 1722 इस्वी में किसे बेजा था तो मुगल सासक रंगीला ने सवाई जैसिंग को भरतपूर रियासत में चूडामन के विद्रो को दवाने को 1722 इस्वी में बेजा था देखिए सवाई जैसिंग जो है वो ज़्यादा important है इनकी भाई जो विजैसिंग है उससे ज़्यादा विजैसिंग वही जिसको मुझजम या बादुर्शा प्रत्थम ने आमिर का शाशक बना दिया था ठीक है तो हमें पढ़ना है सवाई जैसिंग के बारे में तो focus आपका स जैपुर जहर की स्थापना किसने की तो इसका आंसर है सवाई जैसिंग ने जैपुर जहर की स्थापना की थी जैसिंग ने बहुत सारे कारे किये थे आगे चलकर जैसिंग ने डिंग के बदन सिंग को कौन से उपादी थी तो बदन सिंग को जैसिंग ने ब्रजराज की उपादी दी थी ठीक है याद रखने में आसानी होगी बदन सिंग बास से स्टार्ट होते हैं और ब्रजराज भी बास से स्टार्ट होते हैं ठीक है तो ब्रजराज की उपादी जो है वो दी थी सवाई जैसिंग ने किसे डींग के बदन सिंग को नेक्स्ट है, जाटों के दमन से प्रसंद होकर, जाटों का दमन हो गया था, उससे प्रसंद होकर महमद शाह ने जैसिंग को कौन सी उपादी थी, तो मुहमद शाहा ने जैसिंग को राज राजेश्वर स्री राजा दिराज सवाई की उपादी दी अब याद रखना है क्योंकि इन्हें जैसिंग ना कहकर सवाई जैसिंग कहते हैं तो इनको सवाई की उपादी जो है राज राजिश्चो श्री राजा दिराज सवाई की उपादी किस ने दी थी? मोहम्मद शाहा ने दी थी. सवाई जैसिंग ने जोतिस विद्या पर कौन सा ग्रंथ लिखा जोतिस के ग्यानी थे जैसिंग और इससे पहले जो हमने पढ़े थे विखानेर के राय सिंग वो भी जोतिस विद्या के ग्यानी थे जैसिंग ने जोतिस विद्या पर कौन सा ग्रंथ लिखा तो उन्होंने जैसिंग कारी का ग्रंत लिखा कौन सा ग्रंत लिखा? उन्होंने लिखा जैसिंग कारी का ग्रंत सवाई जैसिंग ने नक्षत्रों की गती की गणना करने के लिए एक सुद्ध शारणी का निर्मान कब करवाया? सवाई जैसिंग ने नक्षत्रों की गती की गड़ना करने के लिए एक सुद्ध शारणी का निर्मान कप करवाया याद रखिएगा 1725 इस्वी में जैसिंग ने भारत में जोतिश की अध्यन के लिए पांच वैदशाला बनवाई जिनमें सबसी बड़ी वैदशाला जो है वो कौन थी तो इन्होंने पांच वैदशाला बनाई थी जैपूर में, दिल्ली में, बनारस, मत्रा और उचेन में विल्कुल याद रखिएगा बहुत ज़्यादा इंपोर्टन्ट है ये जैपूर में बनवाई, दिल्ली, बनारस, मत्रा और उचेन जब हम जोगरफी पढ़ेंगे, वहाँ पर भी हमें जैसिंग के बारे में जानकारी मिलती है जब हम फस्ट, सेकिंड या थर्ड कोई चैप्टर पढ़ेंगे जोगरफी का, सिक्स क्लास का तो वहाँ पर भी हमें जैसिंग के बारे में इनके जो वैद साला है, उनके बारे में पता चलता है जैपूर, दिल्ली, बनारस, मत्रा और उचेन तो जैपूर की जो वैद साला है, जनतर मंतर वो सबसे बड़ी वैद साला है और युनेसको ने भी इसे 2010 में विस्वदरोहर सुच्ची में शामिल किया था नेक्स्ट है, जुलाई 2010 इस्वी में किस वैद साला को विस्वदरोहर की सुच्ची में शामिल किया गया था, तो अभी मैंने आपको बताया था, जैपूर का जनतर मंतर अंतिम हिंदू शाशक जिसने 1740 इस्वी में कई यग करवाए ठीक है तो यग जो है वो कई शाश होने करवाए थे लेकिन यहाँ पर पूछा है अंतिम हिंदू शाशक वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट अंतिम हिंदू शाशक जो थे वो थे सवाई जैसिंग जिनोंने यग करवाए थे 1740 इस्वी में नेक्स्ट है यग करने वाले ब्रामनों को रहने के लिए सवाई जैसिंग ने किसका निर्मान करवाया तो सवाई जैसिंग ने जल महल का निर्मान करवाया किके हम पढ़ते हैं कि सवाई जैसिंग ने जैपूर सहर की स्थापना करवाई जल महलों का निर्मान करवाया तो जल महलों का निर्मान वो क्यों करवाया था? यग करने वाले ब्रामनों को रहने के लिए जोदपुर महराजा गज सींग के कितने पुत्र थे? तो उनके पुत्र थे अमर सींग, जसवन सींग और अचल सींग ठीक है अमर सिंग जस्वन सिंग और अचल सिंग 46 कुशन है सहाजा ने अमर सिंग की बहादुरी से प्रसंद होकर किसकी उपादी दी थी तो अमर सिंग से प्रसंद जो है वो आपके एक्जाम में पूछे जाते हैं चलिए अब यहां से स्टार्ट होते हैं आपके कुशन अमर सिंग से रिलेटिड सहाजा ने अमर सिंग की बादूर से प्रशन्म होकर उन्हें राओ की उपादी दी थी नेक्स्ट है अमर सिंग राटोर को किसने गवार कहा जिसको अमर सिंग ने तलवार से सर धर से अलग कर दिया था तो जब सहाजा के दरवार में थे तो सलावत खाने अमर सिंग राटोर को गवार कहा था तो सहाजा ने अमर सिंग राठोड को के पास सलावत खां को बेजा था किसी कारवे के लिए लेकिन अमर सिंग राठोड जो है वो थोड़ा सा देरी से पहुंचे थे तो जब वो पहुंचे थे तो दरवार में ही सलावत खां ने अमर सिंग राठोड को गमार कह दिया था तो अमर सिंग को इसी बात पर बहुत ज़्यादा क्रोध आ गया था तो उन्होंने तलवार अपनी निकाली थी और जलावत खां का सर धर से अलग कर दिया था तो इस चीज़ को देखकर सहाजा जो थे वो बहुत ज़्यादा क्रोधित हुए थे कटार का धनी किसे कहा जाता है कटार का धनी अमर सिंग राटोड को ही कहा जाता है अमर सिंग की हत्या किसने की थी अरजुन गौर्ड ने किसने की थी अरजुन गौर्ड ने यहां Amar Singh का फाटक नाम से प्रशिद्ध हुआ? बंद पड़े Amar Singh का फाटक को किस अंग्रीज अफसर के आदिस पर खोला गया? तो उस Amar Singh के फाटक को बंद कर दिया गया था जो कि दिल्ली में लाल के लिए में जो बुखारा द्वारा है वहां पर बनाुआ है तो अमर सिंग के फाटक को बंद कर दिया लेकिन एक अंग्रेज अफसर आया और उसने यह ओडर दिया कि इसे खोला जाए तो 1809 इसमें जोर्ज स्टील के कहने पर ही उस अमर सिंग फाटक को कोला गया तो आज हम करने वाले हैं मराठों का इतिहास विजय नगर सामराज्य और बहमनी सामराज्य यहां से संबंदित सभी प्रशन जो है आज हम इस वीडियो में कर लेंगे उसके बाद हम चैप्र थर्ड स्टार्ट करेंगे और जो की आपका हिस्ट्री का अंतिम चैप्टर होगा स लिबस के अकॉर्डि उसके जब यह कंप्लीट हो जाएगा कुश्यन बन है सवाई जैसिंग द्वारा जो यग करवाया गया उसके पुरोहित कौन थे तो यह लास्ट वीडियो जो आपने देखा था सवाई जैसिंग से संबंदित तो वहाँ एक कुश्यन जो है वो मिस हो गया था तो इससे आप नोट कर ले सवाई जैसिंग द्वारा जो यग करवाया गया था उसके पुरोहित कौन थे तो आंसर है पुंडरीक रतनाकर और सवाई जैसिंग ही थे जो कि अंतिम हिंदू राजा थे जिन्होंने यग करवाया था नेक्स्ट है कुश्यन सेकिंड चत्रवबत्ती सिवाजी का जन्म और मृत्यू कब हुई थी यहां से सिवाजी से रिलेटिट सभी प्रेशन शामिल है तो सिवाजी का जन्म शिवनेर के दुर्ग में 1627 इसवी में हुआ था और मृत्यू 1680 इसवी में हुई थी नेक्स्ट है कुश्यन थर्ड सिवाजी के माता पिता का नाम था पिता का नाम सहाजी भोसली और माता का नाम जीजाबाई कुश्यन 4 सिवाजी का लालन पालन किसके संरक्षन में हुआ सिवाजी का लालन पालन दादाजी कौड़देव तथा जीजाबाई और गुरू रामदास की देखरेग में हुआ क्योंकि सिवाजी के जो पितात है सहाजी भोसले उन्होंने दो शादियां की थी तो जो जीजाबाई थी वो उनके साथ नहीं रहती थी तो सिवाजी का लालन पालन जो है वो दादा जी, कौड़ देव, जीजा भाई, जो उनकी मा थी और गुरू रामदास की देखरेग में हुआ था नेक्स्ट है 5 कुश्चन किस आयू में सिवाजी ने अपने पिता से पूने की जागीर प्राप्त की तो इसका अंसर है 12 वर्ष की अलपायू में ही सिवाजी ने अपने पिता से पूने की जागीर प्राप्त की यानि की ऐसे भी कह सकते हैं कि 12 वर्ष की आयू में इनका राज्य अबिशे को हुआ था सिवाजी ने 1656 में अपनी राजधानी कहां बनाई थी बीजापूर के सुल्तान ने 1669 में सिवाजी के विरुद किसे भेजा था? बीजापूर के सुल्तान ने 1663 में और अरंग्चीव ने सिवाजी के विरुद भेजा साइसता खाकोूर नेक्स्ट है कुशन 9 सिवाजी ने सूरत को कब लूटा? तो इसका आंसर है सिवाजी ने सूरत को लूटा 1664 में और एक दुबारा जब लूटा 1667 में ठीक है? याद र कुशन 10 सिवाजी और मिर्जा राजा जैसिंग के बीच पूरंदर की संधी कब हुई थी? तो हमने पहले सवाई जैसिंग के बारे में पढ़ा था वो अलग है और मिर्जा राजा जैसिंग अलग है तो सिवाजी और मिर्जा राजा जैसिंग के बीच पूरंदर की संधी ठीक है याद रखना है ये कुश्यन बहुत जादा इंपोर्टेंट है पुरंदर की संधी किस-किस के बीच में हुई थी सिवाजी और मिर्जा राजा जैसिंग के बीच में हुई थी और 1655 भी में हुई थी नेक्स्ट है 11 सिवाजी को राजा की उपादी किस ने दी थी पुरंदर की संधी के बाद औरंगजेव ने सिवाजी को राजा की उपादी दी थी नेक्स्ट पर चलेंगे सिवाजी ने अपना पोनह राज्य अविशेक करवाया था तो जब 12 वर्ष की अलपाईू में सिवाजी को पुना की जागी प्राप्त हुई थी तब उनका राज्य अविशेक हुआ था उसके बाद दुबारा राज्य अविशेक 1674 इसवी में राठा सामराज्य जो है वहें बेल गाउं से लेकर तुंग भध्रा नदी के तर तक फैला हुआ था यानि पक्षमी जो करनाटक है पूरा वहां तक फैला हुआ था महारास्ट्र से करनाटक तक विजय नगर सामराजी की स्थापना की थी तो सिवाजी से संबंदी सभी प्रशन हो चुके हैं अब हम विजय नगर सामराजी की तरफ चलते हैं विजय नगर सामराजी की स्थापना किसने की थी तो दो भाई थे हरियर और बुका इन्होंने विजय नगर सामराजी की स्थापना की थी Next देखते हैं Question No.15 हरियर तथा बुक्का की गुरू का क्या नाम था? तो याद रखिएगा हरियर और बुक्का की गुरू का नाम था गुरू विद्यारण्य वर्तमान में विजय नगर की पहचान किन स्थल खंडरों से की जाती है जिसे विस्व विरासत संडरक्षन की अंतरगत यूनेसको में शामिल किया गया है तो बुक्क में डाइग्राम भी दिया हुआ है हम पी इस्थल की तो वहां की जो खंडर है वो दिखाए गए है यदि आपने नहीं देखे हैं तो वहां देख भी सकते हो तो वहां से वर्तमान में विजय नगर की पहचान की जाती है हरिहर का राज्य रोहन कब हुआ हरिहर का राज्य रोहन 1336 इस्वी में हुआ था कुश्यन 18 हरिहर का उत्रादिकारी कौन बना तो हरिहर का उत्रादिकारी उसका भाई जो बुक्का था वो बना 1346 इस्वी में नेक्स्ट है कुश्यन 19 हरिहर बुक्का ने अपने सामराज्य विजय नगर को कहां तक फैलाया तो इन्होंने अपने सामराज्य को विजय नगर सामराज्य को रामेश्वर, तमिल और चैर प्रदीश तक वह मैसूर बनारा, त्रिचनापली, कांजी वरम तक सहित दक्षिल भारत तक विजय नगर सामराज्य को फैलाया था बुक्का का पुत्र देवराय दुतिय इसे कौन सी उपाधी प्राप्त थी? तो देवराय दुतिय को गज बेटकर की उपाधी प्राप्त थी जिसका अर्थ है हातियों का शिकारी नेक्स्ट है इटली के यात्री और पारस के कौन सी दूद्ने विजय नगर का ब्रह्मन किया था? देखिए ये चीज आपको याद रखनी है कि कौन सा विदेशी यात्री का बाया था क्योंकि मैंने देखिए थी प्रिविएस कुश्चन पेपर जब उठाया तो उसमें दो कुश्चन जो है वो पूछे गए थे एक तो 2011 में और 2015 में ठीक है? तो याद रखना है तो इस टाइप के कुश्चन जो है वो आपके एक्जाम में आते हैं इटली के यात्री निकालो कॉंटी और फारस का दूद अब्दुर रज्जाक ठीक है? इटली का यात्री निकालो कॉंटी और फारस का दूद अब्दुर रज्जाक इन्होंने बिजन अगा सामराजिका ब्रमन किया था हरीहर दुतिय किसका उपासक था तो वहस्चिव के विरुपाक्ष रूप का उपासक था विजे नगर सामराजी का अंतिम साशक कौन था? हरिहर बुक्का से स्टार्ट होता है विजे नगर सामराजी उन्होंने नीव रखी थी उसके बाद अंतिम साशक जो है वो मलिकारजुन एवं विरुपाक्ष ठीक है याद रखना है मलिकार्जुन एवं विरुपाक्ष नेक्स्ट देखते हैं कुश्चन 24 बहमनी सामराज्य का आरंग दक्षिन में किस ने किया बहमनी सामराज्य का आरंग दक्षिन में मुहम्मद तुगलक के एक अधिकारी हसन ने किया 1347 इस्वी में हसन जिसको जफर शाह भी बोलते थे हसन ने कौन सा किताब धारन किया था हसन ने कौन सा किताब धारन किया था जो मुहम्मद तुगलक का एक अधिकारी था तो इसने अलाउदीन बहमन शाह का किताब धारन किया था हसन ने अपनी राजधानी किसे बनाई तो हसन ने दक्षिन में अपनी राजधानी बनाई कुल बर्ग को बहमनी सामराजे का राजधानी कुल बर्ग से बीदर को किसने बनाया ठीके कुलबर्ग तो हसन ने बनाई थी जो की मुहम्मत तुगलक का दिकारी था जिसने अलाउदीन बह्मन शाह इसका किताब भी धारण किया था तो इसके बाद जो नौवा सुल्तान था एहमद इसने राजधानी कुलबर्ग से बीदर को बनाया बह्मनी सामराज की राजधानी कुलबर्ग से बीदर बनाने वाला था नौवा सुल्तान एहमद किसके राज्यकाल में बह्मनी सामराज के पांच स्वतंत्र राज्य बरार, बीदर, एहमद नगर, गोलकुंटा और बीजापुर बने थे इसका अंसर है आखरी सुल्तान महमूद के काल में बह्मनी सामराज के पांच स्वतंत्र राज्य हो गए थे बरार, बीदर, एहमद नगर, गोलकुंटा और बीजापुर इन्हों ने अपने आपको स्वतंत्र गोसित कर दिया था बह्मनी राज्य का चार वर्षों तक ब्रह्मन किस ने किया इसका अंसर है रूसी व्यापारी एथानी सियस निकितन में तो हमने पहले पढ़ा था कि विजे नगर सामराज्य का जो ब्रह्मन है वो करने आये थे इटली के दूत और फारस के दूत और बहमनी राज्य का चार सालों तक ब्रहमन करने वाले थे रूसी व्यापारी एथानी सियर्स निकितर। आज हम करने वाले हैं 10th क्लास का जो 2nd चेप्टर हमारा चल रहा है उसका अंतिम पार्ट इसके बाद ये चेप्टर आपका कम्प्रीड हो जाएगा। कुश्य नमबर बन है गुरु नानक का जन्म कब हुआ इसका सही आंसर है 15 अप्रेल 1469 इसवी को गुरु नानक जी का जन्म हुआ था नेक्स्ट है नानक की यात्राओं को क्या कहा जाता था गुरु नानक की यात्राओं को उदासियां कहा जाता था उसके बाद है कुश्य नम एक इस्वर में विश्वास, नाम की महानता और उपासना और गुरू की महानता ये सभी गुरु नानक की सिक्षाएं हैं कुशन नमबर फोर, गुरु नानक की प्रसिद्य रचनाएं हैं, कौन-कौन सी रचनाएं हैं, तो देखिए, आप इसे नोट कर लीजिएगा, ये बिल्कुल नया कुशन है, जपू जी, पट्टी, आर्थी, रहीराम और बारामास, ये गुरु नानक जी की रचनाएं हैं नेक्स्ट हैं, कुशन 5, गुरु मुखी लिपी का विकास किस ने किया, गुरु मुखी लिपी का विकास किस ने किया, तो गुरु मुखी लिपी का विकास जो है, गुरु अंगत देव ने किया था, जो कि गुरु नानक देव के बाद की सेकिंड गुरु जो है, वो माने इसके अतरिक्त नानक की वानी को गुरु वानी के रूप में लिपी बद्ध कराया, इन्होंने लंगर प्रता का प्रचलन किया, मंजियां की सापना की और गुरु ग्रंद साहिब का संकलन भी करवाया. नेक्स्ट है, कुश्चन 6, बादशा अकवर किसकी दर्शन करने गोईद वाल स्थान पर गई? ठीके, अब ये याद रखना है, बिल्कुल नया है ये कुश्चन भी, बादशा अकवर गुरु अमरदास की दर्शन करने के लिए गोईद वाल स्थान पर आये थी? अमरद सहर में विशाल सरोबर का निर्मान किसने करवाया? तो इसका आंसर है, अमरद सहर में जो विशाल सरोबर का निर्मान गुरु रामदास ने करवाया था, अकवर ने ही इनको कुछ वीगा जमीन जो है वो दी थी, तो वहाँ पर इनोर ने विशाल सरोबर का निर्मान कराया जहां पर आज का golden temple बना हुआ है next है 1563 इसवी में तीर्थ कर किसके कहने पर अकवर ने हटाया था तो हमने देखा था जब हमने अकवर के बारे में पढ़ा था कि अकवर ने 1563 इसवी में तीर्थ कर हटाया था याद भी किया था हमने last में 3 है 3 को तीर्थ से याद रखना है तो यह है गुरू रामदास जी के कहने पर अकवर ने हटाया था तो अकवर के टाइम पर सिखों के साथ अच्छे मेल मिल आपते गरीबों को दान देनी की प्रथा का आरम सिखों के किस गुरू ने प्रचलन किया तो सबसे पहले जो स्टार्टिंग है वो गुरू रामदास जी ने की थी नेक्स्ट है कुश्चन 10 शिखों के पांचवी गुरू कौन कहलाए तो ये सीरीज जो है वो पूछी भी जाती है और मैं आपको ये करवा भी चुकी हूँ जो भी आपके दस सिख गुरू है जो हमारे दस सिख गुरू है उनके बारे में तो वहाँ आप लास्ट वीडियो जो किसी चैप्टर्स में किये हैं हमने किसी क्लास में वहाँ आप देख सकते हैं सिखों के पांचवी गुरू कौन कहलाए गुरू अर्जुन देव जो है वो सिखों के पांचवी गुरू कहलाए नेक्स्ट है कुश्चन 11 गुरू अर्ज अर्जुन देव को फासी दिलाई थी आधी ग्रंद का संकलन किस ने किया आधी ग्रंद का संकलन करने वाले थे गुरु अर्जुन देव नेक्स्ट है गुरु अर्जुन देव के पुत्र का क्या नाम था तो गुरु अर्जुन देव के पुत्र का नाम था हर गोविंद सिंह गुरु अर्जुन देव के बाद कौन बने थे हर गोविंद सिंह जिन्होंने सैली की जगे दो तलवार धारण की एक तलवार पीरी जो क राजनितिक पद्वी की प्रतीक थी ठीक है तो गुरु हर गोविंद के टाइम पर दो तलवार जो है जिनको पीरी और मीरी कहा गया तो ये प्रतीक के रूप में धारण की गई next है question 14 जहांगीर ने गुरु हर गोविंद को जेल में बंदी बना कर कहा रखा तो जहांगीर ने गुरु हर गोविंद को ग्वालियर में बंदी बना कर रखा था next है याद रखना है आपको कि कौन से सिख गुरु का कौन से मुगल समराथ के साथ अच्छे संबन और खराब संबन ये रहे थे और किस ने कौन से मुगल समराथ ने किस सिख गुरु को फासी की सजा दिलवाई थी क्योंकि ये question जो है वो पूछे जाते हैं गुरु ते एक बहादर द्वारा मजहब सुईकार ना करने पर औरंग जेव ने उनका सर कटवा दिया था और उनका इसमारग कहां बनाया हुआ है तो इनका इसमारग जो है वह बनवाया गया है दिल्ली में चांदनी चौक में सीजगंज गुरु द्वारा नाम से सिखों के अंतिम गुरु कौन थे तो फर्स्ट गुरु नानक देव और अंतिम गुरु जो की दस्वे गुरु गोविन सिंग जी थे कुशन 17 है नदोड के युद्ध में गुरु गोविन सिंग ने किसे पराजित किया था नदोड के युद्ध में गुरु गोविन सिंग ने लाहोर के सूबेदार को पराजित किया था नेक्स्ट है कुशन 18 गुरु गोविन सिंग ने खालसा पंत की स्थापना कब की थी निन्यानवे इस्वी में खालसापंत की स्थापना करने वाले थे गुरु गोविन सिंग जो की दस्वे सिख गुरु थे। चमकोर के युद्ध में गुरु गोविन सींग के कौन से दुपुत्र सहीद हुए थे तो चमकोर के युद्ध में अजीस सिंग और जुजार सिंग जो की गुरु गोविन सींग के बेटे थे ये शहीद हुए थे नेक्स्ट हैं बंदा बैरागी का मूल नाम क्या था तो सिखों के जो गुरु थे उनके बारे में जो कुश्यन आप लोगों ने पहले नहीं एड़ किये हैं अपने नोट्स में तो प्लीज कर लीजिएगा क्योंकि हम पहले भी कर चुके हैं और ये नए कुश्यन जो थे उनको आप शामिल कर लेना बंदा बैरागी का मूल नाम क्या था बंदा बैरागी को माधो दास कहा जाता था नेक्स्ट रहें 21 बंदा बैरागी का जन्म कब हुआ इनका जन्म 1670 में राजपूत परिवार में हुआ था कुश्यन 22 पंजाब के लोग सुवेदार बजीर खां के जुल्मों से बहुत परिशान थे किस इस्थान पर बंदा बैरागी ने बजीर खां की हत्या की तो उस इस्थान का नाम है चपर चिडी नामक इस्थान चप्पर्चिली नामक इस्थान पर बंदा बैरागी ने वजीर खांकी अत्या की थी जो की पंजाब में सूबिदारी के पदपर था और इसके जुल्मों से लोग वहां के फरेशान थे नेक्स्ट है किस मुगल बादशा ने सफर खांके नितरत्व में मुगल सेना को बंदा बैरागी के खिलाप बेजा तो वो मुगल बादशा थी फरुक्सियर नेक्स्ट है रंजीत सिंग का जनम कब हुआ रंजीत सिंग का जनम कब हुआ आंसर है 13 नवंबर 1780 इसवी में गुंजरा वाला में रंजीत सिंग का जनम हुआ कुशिन 25 इस्वी में पेशावर पर कपचा किया नेक्स्ट हैं कुशिन नमबर 26 रंजी सिंग ने 1809 इस्वी में अमरिसर की संधी के बाद सतलज नदी के कोपार के प्रदेश पर किसका अधिकार सुईकार कर लिया था तो हमने अभी देखा था बहुत शेत्रों पर अर्जी सिंग ने अपना कपजा कर लिया था 18-19 इस्वी की जो संधी हुई थी अमरिसर की संधी इसके बाद सतलज नदी के पार के जो प्रदेश थे यहां पर किसका अधिकार जो है उन्होंने सुईकार कर लिया था अंग्रेजों का अधिकार जो है वो सुईकार कर लिया था Next है Question 27 किसे अकवर का अगरगामी और पत्थ प्रदर्शक माना जाता है तो देखिए सेर्षाशूरी चेर्शा सूरी को अकवर का अग्रगामी और पत्प्रदर्शक माना जाता है तो ये था आपका अंतिम प्रशन, second chapter हमारा complete हुआ आसे हम start करेंगे class 10th का chapter number 3 और यह history का आपका अंतिम chapter होगा read case labels के according इसके अलावा आप किसी भी RPSC का exam दे रहे हैं history पूछी जाती है तो आपके लिए ये बहुत important रहेगा देखिए 10th class में बच्चे जो है वो ज्यादा रुची नहीं दिखा रहे हैं लेकिन जब उन्होंने 90% पढ़ लिया है और 10% ही बाकी है तो वो गदम पीछे कर लेते हैं यहां तक आने के लिए बहुत तागत चाहिए होती है तो आप लोग धिहान से question को करेंगे क्योंकि इसमें question जो है वो बिल्कुल new होंगे और आपके exam में ये देखने को मिलेंगे चलिए start करते हैं Question 1 है ब्रेटेन की प्रमुक व्यापारियों ने एक सहयुक्त कुण्जी उद्यम के रूप में इसके नाम से ब्रेटिस इस्ट इंडिया कंपनी की सुरुवात की थी तो यह कब की थी यह 23 सितमबर 1620 में की थी ठीके याद रखना है कि ब्रिटिस इस्ट इंडिया कंपनी की सुरुवाद जो है वह 30 सितमबर 1620 में की गई थी Next है question number 2 इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की समय यानि 1600 में भारत का मुगल समराट कौन था तो याद रखना है आपको की 1620 में जब इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी उस समय भारत का मुगल समराट था अकवर Next है question number 3 इस्ट इंडिया कंपनी ने 31 दिसमबर 1620 में पूरव के साथ व्यापार करने की अनुवती किस ने दी थी तो 1620 में जब इस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार करने की अनुवती दे दी गई थी पूरव के साथ पूरव में जो भी देज हैं उनके साथ तो यह अनुवती दी थी ऐलिजबैत प्रथम ने किस ने दी थी ऐलिजबैत प्रथम ने Next है question number 4 East India Company ने 1612 ISV में अपनी स्थाई व्यापारी कोठी कहां इस्थापित की थी तो इसका आंसर है सूरत में Next है यानि 1612 ISV में East India Company जो है उसको अनुवती तो मिल गई थी लेकिन स्थाई कोठी जो है वह उन्होंने 1612 ISV में सूरत में स्थापित की थी अंग्रेजों ने 4 सेंट जोर्ज के लिए का निर्मान कब किया था इसका आंसर है 1644 ISV में मदरास में Question 6 है देखिए बहुत ही धिहान से इनको पढ़िए क्योंकि यहाँ पर confusion हो जाता है तो आपके exam में यदि ये question देखने को मिलेंगे और फिर बाद में आपको होगे कि हमने ये तो 10 तक पढ़ी थी लेकिन question पतानी किस टाइप का आया question यही होते हैं थोड़ा सा गुमा कर पूछ लिया जाता है तो आप इनके concept को भी समझने की कोशिश करें Question 6 है किस मुगल बादशा ने चुंगी सुल्क मुक्ति के लिए अंग्रेजों को दस्तक यानि एक विसेस अनमती पत्र होता है जारी करने का अतिकार दिया था कब 1770 इस्वी में तो वो मुगल बादशा थे बादशा फरुक्षियर इन्होंने अंग्रेजों को अनमती दे दी थी कि वे बिना चुंगी सुल्क चुकाए वह व्यापार कर सकते हैं लेकिन अंग्रेजोंने इसका भी बहुत बड़ा फायदा उठाया था उन्होंने ये दस्तक जो है खुद तो लिया ही था और भी व्यापारियों को यह बाट दिया था जिससे कि वो भी फ्री में बिना सुल्क चुकाए व्यापार कर रही थे बंगाल के नवाब अली वर्दी खां की मृत्यू कब हुई इसका अंसर है 10 अपरेल 1756 इस्वी में देखिए बंगाल में जो सबसे सक्ति शाली थे वो थे अली वर्दी खां जब इनकी मृत्यू हो जाती है उसके बाद अंग्रेज जो है वो यहाँ पर अपना शाषन स्थाफित करने में कामयाब हो जाते है क्योंकि अली वर्दी खां के बाद शिराज दोला है वो ही इनसे थोड़े से तागतवर थे लेकिन वह भी मारे जाते हैं प्लासी के युद्ध में तो यहाँ से प्लासी के युद्ध के लिए तैयारी भी अंग्रेजों ने कर ली थी प्लासी का युद्ध कब हुआ था तो 1756 इस्वी में अली वर्दी खां की मृत्यू हो चुकी थी तो 23 जून 1757 इस्वी को याद रखना है आपको डेट 23 जून 1757 इस्वी को अंग्रेजों और सिराज दोला के बीच में होई थी प्लासी का युद्ध नेक्स्ट है कुशन 9 प्लासी के बाद बंगाल का नवाव अंग्रेजों ने किसे बनाया प्लासी के बाद सिराज दोला की मृत्यों होने के बाद बंगाल का नवाव अंग्रेजों ने बनाया मीर जाफर को ये मीर जाफर ही था जिसकी वज़े से प्लासी का युद्ध जो ह वह अंग्रेज जीत पाए थे, तो मीर जाफर को अंग्रेजों ने बंगाल का नवाव बना दिया था, इसे वह कटपुतली की तरह यूज कर रहे थे, अंग्रेजों ने 1760 इसवी में मीर जाफर को हटा कर बंगाल का नवाव किसे बनाया, तो मीर जाफर जो है वो अंग्रेज बक्सर का युद्ध कब हुआ तो देखिए प्लासी का युद्ध जियाद रखना है आपको 1757 एसवी में उसके बाद बक्सर का युद्ध होता है 22 अक्तूबर 1764 एसवी में जब मीर जाफर को हटा कर मीर कासिम को अंग्रेजों ने बंगाल का नवाब बना दिया तो मीर कासिम अंग्रेजों की कट्टूतली नहीं बनना चाता था तो वो है अपनी मर्ची से कारे करने लगा था इसी तरीके से कारे करने की वज़े से अंग्रेजों को मीर कासिम जो है वो पसंद नहीं आया और इनके बीच में युद्ध होता है बक्सर का युद्ध बक्सर का वह starting जो है वह classic युद से start होता है और यह चलता है 1947 तक जब तक भारत जो है वह आजाद नहीं होता है तो बक्सर की युद के बाद अंग्रेजों को बंगाल में तो उन्होंने शासन जमाही लिया था उसके बाद बिहार और उडिशा यहां की दिवानी भी प्राप्त हो गई नेक्स्ट है question number 13 पानीबत का तीसरा युद कब हुआ था तो पानीबत का तीसरा युद हुआ था 14 जनवरी 1761 इसवी में यह युद अंग्रेजों और मराठा के बीच में हुआ था जिसमें 30,000 से भी जादा मराठा मारे गए थे question 14 अंग्रेजों और रगुनात राव के मद्द सूरत की संधीक हुई अंग्रेजों ने रगुनात राव को अपने साथ में ला लिया था उन्होंने बताया था कि रगुनात राव तुम्हें पेश्वा बना देंगे तो इन दोनों के बीच में संधी हो गई थी जो जिसे इसके तहट अंग्रेज रगुनात राव को पेश्वा बनाने में मद्द करेंगे और पेश्वा जो हैं रगुनात राव यह अंग्रेजों को बेसिन, सालसेट और सूरत की लगान का आदा भाग भी देगा तो इस संधी में यह सब तै हुआ था कोशन 15 है सालाबाई की संधी कब हुई बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट कोशन है यह सालाबाई की संधी कब हुई और किस किस के बीच में हुई साला भाई की संदी प्रथम आंगल मराठा युद यानि प्रथम आंग्रेज मराठा युद जिसे कहा जाता है उस समय हुई थी वोरेन हैंस्टिंग्स और माधवराज दुतिये के बीज में कुशन 16 है प्रथम आंगल मराठा युद कब हुआ प्रथम आंगल मराठा युद कब हुआ इसमें वोरेन हैंस्टिंग्स और माधवराज दुतिये के बीच में यह है युद हुआ बढ़गाओं की अपमान जनक संधी अंग्रेजों ने मराठाओं से कब की तो बढ़गाओं की अपमान जनक संधी क्यों बोलते हैं इसको क्योंकि अंग्रेजों ने जो भी शेतर जीत लिये थे अंग्रेजों को वो है मराठाओं को लोटाने पड़े तो यह है उनकी अपम 89 एसवी में यह संदी हुई थी बढ़गाओं की संदी जिसके तहत अंग्रेजों ने विजित प्रदीश मराठों को बापिस दिये और रगनात राओ को पूर्णा दरवार के हवाले कर दिया क्योंकि रगनात राओ जो था यह अंग्रेजों के पक्ष में था तो इसको भी बालिजली और बाजीरा दुटिये के बीच में हुआ था तो मैंने इनको सभी को एक साथ लिख दिया है ताकि याद करने में असानी होगी कि दूसरा अंग्रमराठा युद्ध हुआ था इसमें देवगाओं की संदी जो हुई थी वह 17 दिसंबर 1803 इसमी में हुई थी बोस इसके बाद सुर्जी अर्जुन गाओं की संदी 30 दिसंबर 1803 इसमी में हुई थी सिंधिया और अंग्रेजों के बीच में राजगाट की संदी 1806 इसमी में हुई थी हॉलकर और अंग्रेजों के बीच में तो देखिए इनको याद रखना है कि कौन सी संदी किस-किस के दो लॉद हुए थे तो ये है अंग्रेज मराठा संगर्स यह हुआ था 1817 से 1818 ईसवी में लॉर्ड हैंस्टिंग्स और बाजी राओ के बीच में कुश्यन नमबर 21 त्रित्तिय आंगल मराठा युद्ध में कौन सी संदी हुई थी? तीसरे आंगल मराठा युद्ध में कौन सी संदी हुई थी? देखिए दूसरे आंगल मराठा में हमने तीन संदियों के नाम देखे थे इसके बाद त्रित्तिय आंगल मराठा युद्ध में हुई थी पूने की संधी याद रखना है 22 एटारा जून 1818 को मेलकाम ने पेषवा के साथ संधी की तो इसमें क्या तै हुआ था इसमें तै हुआ था पेषवा पत की समापती हो जाएगी और आट लाकी पैंसन देकर पेषवा को बिटुर भेज़ दिया गया Question 23 हैदर अली ने कब मैसूर के राजा नंद राज से सत्ता चीन कर मैसूर का राजा बना तो हैदर अली ने मैसूर के राजा नंद राज को पराजित किया और मैसूर के राजा बने तो पराजित तो किया था उन्हें 1761 में और जत्ता चीन ली थी उसके बाद 1766 इसमी में वह मैसूर के राजा बन गए थे हैदर अली वैसे अनपड थे लेकिन व्यवारिक तोर पर उन्हें बहुत ही जादा समझ थी हैदर अली और अंग्रेजों के बीच मदरास की संदी कब हुई थी तो यह संदी हुई थी 4 अप्रेल 1779 इसमी में याद रखना है अब हम देख रहे हैं मैसूर और अंग्रेजों के बीच में कौन सी संदी हुई थी और युद कब हुए थे देखिए जो हमने आंग्ल मराठा युद देखे वो तो हुए थे 3 इसके बाद अब हम देखेंगे कि आंग्ल मैसूर युद और यह युद चार होते हैं 25 टीपो सुल्तान और अंग्रेजों के बीच मंगलोर के संधी कब हुई तो टीपो सुल्तान और अंग्रेजों के बीच मंगलोर के संधी हुई वह हुई 11 मार्च 1784 इस्वी में इसमें टीपो सुल्तान और अंग्रेजों ने एक दूसरे को जो भी प्रदेश जीते थे वो बा आगे से मैसूर पर बिल्कुल भी दखल नहीं देंगे। अंग्रेज कार्णवालिस और टिपू सुल्थान के बीच स्री रंगबटनम की संधी कब हुई थी। यह संधी हुई थी 1792 इस्वी में, 23 परवरी 1792 इस्वी में। टिपू ने ट्रावनकॉर पर आक्रमण कब किया। दिखिए ट्रावनकॉर जो था वो बहुत ही चोटा शेत्र था, इतना मजबूत भी नहीं था। फिर भी मैसूर पर उसने आग दिखाई और वहाँ पर आक्रमण करने की कोशिश की थी। लेकिन ट्रावनकॉर इतना मजबूत नहीं था, तो इन्होंने आक्रमण करने की सोची क्योंकि अंग्रेजो ने इनका साथ दिया, अंग्रेजो ने उक्साया और ट्रावनकॉर को टिपू पर आक्रमण करने के लिए कहा। फिर भी टीपू ने ट्रावन कौर पर आकरमण किया और इसे भी हरा दिया, जो कि 1790 इसवी में आकरमण करके इन्हें हराया था. कुशन 28 अंग्रेजों का महसूर के साथ कितने युद्ध हुए थे, तो ये पूछा भी जा सकता है कि कितनी बार युद्ध हुए थे, किस किस के बीच में, 1857 की क्रांती के बारे में सुरेंदर नातसेन ने क्या कहा था, 1857 की क्रांती जिसे की भारत का प्रथम सुतंतरता संग्राम भी कहा जाता है, तो इसमें बहुत से विदेशी लोगों ने और भारती इतिहासकारों ने अपने मत दिये थे तो सुरेंद्र नातसेन ने कहा था कि यह युद्ध धर्म के नाम पर प्रारम हुआ और सोतंतरता संग्राम में जाकर समाप्त हुआ डौक्टर विनायक दामूदर सावरकर ने 1857 की ग्रांती को अपनी किस पुस्तक में भारत का सुतंतरता संग्राम कहा यह उन्होंने अपनी बुक वार ओफ इंडियन इंडिपेंडेंस इसमें उन्होंने उलेकित किया भारत का स्वातंतरे समर ये उनकी book का नाम था सुतंदरता संग्राम के क्या कारण थे किन कारणों से 1857 की इक्रांती हुई देखिए अंग्रेजों की आर्थिक नीती थी इसके बाद उनकी राजनितिक नीती भी बन गई लाड अलोजी का हडप नीती सामाजिक, धार्मिक, सैनिक कारण तब बिल्कुल यहां पर परिशानी नहीं होनी चाहिए आपको क्योंकि यह आपकी एक तरीकी revision ही है नेक्स्ट है 1857 की क्रांती में भारत का समराट किसे घोशित किया गया तो यहां समराट जो है वो बहादुर्शादुत्य को घोशित किया गया जो की जफर नाम से कवितायं भी लिखते थे नेक्स्ट है 1857 की क्रांती कब सुई हुई यह क्रांती 10 मई 1857 को प्रारंब हो गई थी लेकिन इसे 31 मई जो है यह fix की गई थी कि तब हम क्रांती की शुरुआत करेंगी लेकिन कुछ कारण वस यह है पहले ही स्टार्ट हो गई 10 मई 1857 को तो कूचा यदी जाए कि 1857 की क्रांती को सुरुआत करने की डेट कब रखी गई थी तब ही आप लिखेंगे 31 मई लेकिन यह सुरू हुई 10 मई को सेतंबर 1857 की गरांती में दिली में कौन सांगरेज अधिकारी मारा गया तो वह अधिकारी था जौन निकलसन नेक्स्ट है किसनी समराट बहादूर शादुत्य के दो पुत्रों और एक पोते की गोली मार कर हत्या कर दी थी देखे 1857 की क्रांती में समराट बहादुर शादुत्य को गोसित किया गया उनके दोनों बेटों और एक कोते की गोली से भून कर हत्या कर दी गई थी उनकी आखों के सामने ही और वह करवाई थी लेफ्टिनेंट हडसन ने तो इसका नाम जो है वो विशेश याद रखना है लेफ्टिनेंट हडसन लखनों में अंग्रेज अधिकारी कौन था लखनों में अंग्रेज अधिकारी था कैम्प वेल तो यदि आपने 8th या 9th क्लास को नहीं देखा है जहां पर हमने 1875 की क्रांती को डिसकस किया है तो प्रीज वहाँ देखिएगा क्योंकि वहाँ पर कुश्चन जो है उनमें अच्छे से लाइन वे लाइन सभी चीजन जो है वह बताई गई है कि कहां पर कौन सा अंग्रेज अधिकारी था और किस छेत्र को किसने नेत्रत्व किया था ठीके है तो यह सभी जो कि आपके लिए बहुत इंपोर्टन रहते हैं क्योंकि 1855 की क्रांती जो है वो विशेश तोर पे आपके सलिवस का ही पार्ट है क्रांती कारियों ने कानपूर परादिकार कर नाना साहब को पेशवा पुने कब घोसित किया तो नाना साहब को पेशवा घोसित किया 5 जून 1857 इस भी को नेक्स्ट है, question 39, पेश्वा नाना साहब का साथ किस ने दिया, तो किस ने दिया था नाना साहब का साथ, तो तात्य टोपे ने नाना साहब का साथ दिया था लखनों में क्रांतिकारियों ने किस अंग्रेज की हत्या की थी आंसर है ब्रिटिस रेजिडेंट हैंडरी की नेक्स्ट है कुशन 41 जहासी परदिकार किस अंग्रेज ने किया तो किस अंग्रेज ने जहासी परदिकार कर लिया था सर विरोज ने जहासी पर अधिकार कर लिया था याद रखना है कि जहासी की रानी लक्षमी भाई जो थी वह है जब उनकी बात होती है 1857 की क्रांती में तो वहां अंग्रेज अप्चा था सर विरोज ठीक है इसे याद रखना है विशेश तोर कर नेक्स्ट है कुशन 42 रानी लक्षमी भाई की मृतिव कब हुई थी तो रानी लक्षमी भाई भीर गति को प्राप्त हुई थी 17-1858 को कुशन 43 तात्य टोपे को अप्रेल 1869 में किसमी अंग्रेजों को पकड़वा दिया था तो तात्य टोपे जिन्होंने नाना साहब का बहुत साथ दिया था जंसी कि रानी का भी साथ दिया था लक्षमी भाई का उसके बाद 1859 इसमी में अंग्रेजों के हवाले करा दिया था पकडवा दिया था तो यह मान सींग नरू का थे उन्हों ने तात्य टोपे को अंग्रेजों को पकडवा दिया था नेक्स्ट है बनारस में हुई क्रांती को किस अंग्रेज अपसर ने दबा दिया था तो यह है कर्nel नील ने, बनारस में जो क्रांती हुई, तो वहां इन्होंने क्रांती को दबा दिया था Q45, दक्शन भारत में, हमने उतर भारत में 8 सथम्म की क्रांती में, कहां कहां पर हुई थी, और किसने नित्रत्व किया था, कौन सा अफसर जो है वहां मारा गया था तो यह सबी जो है वो हम पिसली कक्षाओं में भी कर चुके हैं तो यहां से आपके जो थोड़े से न्यू कोशन स्टार्ट होते हैं तो आप इन्हें एड कर लें दक्षिन भारत में 1857 इस वी के सुतंतरता संगराम के प्रमुख नेतरत्व करता कौन थे तो देखिए यहां रंग बापूजी गुट्टे येते सतारा में सोनाजी पंडित रंगा राओ पांगी वा मौलवी सयद ये हैदराबाद में भीम राओवा मुंदर्गी छोटा सिंग करनाटक में अनाजी फननभीज कौलापुर में गुलाम गोस्वा सुल्तान बक्ष मद्रास अर्नाग जो नेत्रत्व करता था बंगाल में सन्यासी विद्रोग कब हुआ था इसका आंसर है 1779 सत्तर इस्वी में बंगाल में सन्यासी विद्रोग हुआ था नेक्स्ट हैं कुश्यन नमबर टू वारेन हैंस्टिंग ने सन्यासी विद्रोग को दबा दिया यह किस उपन्यास में उलेकित है यह हमें मिलता है बंकिम चंदर चटरची का जो उपन्यास है आनंदमट यहां से हमें यह पता चलता है कि जो सन्यासी विद्रोग था उसे कि विरुद्ध विद्रोह कब किया था? 1831 इसवी में. ये कोल जनजाती जो है वो बेहार और जारकंड के आसपास रहती थी. तो इस जनजाती ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह किया था 1831 इसवी में. Q4 है कोल विद्रोह के समय कलकत्ता इस्तित काउंसिल के अध्यक्ष कौन थी? कोल विद्रोह के समय कलकत्ता इस्तित काउंसिल के अध्यक्ष कौन थी? इसका आंसर है मैटकॉफ. चीक है? कोल विद्रोह के समय कलकत्ता इस्तित काउंसिल के अध्यक्ष थे मैटकॉफ. कोशिन नमबर 5 संथाल विद्रो कब वा नेतरत्व किस ने किया तो देखिए कुछ विद्रो जो है वह हुए थे तो यहां आपको इनकी डेट और यह कहां हुए थे तो यह सब भी आपको याद रखने है वीडियो को एक दो बार देखेंगे तो आपको यह चीज़े लर्ण हो जाएंगी देखिए यहां आप एक भी कुशन जो है वो छोड़ नहीं सकते है संथाल विद्रो जो है वह 1855 से 552 में हुआ था और इसके नितरत्व करता थे सिंदू और कानू संथाल विद्रो के नितरत्व कर रहे थे और संथाल विद्रो जो है यह भी बिहार और जहरगंट के शेत्र में पाई जाने वाले एक जंजाती थी तो अभी हम जंजाती आंदोलन जो है वो पढ़ रहे है आपके जो टॉपिक है उसमें भी दिया हुआ है किसान आंदोलन ये सबी जो है वो आंदोलन जो है वो आपको पढ़ने ही होंगे बील जनजाती ने विद्रो कब किया तो बील जनजाती ने विद्रो किया था देखिए 1812 से 19 तक किया उसके बाद 1825 में किया फिर 1831 में किया और उसके बाद 1840 में किया तो याद रखना है कि भील जन्जाती ने विद्रो जो है वह 1812 से 19 तक किया, 1825 में किया, 1831 में किया और 1846 इसवी में किया नेक्स्ट करेंगे question number 7 भील विद्रो में 1825 इसवी में नेतरत्व करता कौन थे? ठीक है याद रखना है बहुत ज़्यादा important question है, भील विद्रो में 1825 इसवी में जो नेतरत्व करता थे? वो थे शेवरम नेक्स्ट है question number 8 पक्षमी घाट में रहने वाली रमोसी जनजाती ने कब विद्रो किया? पक्षमी घाट में जो रमोसी जनजाती थी उसने विद्रो कब किया था? तो इसका answer होगा, 1822 इसवी में सरदार चितर सिंग के नितरत्व में हुई थी, यह विद्रो ठीक है? तो यह विद्रो जो है वह कहां का देख रहे हैं हम रमोसी जंजाती का जो की पक्षमी घाट में रहती थी यहां पर तीन कुश्यन बन रहे हैं रमोसी जंजाती कहां रहती थी पक्षमी घाट में रहने वाली एक जंजाती थी इस जंजाती ने विद्रो 1822 में किया था और ने बेजा था अरब देश की जेल में 1889 इस्वी में अधन बेजा था कुशिन 10 है पूने में किसने करांतिकारी आंदोलन को दिशादी और रैंड की हत्या की ठीक है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है कि देखिए इसका आंसर है चापेकर बंदू ठीक है अब चापेकर बंदू में कौन को नाते है ये भी आपको पता होना चाहिए चापेकर बंदू अध्वरा रैंड की हत्या की गई थी 1897 इस्वी में पहली बात तो ये याद रखनी है उसके बाद चापेकर बंदूओं में तीन हैं लोग दामोदर हरी चापेकर बाल कृष्ण हरी चापेकर और वासुदेव हरी चापेकर तो तीनों के नाम के आगे ही हरी चापेकर लिखा हुआ है तो यहाँ याद करने में आसानी होगी और याद रखना है कि चापेकर बंदू नानानाप्रारंब्व हो गया थान उचन थि इसके बाद से और गनेसचति मिनौनारंब्व हो गया था kushien 12 है 1897 फूना में फैली प्लैग कमिशनर कौन थे hasard बसके बसक्रेErge बसक्रांब्ह में कि थी ? चापे कर बंदू ओने की थी, कुशिन 13 है देस के बाहर लंडान में इंडिया हाउस की स्थापना की थी, तो देस के बाहर जो है वो सत्तुन्दरत्य संग्राम के लिए एक इस्थान बहल चुना गया था और लंड़न में जिसे इंडिया हाउस के नाम से बनाया गया इसकी स्थापना जो है वो श्याम जी कृष्ण वर्मा ने 1925 वी में की थी तो कुश्चन ये बनता है कि श्याम जी कृष्ण वर्मा ने कहां पर इंडिया हाउस की स्थापना की थी तो देश के बाहर लंडन में की थी शाम जी कृष्ण वर्मा कहां के निवासी थे? शाम जी कृष्ण वर्मा कहां के निवासी थे? तो वह पक्षिमी भारत में काठ्यावार्ड प्रदेश के निवासी थे काठ्यावार्ड प्रदेश के निवासी थे Next है Question 15 शाम जी कृष्न वर्मा ने किस मासिक पत्रिका का प्रकाशन किया था आंसर है India Socialism देखे, शाम जी कृष्न वर्मा और विनायक दामुदर सावरकर यहाँ से प्रश्ण जो है वो आपको इसी एक्जाम में देखने को मिलेंगे जो आप एक्जाम देंगे श्याम जी कृष्ण वर्मा ने किस मासिक पत्रिका का प्रकाशन किया Indian Socialism Next है Question 16 श्याम जी कृष्ण वर्मा के India House की क्रांतिकारी सदस्य कौन थे जो उन्होंने लंडन में इसकी स्थापना की थी इंडिया हाउस की तो इसमें क्रांतिकारी सदस्य जो थे वो थे डॉक्टर वीडी, शावरकर, लाला रर्द्याल और मदलल, फिक है, इन तीनों का नाम आपको याद रखना है, कि कृष्ण वर्मा उन्होंने इंडिया हांस की सहापना की थी, और उसमें करांतिकारी सदस्टे थे, बीडी शावरकर, लाला हरधयाल और मदनलाल नेक्स्ट है कुश्चन नमबर 17 लंडन में भारतियों के लिए आंदोलन करने का केंदर कहां बना तो कुश्चन जो है वो थोड़ा सा चेंज हो गया है लेकिन आंसर वही है कि लंडन में भारतियों के आंदोलन करने के लिए जो केंदर बना उसका नाम था इंडिया हाउस और जिसकी सापना किस ने की थी शाम जी कृष्चन वर्माने कुश्चन 18 है वीर सावरकर का जन्म कब हुआ था अब यहां से वीर सावरकर के बारे में कुश्चन जो है वो स्टार्ट होते है वीर सावरकर का जन्म हुआ था महरास्ट्र में भागुर गाउं में 28 मई 1883 को भागुर गाउं महरास्ट्र में वीर सावरकर का जन्म हुआ था नेक्स्ट है कुश्चन 19 वीर शावरकर लोग मानने तिलक के संपर्क में कहां आये थे बंगाल में फर्गुसन कॉलेज में कोशन प्रंटी है ब्रिटिस सरकार ने दो जन्मों की आजीवन कारावास जो है वो किसे दी थी तो देखिए एक मात्र ये सजा जो है वो केवल एक ही इंसान को दी गई थी जब स्वतंतरता आंदोलन के समय की बात थी ब्रिटिस सरकार ने दो जन्मों के आजीवन कारावास की सजा दी थी फीर सावरकर को ठीक है विनायक दामुदर सावरकर को नेक्स्ट है, विनायक दामुतर सावरकर ने किस पुस्तक का प्रकाशन किया था ? तो यह पुस्तक जो थी, वह हम पहले भी देख चुके हैं, पहले की कक्षाओं में, The Indian War of Independence, पुस्तक का प्रकाशन किया था, विनायक दामुतर सावरकर ने नेक्स्ट है question 22 विनायक दामुदर सावरकर ने अभिनव भारत की स्थापना कब की थी तो स्याम जी लाल कुष्ण वर्मा ने जो लंडन में जो केंदर स्थापेत किया था स्वतंतरता आंदोलन के ग्रांतिकारियों के लिए इसी तरीके से विनायक दामुदर सावरकर ने अभिनव भारत की स्थापना जो है वो कब की थी 1926 में तो ये दोनों question जो है वो आपके लिए बहुत important रहते हैं next है question 23 सावरकर को किस जेल में भेजा गया अब ये question आपका पूछा भी गया है कि सावरकर को किस जेल में भेजा गया अंडिमान की cellular जेल में वीर सावरकर को भेजा गया था कुशिन 24 बंगाल में करांतिकारी आंदोलन का सूतरपात किस ने किया था श्री पी मिश्राने श्री पी मिश्राने किया था कुशिन 25 इसवी में वारेंदर कुमार गोस ने किस पुस्तक को लिखा था तो आंसर इसका भवानी मंदिर कुस्तक लिखी किस ने लिखी वारेंदर कुमार गोस ने 1905 इसवी में तो हम लोग कर रही हैं क्लास 10 का चैप्टर नंबर 3 जिसमें हमने बहुत सारे कुश्चन जो हैं वो कर लिये हैं और आज हम करेंगी कुछ प्रेशन जो है वो किसान आंदोलन से रिलेटेड ये प्रेशन जो है वो आपके भारत का स्वतंतरता आंदोलन जो आपका टॉपिक दिया हुआ है जिसमें हम 1857 से लेकर और 1927 तक का पूरा कंप्लीट पढ़ते हैं चलिए आज के वीडियो में हम देखते हैं क्वेशन नंबर वन है यूरोपिय कंपनी ने कहां के जमीदारों से भूमी प्राप्त करके नील की केती करना प्रारंब कर दिया था तो इसका आंसर है बंगाल और बिहार बंगाल और बिहार के जमीदारों से यूरोपिय कंपनी भूमी प्राप्त की और नील की खेती करना प्रारब कर दिया था देखिए यहाँ पर थोड़ा सा समझ लीजिए नील की खेती जो है वह है यूरोपिय जो देश थे वहाँ पर भी होती थी लेकिन वहाँ का जो नील होता था वो इतना अच्छा नहीं होता था इतनी अच्छी चमक नहीं होती थी जितना की भारत में होती थी तो जब इन्होंने भारत में देखा कि वहाँ नील की खेती जो है उसमें नील में जो चमक है वो बहुत जादा है जब उन्होंने कपनों पर इसकी रंगाई की, तो उन्होंने सुचा कि हम भारत में ही नील की खेती उगाना प्रारम कर देंगे, लिकिन जिस जमीन पर नील की खेती उगाई जाती थी, वहाँ पर कोई अन्य फसल उगाना संभव नहीं हो पाता था, जिससे कि किसानों को बहु इसमी में किस जिले के समस्त किसानों ने हर्टाल कर नील की खेती करने से इंकार कर दिया था, तो नील की खेती का जो अंदोलन है वो बहुत टाइम तक चला था, तो अठारा सो साथ में किसानों ने हर्टाल की और नील की खेती से इंकार कर दिया, तो यह थी बारा साथ उप विभाग तथा पावना और नादिया जिलों के किसानों ने नेक्स्ट है कुश्यन 3 नील विद्रो को रोकने के लिए कब नील आयोग निक्त किया गया तो किसानों ने विद्रो कर दिया तो नील विद्रो को रोकने के लिए नील आयोग निक्त किया गया और यह नील आयोग जो है वो 1860 इस्वी में ही नियुक्त किया गया Question number 4 दक्षिन में किसानों ने आंदोलन कब और किस कारण हुआ दक्षिन में जो किसान आंदोलन हुआ था वो कब हुआ और उसकी क्या वज़े थी तो देखिए 1875 इस्वी में भूमी पर बहुत अधिक कर लगाये जाने की वज़े से और वहां कपास की जो खेती थी वह अधिक होती थी तो उसके कारण वहां पर जो उनके दाम थे उन्हें कम कर दिया गया इसकी वज़े से किसान जो थे वो रूस्ट हो गए और किसानों ने आंदोलन किया Q5. चमपारन किसान आंदोलन क्यों हुआ? तो चमपारन किसान आंदोलन का कारण था कि जो बिहार के किसान थे उनसे जबरन नील की केती करवाईगी जैसा हमने first question में ही देखा था कि यूरोपे company जो थी वो अब जमीदारों से जमीन ले रही थी और वहाँ नीलगी खेती करवा रही थी तो जमीदार भी उस वक्त कर रहे थे जमीदार जो थे वह भी किसानों पर burden डाल रहे थे उसे जबरन जो है वो नीलगी खेती करवाई जा question number six गांदी जी ने किसकी साहता से चमपारण किसानों की वास्तविक इस्तिती की जाच की देखे गांदी जी जो थे वो दक्षिन भारत से आए थे तो उन्होंने जैसे ही बिहार में एक किसान था राजकुमार तो राजकुमार की आगरे पर बिहार चमपारण में गांदी में साहता जो है वह की थी राजिंद्र प्रशाद ने तो वहां देखकर उनका मन जो है वो बहुत अधिक व्यतित हुआ था परिशान हुआ था तो गांदी जी ने वहां पर आंदोलन किया यह गांदी जी का पहला सत्याग्रय माना जाता है ठीक है याद रखना है गांदी जी का पहला सत्याग्रय जो है वह है चमपारण आंदोलन है जिसे हम तीन कटिया प्रथा भी कहते हैं ठीक है कुशन है चमपारण आंदोलन कब हुआ था यह आंदोलन हुआ था 1917 इसमी में बिहार में गांदी जी के प्रयासों से और देखिए 1916 इसमी में गांदी में साबरमती आश्रम की स्थापना की थी ये भी आपको याद रखना है और उसके एक साल बाद 1917 में बिहार में गांधी जी के प्रयासों से चंपारण अंदोलन हुआ था और ये अंदोलन क्यों हुआ था मैंने आपको बताया कि नील की खेती को समाप्त करने के लिए ये अंदोलन में ही गांधी जी को महात्मा की उपादी मिली थी चंपारण अंदोलन में और वह उपादी उनको दी थी रविंद्रनात टैगोर ने ठीक है बहुत इंपोर्टेंट बात है ये रविंद्रनात टैगोर ने चंपारण अंदोलन में ही गांधी जी को महात्मा की देखिए गांधि जी का पहला सत्याग्र हुआ हुआ तो चंपारण बिहार में हुआ था तेकल याद रखना सивается हला उसके बाद 1918 में एहमधाबाद में दूसरा सत्याग्र हुआ हुआ था जिसमें गांधि जी ने पहली पार पहली बार भू खड़ता गरती तो वहां जो खेरा अंदुलन a ऐभी गंदी जी के प्रियासों से हुआ था यहां यह concentrating चद्धा यह क्यों हुआ था यहां गुजराथ मनें जो भी कर था गनदी कारण क्या चानिक की जो फ़सलacie उस पर कर जो है वह बहुत अधिक लगाया जा रहा था जवरन वसूला जा रहा था और कहां पर गुजरात में तो उसको कम करने के लिए खेड़ा आंदोलन हुआ था नेक्स्ट है question 10 अकिल भारती इस तर पर किसान आंदोलन चलाने के लिए लखनव में अकिल भारती किसान सपा का गठन कब हुआ ठीक है अकिल भारती किसान सपा का गठन कब हुआ तो यह गठन हुआ 11 अप्रेल 1934 इसमी में 10 का 3rd chapter का next part जिसमें हम पढ़ रहे हैं अंग्रेजी सामराजे का प्रतिकार और संगर्स ठीक है भारतीय राष्ट्रिय आंदोनन के समद में यहां बहुत सारे प्रश्ण जो हम कर भी चुके हैं चलिए next करते हैं 1860 में बंगाल के प्रमुक अकवार हिंदू पैट्रियट के संपादक कौन थे तो बंगाल का जो प्रमुक अकवार था हिंदू पैट्रियट इसके संपादक कौन थे इसके संपादक थे क्रिष्टो दास पाल ठीक है याद रखना है आपको क्रिष्टो दास पाल किसके संपादक थे हिंदू पैट्रियट के और यह अखवार निकाला जाता था बंगाल से Question 2 Indian League की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 1875 E.S.P. में बंगाल के विद्वानों द्वारा क्योंकि जो अंग्रेज थे उन्होंने सबसे पहले बंगाल को ही अपना अड़ा बनाया था वहीं पर उन्होंने अपना राज्य इस्थापित कर लिया था तो वहां कुछ सिख्षित वर्ग भी थे जो कि उनकी सभी जो हरकतें थी उनको जान भी गए थे तो लोगों में राजनितिक चितना जागरित करने के लिए बंगाल के कुछ विद्वानों ने इंडियन लिग की स्थापना की 1875 इस्वी में कुश्यन 3 हैं इंडियन एसजोशियाशन की स्थापना कब हुई? इंडियन लीक की स्थापना 1875 वी में हुई उसके 1 साल बाद इंडियन एस्थापना हुई 1876 में दोनों याद रखने हैं दोनों अलग ही हैं कुश्यन नमबर 4 1876 में इंडियन एसोशेशन की स्थापना हुई थी किसके नेतरत्व में कलकत्ता की अलबर्ट हॉल में लगए 800 लोगों ने राजनितिक विचार रखने के लिए भाग लिया कुश्यन 5 इंडियन नेशनल कॉंग्रेश की स्थापना किस ने की ठीक है इंडियन लीक की स्थापना हमने देखा 1875 में इंडियन एसोशेशन की स्थापना 1876 में इंडियन नेशनल कॉंग्रेश की स्थापना हुई ए ओ यू द्वारा यह 1885 में की गई थी ठीक है याद रखना है कई बार एक्जामें पूछ भी लिया जाता है कि ए ओ यूम का पूरा नाम क्या है एलन ओक्टोवियन हुईूम इंडियन नेशनल कॉंग्रिस की स्थाफना जरूर इनों ने की थी लेकिन कभी भी यह है इसकी अध्यक्ष नहीं रहे थे नेक्स्ट है इंडियन नेशनल कॉंग्रिस की पहली अध्यक्षता किस ने की थी देखिए अब आ गया कि किस ने की थी अध्यक्षता तो जो पहली अध्यक्षता थी वह है ब्योमेश चंदर बनर जी ने की थी कब की थी 28 दिसंबर 1885 इसवी में कहां की थी बंबई में की थी गोकोल दास्तेचपाल संस्कृत कॉलेज में देखिए पहले जो है जब प्लैनिंग की गई थी इसकी अध्यक्स्ता की तो वो पूने में की गई थी लेकिन पूने में उस वक्त प्लैक की जो बीमारी थी वो फेल चुकी थी तो उस वज़े से वहां से सिफ्ट करके इसे बंबई लाया गया तो पहली अध्यक्सता जो है वो बंबई में हुई थी 28 दिसंबर 1885 इसवी में अध्यक्स जो थी वो है लोमीस चंद्र बनर जी थे Q7 भारती राष्ट्री कॉंग्रेस के पहले अध्यवीशन में कितने प्रतिनीद्यों ने भाग लिया था 28 दिसंबर को जो अध्यवीशन हुआ थो उसमें 22 प्रतिनीद्यों ने भाग लिया था Q8 Congress का विभाजन कितने भागों में हुआ, Congress का विभाजन कितने भागों में हुआ था, तो Congress का विभाजन दो भागों में हुआ था प्रत हम 1885 से लेकर 1890 तक ठीक है। जब Congress जब बना था जरतिय राश्ट्री Congress यानि अफार सो पिचासी इस सीमें उस वक्त केवल इसमें उदारवादी निता ही थे लेकिन उसके बाद यहाँ पर कुछ लोग जो थे वह इनकी बातों से सहमत नहीं थे तो कॉंग्रेस का विभाजन हुआ तो दूसरा विभाजन जो हुआ वह है 1905 से 1919 तक जिसमें उगरवादी निता यानि गरम पंती जो निता थे वह भी शामिल हुए तो कॉंग्रेट का विवाजन दो भागों में होता है नरम पंती और गरम पंती प्रमुक उधारवादी निता कौन थे तो जो नरम पंती निता जो थे वह देखिए याद रखने है प्रमुक जो है उन्हें याद रखना है दादा भाई नोरो जी फिरोशा मैं था व्योमेशन बनर जी और सुरेंद्रनाथ बनर जी तो मेरे साथ साथ ही इनको आप बोलते जाए जिससे कि आपको लर्ण हो जाए प्रमुक उग्रवादी निता कौन थे तो उग्रवादी जो निता थे यानि कि जिन्हें बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता था ठीक है प्रमुक उग्रव और बाल गंगाधर तिलक यानि बाल और पाल यानि विपिंचंदर पाल ठीक है इनको याद रखिएगा आप ये उग्रवादी नेता थे और जो बाकी हमने पहले पड़े थे वो उदारवादी थे होम रूल लिग को स्थापित करने की गोश्णा एनिवेसेंट ने कप की थी तो हम पढ़ते हैं कि एनिवेसेंट ने होम रूल लिग की स्थापना में काफी प्रयास किया था तो यह प्रयास उनका था 1915 इस्ती में नेक्स्ट है हम रूल लिग की स्थापना किसने की ठीक है प्रयास किया था एनिवेसेंट ने 1915 इस्ती में ठीक है उसके बाद पूना में 1916 इस्ती में बाल गंगादर तिलक ने हम रूल लिग की स्थापना की उसके बाद एनिवेसेंट और बाल गंगादर तिलक इन दोनों जो है वो कब होती है 1916 इस भी में रॉलेक्ट एक्ट कब पास किया गया रॉलेक्ट एक्ट कब पास किया गया यह 19 मार्च 1919 को पास किया गया था Qpushion no.14 रॉलेक्ट एक्ट को अन्य किस नाम से जाना गया रॉलेक्ट एक्ट को किस नाम से जाना गया इसे काला कानून कहा गया क्योंकि इसमें बिना सन्देह के ही गिरफतारी की गई थी देखिए रॉलेक्ट एक्ट जो है वो सर सिड्नी रॉलेक्ट की अध्यक्स्ता में पास हुआ था तो इसमें क्या था कि बिना किसी संदेह की कोई भी गिरफ्तारी जो है वो कर ली जाएगी पूछा भी नहीं जाएगा कि तुम्हें किसलिए गिरफ्तार किया जा रहा है और इसे ही काला कानून कहा गया नेक्स्ट है जलिया वाला भाग हत्याकान कब हुआ तो यह हत्याकान जो है वह 13 अप्रेल 1919 इसवी में अमरिसर में हुआ था तो रॉलेक्ट की विरोध में जो जलिया वाला भाग में अमरिसर में लोगों ने आपस में बात कर रहे थे तो वहाँ पर बिलकुल सांती थी लेकि फिर भी जो अंग्रेज अफसर था, वह वहाँ आया और उसने बिना संदेह के ही वहाँ सभी पर गोली बारी स्टार्ट कर दी और वहाँ पर कई लोग जो हैं, बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वहाँ मारे गए थे तो देखिए यहाँ पर कई लोगों ने तो ऐसा भी किया था कि जलिया वाला बाग में एक कुवा है, वहाँ पर जाकर लोगों ने अपनी जान बचाने के लिए वहाँ कूदना स्टार्ट कर दिया था, तो सभी अपनी जान बचाने के लिए कूदे जा रहे थे और कहते हैं कि वो कुवा जो है वो लोगों से ही भर गया था ठीक है तो यह हत्यकान जो है सबसे बड़ा हत्यकान जो है वो माना जाता है यह हत्यकान 13 अफैल 1993 में अमरिस सर में हुआ था Next है किसकी आदेश पर जलिया वाला भाग में गोली चलाई गई थी नेक्स्ट हैं किलाफत आंदोलन किसके द्वारा प्रारम किया गया था तो यह आंदोलन जो है भारती मुसलमानों के द्वारा प्रारम किया गया था और क्यों किया गया था तुर्की के मुसलिम जो खलीफा थे उनके सम्मान में किया गया था किलाफ़ आंदोलन की डेट पूछी जाती है 17 अक्टूबर 1919 को next है question number 18 किलाफ़ आंदोलन की समाप्ती कब हुई थी किलाफ़ आंदोलन की समाप्ती जो है वह है कब हुई थी इसका answer है इसकी समाप्ती हुई थी 10 अगस्त 1920 को एक साल तक चला था यह आंदोलन तो यह आंदोलन की समाप्ती हुई थी सेब्र की संधी से question 19 किलाफ़ आंदोलन की समय गांदी जी ने कौन सी उपादी लोटाई थी देखिए गांदी जी ने 1919 में जो उनको अंग्रेजों ने केसर हिंद की उपादी दी थी तो उन्होंने इस उपादी को लोटा दिया था हम कई बार ये भी पढ़ते हैं कि जलियावालाबाग हत्यकान की वज़े से जो गांदी जी थे उन्हें बहुत परेशानी हुई थी उसके बाद उन्होंने केसर हिंद की उपादी लोटा दी थी गांदी जी ने असायोग आंदोलन कब किया गांदी जी ने असायोग आंदोलन किया उन्ने सो बीसी इसवी में असायोग आंदोलन का अर्थ है कि यानि सायोग ना करना ठीके तो अंग्रेजों के द्वारा जो भी उनकी जो बस्नुए थी और उनके जो भी कार्रे किये गए थे जैसे जलिया वाला बाग हत्या कांड तो यहाँ पर लोग जो थे वो बहुत जादा अंग्रेजों से परेशान थे तो अब गांधी जी ने असयोग अंदुलन चलाया कि अब हम बिल्कुल भी सयोग नहीं करेंगे असयोग अंदुलन के क्या कारण थे तो देखिए मैंने आपको अब ही पताया एक तो रॉलेग्ट अक्ट दूसरा जलिया वाला बाग हत्याकांड हंटर कमेटी के रूपर्ट जो की जलिया वाला बाग हत्याकांड के जो भी जांस थी उनको करने के लिए आई थी लेकिन उसक जो भी खाना पूर्ती है उसको करके चली गई, उसने कोई भी रिपोर्ट जो है वो सही नहीं दी, तुर्की विभाजन खलीफा का पद समाप्ती ये सबी कारण थे कि इस वज़े से गांधी जी ने 1920 इसमी में असायो गांदोलन किया, गांधी जी ने असायो गांदोलन कब कि किया, ये हमने देख लिया है, तो गांधी जी ने असायो गांदोलन कब और क्यों बापस लिया, गांधी जी ने असायो गांदोलन बापस लिया 1922 में, 12 फरवरी 1922 को गांधी जी ने असायो गांदोलन बापस ले लिया, लेकिन ये क्यों लिया था, क्योंकि 5 फरवरी 1922 को उत्तर प्रदीश के गौरकपुर्जिली में चोरी-चोरा स्थान पर जनता ने पुलिस चौकी में आग लगा दी थी तो जो पुलिस वाले थे उन्हों ने जनता पर बहुत ब्रहार किये ठीक है उसके बदले में वहां के लोग जो थे उनको उनकी नाराजगी थी उनकी आने की वज़े से बहुत सारे जो पुलिस अंग्रेज थे वो मारे गए थे तो गांदी जी इस चीज़ से परेशान हुए थे और उन्होंने असायो गांदोलन बापस ले लिया था क्योंकि गांदी जी कभी भी नहीं चाते थे कि अगर हम कुछ भी कारदे करें तो वहां प इसको बापस ले लिया था क्यों ले लिया था उसका कारण था चोरी चोरा इस्थान पर जो भी जनता ने पुलिस चौकी में आग लगाई थी उस वज़े से Q23. स्वाराज्य पार्टी का गठन किस ने किया? इसका गठन मोती लाल नहरू और चित्तरंजन दास ने किया? Q24. साइमन कमीशन में कितने सदस्य थे? इसमे कोई भारती सदस्य नहीं था इसी के लिए ही भारतीयों ने साइमन कमीशन वापस जाओ का नारा लगाया था और इसी वज़य से लाला लाजपत राय जो हैं उन्होंने लाहूर से ही साइमन कमीशन को बापस जाने के लिए वहाँ पर आंदोलन भी किया और वहीं पर इसकी वज़े से लाटी चार्ज में उनकी मौत भी हो गई थी, ठीक है, तो Simon Commission में कितने सदस्य थे, साथ सदस्य थे, याद रखना है, सभी अंग्रेश थे, कोई भी भारती है, नहीं था नेक्स्ट है, साइमन कमीशन किस की अद्धक्षता में बनाया गया था, यह सर जोन साइमन की अद्धक्षता में बनाया गया था, 1927 इसवी में, ठीक है, 1927 इसवी में साइमन कमीशन जो है, बना था, साइमन कमीशन को बनाने का क्या कारण था, तो इसका कारण था, 1929 के भारत सरकार अधिरियम के कार्यों की समिक्षा करने के लिए Next है 27 Simon Commission 1927 में बना था लेकिन यह है भारत को पहुचा था यह date याद रखनी है 1928 में ठीक है 1927 में Simon Commission जो है वो बना था ठीक है और Simon की अध्यक्षता में और यह 3 फरवरी 1928 को भारत पहुचा था बहुत सारे कोशन जो है इसमें important है देखिए हर एक कोशन को अब ध्यान दीजिएगा Simon Commission का विरोध किसके नितरत्व में किया गया तो इसका विरोध जो है वह लाहोर में लाला लास्पत राई की नितरत्व में किया गया कोशन 29 कॉंग्रेस ने पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव कब पास किया कॉंग्रेस ने पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव कब पास किया तो मोती लल नहरू और चितरंजन दास ने स्वराज्य पार्टी जो है वह बनाई थी उसके बाद 1929 जवाहल लल नहरू की अद्धिक्स्ता में कॉंग्रेस ने पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ता पास किया डांडी मार्च कब हुआ? डांडी मार्च कब हुआ? तो डांडी मार्च की डेट जो है वह याद रखनी है आपको सीटेट में पूछी गई थी दो बार ठीक है? एसस्टी के एक्जाम में तो देखी कितनी इंपोर्टेंट है यह डांडी मार्च जो है बच है अपरेल 1930 में यह मार्च जो है डांडी मार्च निकाला गया था गांदी जी के द्वारा इसमें गांदी जी ने 78 सदस्य के साथ साबरमती आश्रम से 200 किलोमेटर दूर गुजरात के डांडी गाउं तक यह पैदल चले थे और वहां उन्होंने नमक बनाकर जो कानून था उसे तोड़ा था अंग्रेजियों के द्वारा क्योंकि अंग्रेज जो थे वो नमक पर भी कर ले रहे थे तो इस वज़ेशन उन्होंने नमक बनाकर वहां अंग्रेजी कानून को तोड़ा था गांधी इर्विन समझोता कब हुआ गांधी इर्विन समझोता जो है वह 5 मार्ट 1931 में सरकार और कॉंग्रेस के बीच में हुआ था सरकार और कॉंग्रेस के बीच में नेक्स्ट है गांधी जी ने किस गोल में सम्मेलन में भाग लिया था नेक्स्ट है, question 33, Congress ने व्यक्तिकत सत्याग्रे आंदोलन कब प्रारम किया था? Congress ने व्यक्तिकत सत्याग्रे प्रारम किया था, 1940 इसली में. नेक्स्ट है, question number 34, व्यक्तिकत सत्याग्रे में प्रत्थम सत्याग्रे कौन थे? व्यक्तिकत सत्याग्रे में पहले जो सत्याग्रे थे, वो कौन थे? तो पहले थे विनोबा भावे, ठीक है? विनोबा भावे का नाम आता है, यादर ना है, व्यक्तिकत सत्याग्रे में सबसे पहले सत्य एक रही थे विनोबा भावे उसके बाद दूसरे जवालाल नहरू थे तीसरे ब्रहमदत थे ठीक है विनोबा भावे जवालाल नहरू ब्रहमदत विल्कुल सीरी से यादर कियेगा विनोबा भावे जवालाल नहरू और ब्रहमदत चाहे फर्स्ट पूछें चाहे स सोसलिस्ट पार्टी के किन नेताओं ने भूमिगत रहकर आंदोलन चलाया। अब ये कुश्यन जो है वो एक्जाम में पूछा जाने वाला है। ठीक है? क्योंकि भाराच ओड़ो आंदोलन जो है वह याद रहता है। उसमें कॉंग्रेस सोसलिस्ट पार्टी के किन नेताओं ने भूमिगत रहकर आंदोलन चलाया। तो अब देखिए इनके नाम याद रखने हैं जै प्रकास नारायन, राम अनुहर लोहिया, रामानान्द मिश्रा, एसम जोसी और अच्यत पतवर्दन। रिपीट कर देते हैं, जै प्रकास नारायन, राम अनुहर लोहिया, रामानान्द मिश्रा, एसम जोसी और अच्यत पतवर्दन। अब ये कुशन जो है, वो आपको याद हो जाएंगी, तो उसके लिए आपको वीडियो जो है, वो दो-तीन बार तो देखो, देखना ही होगा, क्योंकि अगर आप एक बार देखते हैं, तो ये आपके माइंड से कुछ तो याद रहेंगे, और कुछ आपके माइंड से फिस जाएंगे, एक के कुशन जो है, वो आपके माइंड में बैठ जाएगा, बिल्कुल ऑप्शन के साथ ही वो टेस्ट लिया जाएगा, कुशन 37, बंबई में भारा चोड़ो आंदरून का नितरत्व किस ने किया, बंबई में भारा चोड़ो आंदरून का नितरत्व करने वा जो हैं वो बिल्कुल बरबाद नहीं होनी चाहिए, हर question जो है वो important है, आज हम पढ़ने वाले हैं, विजोलिय किसान आंदोलन, बेगू किसान आंदोलन, जो भी किसान आंदोलन हुए, राजिस्थान में जो हुए, वह सभी आज हम पढ़ेंगे, क्योंकि यहां से प्रस्ण ज जनजाती कहा निवास करती थी, तो यह जनजाती, राजिस्थान के दक्षणी भाग में, डुंगरपूर, मेवाड, प्रतापकड, बासवाड़ा और कुसलकड शेत्र में निवास करती थी, next है, question number 2, संप्त सभा की स्थापना किसने की, संप्त सभा की स्थापना किसने की, इसका answer है, 1883, इसवी में, गोविंद गुरू ने संप्त सभा की स्थापना की थी, देखिए, एक बात और मुझे आप लोगों से पूछनी है, आप comment box में बताइएगा, कि कुछ बच्चों को RBSC से पढ़नी है, geography, और कुछ बच्चों को जो new NCRT है, राजिस्थान में जो लागू की गई है, वहाँ से पढ़नी है, तो आप लोगों को बताना है, कि आप किसमें से पढ़ने की इच्चुक हैं, क्योंकि खुद आपने देखा होगा, जो अभी police constable का exam हुआ, तो उसमें बहुत सारे questions जो हैं, वो यहीं से पूछे गए, जो भी हम यह test series कर रहे हैं, तो आप आपको बताना है, क्योंकि जोग्रफी ऐसी चीज है, जिसमें हम पहले chapter को ही पढ़ेंगे, क्योंकि matter जो है, वहाँ यदि समझ में नहीं आया, तो आप question नहीं कर पाएंगे, तो आपको यह बताना है, कि आप NCRT से करेंगे, निउव वाली, या फिर RBSC की बुक से नेक्स्ट है, question number third, भगत आंदोलन के नितरत्यों करता गोबिंद गुरु ने मानगर पहाडी जो बासवाडा में है, भीलों के लिए सभा कब की, इसका आंसर है, 1913 इसली में, October में question number four, भगत आंदोलन का क्या कारण था, तो भगत आंदोलन, भील आंदोलन के बारे में हम पिसली कक्षाओं में भी पढ़ चुके हैं, यहाँ पर थोड़े और fact है, इनको आप अपने notes में add कर लीजिएगा, भगत आंदोलन का कारण था, भीलों से बेगार करशी कारे के लि 1927 में भीलों और गरासियों के लिए किया गया, question six, और 1894 में विजोलिया में जमीदार किसन सिंग ने कितने प्रकार के कर किसानों पर लगाए, तो यहाँ से हम विजोलिया किसान आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे, बहुत ज्यादा important है ये वाला, क्योंकि ये आंदोलन ज सबसे लंबा चलने वाला किसान आंदोलन विजोलिया किसान आंदोलन है, जो कि लगबग 44 सालों तक चला, तो जो किसन सिंग थी जमीदार विजोलिया में उन्होंने 84 प्रकार के कर जो है वो किसानों पर लगाए थे, अब जब इतने सारे कर किसानों पर लगाए जाएंगे तो आंदोलन तो निश्चे तो होगा ही विजोलिया आंदोलन कितने वर्षों तक चला तो यह आंदोलन जो है वह 44 वर्षों तक चला था जो की प्रथम संगटित किसान आंदोलन कहलाता है ये भी आपको याद रखना है नेक्स्ट है विजूलिया के किसानों ने लागत और बेगार के सिकायत के लिए किस महाराना के पास अपने जो लोगते उनको भेजा तो उस समय मेवाड के जो महाराना थे वह फते सिंग थे तो मेवाड के महाराना के पास किसे भेजा नानजी पटेल और ठाकरी पटेल को कि भही हमारी जो शिकायत है जमीदार दोरा इतना ज़्यादा बेगार करवाया जा रहा है और उपर से लगान भी लिये जा रहे है तो यह है शिकायत लेकर मेवाड के महराना के पास जाया जाये क्योंकि जो लगान होता था तो वह है जमीदार के उपर जो है वो मेवाड के साश्कों दौरा लगाया जाता था लेकिन सारा का सारा जो लगान है वह है जमीदार क्या करते थे किसानों पर धूब देते थे विजोलिया किसान अंडोलन 1897 और इस वड़के समय मेवाड के महराना कौन थे तो उस समय मेवार के महाराना जो थे वह थे फते सिंग नेक्स्ट है महाराना फते सिंग ने बिजूलिया के इस किसानों की लागत और बेगार संबंदी सिकायतों की जाच के लिए किस राजस्व अधिकारी को निक्त किया तो जब गाउं के लोगों ने अपने दो लोगों को महाराना के पास भेजा तो महाराना ने जो राजस्व अधिकारी था हामिद हुसेन इसको निक्त किया और कहा जाओ और देखो कि किसानों की जो भी सिकायते हैं उनकी जाच करो नेक्स्ट है विजोलिया में अकाल कपड़ा एक तो विजोलिया में लगान इतना ज़्यादा लिया जा रहा था बेगार क्रिशी करवाई जा रही थी उपर से विजोलिया में अकाल पड़ा 1899 से 1990 में तो आब किसानों की दसा जो है अतियंत दैनी हो चुकी थी 1903 इसवी में राव क्रिशन सींग ने कौन सा नया कर भी जोलिया के किसानों पर लगाया तो देखिए अब तो जब इतना कुछ हो रहा था उसके बाद भी जो जमिदार था वो सोचिए कितना ज़्यादा क्रूल था तो इसने जो कर लगाया वह था चवरीकर तो गाओं के हर व्यक्ति को लड़की के विवापर 5 रुपे ठिकाने के को उसमें जमा करना पड़ता था तो इसी वज़े से गाओं के लोगों ने अपनी जो लड़की थी उनका विवापर वह भी करना बंदिक कर दिया था क्योंकि 5 रुपे जो थे वह भी उस टाइम बहुत भुआ करते थे नेक्स रहें बिजोलिया में 1906 सिंग में प्रजा पर तलवार बंधाई नमक कर किसने लगाया तो चमरी कर जो है वह किसन सिंग ने लगाया था और उसके बाद तलवार बंधाई कर जो है वह प्रत्वी सिंग ने लगाया था तो हमने देखा ये वास्कम में तो ये मिवाड के सास्कों द्वारा जमीदारों पर लगाया जाता था नेक्स्ट है कुश्यन 16 1913 इसमें किसानों ने किसके नितरत्व में विजूलिया में जागिर शेत्र में हल चलाने से इंकार किया अब किसान नहीं देने वाले थे कर तो इसी लिए उन्होंने हल चलाने से इंकार कर दिया तो यहाँ पर नितरत्व किया सादू सीता रामदास, पते करण चारण और ब्रहमदिप इन तीनों ने नितरत्व किया और किसानोंने हल चलाने से इंकार कर दिया यहां से आंदोलन जो है वो प्रारंब हो जाता है विजोलिय किसान आंदोलन किस गाउं से प्रारंब हुआ तो यह आंदोलन जो है वो प्रारंब होता है गिर्दरपुरा गाउं से यहां गंगाराम धाकड की घर पर एक मृत्यू भोज हुआ तो काउं के सभी लोग इखटे हुए उसके बाद इन्होंने आपस में बात की कि जमीदार जो है वो बहुत ज़्यादा कर ले रहा है तो हमें अपने किसी दो व्यक्ति को मिवाड के महाराना जो पति सिंग है उनके पास भेजा जाना चाहिए तो यहां आंदोलन जो शुरू होता है इस काउं से नेक्स्ट हैं 18 सादू सीताराम धास द्वारा आमतरित करने पर 1927 में विजूलियर किसान आंदोलन का नितरत्व किस ने समहाला तो सबसे पहले सादू सीताराम धास ने वहन नितरत्व समहला था लेकिन 1917 में उन्होंने बुलाया विजे सिंग पतिक को कि आप आईए और विजूलियर किसान आंदोलन का नितरत्व समालीया कुश्यन 19 है विजय सिंग पतिक ने 1927 इसमी महरयालियम आवस के दिन किस गाउं में उपर माल पंच मोर नामक एक संगठन इस्थापित किया तो उपर माल पंच बोर्ड नामक संगठन जो है इस्थापित करने वाले थे विजय सिंग पतिक तो इन्होंने बैरी साल गाउं, बैरी साल गाउं में यह है उपर माल पंच बोर्ड संग्ठन सापित किया नेक्स्ट है 20, बाल गंगादर तिलक ने अपने किस अंग्रेजी पत्र में बिजूलिया के बारे में संपादक लिखा तो यहाँ पर देखिए दो प्रश्णा हैं, और वो क्या है कि बाल गंगादर तिलक के द्वारा अंग्रेजी पत्र जो है वो कौन सा था? मराठा, ठीक है? यह हम पहले देख भी चुके हैं, तो बाल गंगादर तिलक ने अपने मराठा अंग्रेजी पत्र में बिजूलिया के बारे में लिखा बिजूलिया के किसानों को जागरित करने के लिए मानिक के लाल वर्मा द्वारा कौन सा गीत गाया गया? तो उनके द्वारा पंच्रिडा गीत गाया गया बिजूलिया किसान आंदरन को देश वर में किस समाचार पत्र द्वारा राष्ट्र था? पहचान मिली तो अब विजोलिय किसान आंदुलन जो था केवल विजोलिय में ही नहीं था सीमित बलकि वह दूर तक पहुँच चुका था पूरे देश में पहुँच चुका था और इसे राष्ट्रे पहचान जो है वह मिली थी गनेश शंकर के समाचार पत्र प्रताप द्व से नेक्स्ट है कोशियन नंबर 25 उदैपूर राजसरकार ने अप्रेल 1922 में विजोलिय के किसानों के सिकायत की सुनवाई करने के लिए किसकी अद्यक्स्ता में एक आयोका गटन किया हाकिम बिंदुलाल भट्टा चार्रे इनकी अद्यक्स्ता में उदैपूर राजसरकार विजोलिय के किसानों के सुनवाई के लिए किसकी अद्यक्स्ता में आयोका गटन किया हाकिम बिंदुलाल भट्टा चार्रे की अद्यक्स्ता में नेक्स्ट है 26 विजोलिय किसान अंदुलन के समय राजस्तान के एजी कौन थे देख़े विशेश रूप से याद रखना है इसको क्योंकि उस समय राजस्तान के एजी कौन थे रॉबर्ट हॉलेंड next है 27, विजय सिंपतिक कब विजोलिया किसान आंदुलन से अलग हुए तो यह अलग हुए 1927 इस्वी में question number 28, विजोलिया किसान आंदुलन कब समाप्त हुआ तो काफी लंबी समय तक चला था तो यह आंदुलन 1941 में समाप्त हुआ 1897 में प्रारम हुआ था उसके बाद 1941 में ये समाप्त हुआ नेक्स्ट है 29 लंदन से प्रकासित होने वाले किस समाचार पत्र में किसानों के समर्थन में लेक चपे तो देखिए भारत में ही नहीं बल्कि इसकी पॉँच जो है वो लंडन में भी हो चुकी थी तो यह डेली हैराल्ड समाचार पत्र जो था उसमें किसानों के समर्थन के बारे में जो लेक है वो चपे थे और यह कहां से प्रकासित होता था लंडन से नेक्स्ट है सीकर किसान आंदोलन किसके कारण हुआ अब हम विजूले किसान आंदोलन को पढ़ चुके है सबी फैक्ट हमने इंक्लूड कर लिये हैं एक एक पॉइंट जो है वो आपके लिए इंपोर्टेंट है किसकर किसान आंदोलन किसके कारण हुआ अब यहां का जो ठिकानेदार था वह था कल्यान सींग सीकर में तो इसने भी 25 से 40 परसेंट तक भूर आजस्व वृद्धी की इसकी वज़े से यह आंदोलन हुआ नेक्ट है 31 सीकर किसान आंदोलन में नेतरतो किस ने किया तो इसमें जो नेतरतो करता थे वह थे राम नरायन चौधरी जो की राजिस्थान सिवसंग के मंत्री थे आपको देखे इन आंदोलन में विशेश तोर पर याद क्या रखना है एक तो यह आंदोलन कब प्रारम हुआ इसका नेतरतो किस ने किया और किस की वज़े से यह आंदोलन हुआ यह तीन चीज़े जो है वो विशेश तोर पर आपको याद रखनी है Q.32 शीकर किसान आंदोलन में 1925 में ब्रिटिस संसत के निचले सदन House of Commons मैं किसने किसानों के समर्थन में आवाज उठाई तो देखिए ब्रिटिस संसत का जो निचले सदन था वो था House of Commons तो यहाँ पर सरपैथिक लौरन्स ने किसानों के समर्थन में आवाज उठाई थी तो जैसा हमने देखा देश में ही नहीं देश के बाहर भी ये आवाजे जो है वो उठने लगी थी किसानों के समर्थन में भरतपुर के ठाकुर देशराज ने कहां एक सभा जाट प्रजापती महायग करने का निश्चे किया तो ठाकुर देशराज ने पत्हेना में पत्हेना में एक सबाद जो थी वह है वहाँ पर महायग करने का निश्चे किया 20 जनवरी 1934 में सीकर में किस आचार्य की देखरेग में जाट प्रजापती महायग हुआ अंजर है यग्या चार्य पंडित खेम राज सर्मा की देखरेग में जाट प्रजापती महायग आरंबो हुआ नेक्स्ट है थर्टी फाइफ 20 जदापती का राजपुताने में होने वाला सबसे बड़ा यग कौन सा था तो यह यग था जाट प्रजापती महायग नेक्स्ट है कुश्यन थर्टी सिक्स सिहोट की ठाकोर मानसीं के विरुद 25 अप्रेल 1934 में किस इस्थान पर स्रीमती किसोरी देवी की अद्देख्सना में एक विशाल सम्मेलन का आयोजन हुआ तो यह आयोजन हुआ सीकर में कट्राथल स्थान पर नेक्स्ट है कुश्यन थर्टी सेवन सीकर में हुए विशाल महिला सम्मेलन में जो महिलाएं थी उनमें प्रमुक थी स्रीमती फूला देवी स्रीमती रमा देवी जोसी, स्रीमती उत्तमा देवी और स्रीमती दुर्गा देवी कुश्य नमबर 38 25 अप्रेल 1935 को सीकर में राजसो अधिकारी लगान वसूलने के लिए कूदन गाओं पहुचा किस महिला द्वारा लगान ना देने के लिए विरोध किया गया तो सीकर में जिस महिला ना विरोध किया उसका नाम था धापी दादी नेक्स्ट है 39 सीकर किसान अंदलन का नित्रत्यों करने वाले नेता कौन-कौन थे तो आगे तक यह अंदलन चला तो यहां नित्रत्यों करने वाले नेता जो थे वो थे सरदार हरलाल सिंग, नेतराम सिंग, गौरी, पन्ने सिंग, हारू सिंग, गौरी सिंग, इस्वरी सिंग इनके नाम आपको याद रखने है यह आपको याद हो जाएंगे वीडियो को आप बार बार देखेंगे यह बिल्कुल आपको याद हो जाएंगे सीकर की कुदन गाउं हत्याकान में सहीद किसानों के नाम लेखिए तो इस कुदन गाओं का जो हत्याकान था यहां जो सहीद हुए थे वो के सांथे चेताराम, टीकूराम, तुल्चाराम और आसानाम देखिए सभी के नाम के पीछे राम लिखा हुआ है आपको बस याद रखना है कि ये सीकर के जो कुदन गाओं थे, वहाँ सही दुए थे, चेता राम, टीकूराम, तुल्चा राम और आशा राम. Next है question 41, अब देखिए, मैंने जो अभी police constable का question paper डाला था, वो मैंने इसलिए डाला था, ताकि आप ये जान सको, कि RBSC की book जो है, इसमें RBSC की book जो है, वो आपके लिए कितनी important है, होते हैं, जो अभी चल रहे है question paper, किसी भी exam के राजिस्थान लेवल पर, तो उनको भी solve किया करिए, क्योंकि वहाँ, क्या पता आपके जो exam होगा, वहाँ ये ही question जो है, वो आ जाए, आप read का दे रहे हैं, उससे पहले आपका पटवारी का जो exam हो जाएगा, तो उनका question paper है, वो भी आप देखिएगा, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यदा important होता है, ऐसा नहीं होता है, कि आप read की exam के त्यारी कर रहे हैं, तो आपको जो exam है, उनसे कोई मतलब नहीं, बेगु किसान अंदुलन प्रारम हुआ था, 1921 इस्वी में धाकर जाती के किसानों द्वारा, नेक्स्ट है 42, बेगु किसान अंदुलन का नित्रतो किस ने किया, तो नित्रतो करने वाले थे राम नारायन चौधरी ठीक है, और यह भी उनको किस ने का था, विजय सिंग पतिक को, नेक्स्ट है 43 भेगो किसान अंदोलन के समय वहां के ठाकुर कौन थे तो भेगो किसान अंदोलन के समय ठाकुर थे अनूप सिंग नेक्स्ट है आप एक पेज पर जो भी आंदोलन है उनकी डेट लाइन वे लाइन उनके नित्रत तो करता और वहां के ठाकुर कौन थे यह आप लिखकर और इनको याद भी करिए वीडियो तो आप देखते हैं तो यहां आपको याद होते हैं एक बार आप लिखकर याद करें तो वहां भी आपको याद होंगे वेगू किसान अंदोलन 1921 में किसानों की सबा कहां हुई थी तो किसानों ने जो सबा की थी वह की थी मेनाल में भैरी कुंड पर ठीक है नेक्स्ट है राजिस्तान सेवसंग और रावल अनूप सींग के समझाते को मिवार सरकार ने किसकी स संग्या दी तो यह जो समझाता हुआ था अनूप सींग और राजिस्तान सेवसंग में तो इसकी जो संग्या है वह मेवार सरकार ने दी वौल सेविक समझाता से जो कि 1917 में रूज की क्रांती के समय हुआ था next है 46 बैंगू किसाना अंतोलन में किसानों की सिकाएत के समाधान के लिए किस के नितरतवों में एक आयोग नुग्त किया गया आज का जो वीजो है इसमें सभी प्रश्ण जो हम बिल्कुल नए हैं आपको इसंभी याद रखने हैं तो जो आयोग नुक्त किया गया था किस किसान आंदूरन से संबंदित है तो वो बेंगु किसान आंदूरन से संबंदित है देखिए यहां थोड़ा सा याद करने की बताती हूँ बेंगु थोड़ी से दो वर्ड से ही बना हुआ है इसी लिए ट्रेंच ट्रेंच भी दो वर्ड से ही बना हुआ है बेंगु ट्रेंच नेक्स्ट है 47 बेंगू के किसान ट्रेंच की निर्णे बेंगू के जो किसान थे उन्होंने ट्रेंच के निर्णे पर विचार करने के लिए कहां इकत्रित हुए तो वह गोविंद पुरा इकत्रित हुए नेक्स्ट है 48, बेंगु किसान अंदन में कौन से दो किसान सहीद हुए जिसका आंसर है रूपाजी और करपाजी धाकर जो है वह है बेंगु किसान अंदन में सहीद हुए 13.loin 1933 में और बेंगु किसान अंदन प्रारम हुआ था 1921 में नेक्स्ट है 49, बेंगु किसान आंदोलन हमारा हो चुका, नेक्स्ट है बूंदी किसान आंदोलन, जिसे बरड किसान आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है, तो इसके नितरत्व करता थे पंडित नैनुराम शर्मा, कौन थे पंडित नैनुराम शर्मा, नेक्स्ट है बूंद बुंदी किसान आंदोलन कब हुआ यह आंदोलन हुआ 1922 से 1927 इस्वी तक यानि बेंगु किसान आंदोलन 1921 में बुंदी किसान आंदोलन 1922 में प्रारंब हुआ प्रसंग बुंदी किसान आंदोलन में 2 अप्रेल 1923 को किस गाउं में किसानों की सभा हुई आंजर है डाबी ग नेक्स्ट है question 52 डाबी गाउं में किसानों पर गोलियां किसने चलाई तो यहां गोली जो है चलाने वाला पुलिस अधिक शक्था इक राम हुसेन नेक्स्ट है question 53 बुंदी किसान आंदोलन में कौन से किसान गोलियों से सहीद हुए बुंदी किसान आंदोलन में सहीद होने वाले किसान थे नानक भी और देवलाल गुरजर जो की जंडागीत जो नानक भी थे यह जंडागीत गाते हुए सहीद हुए नेक्स्ट है question 54 निमूचना किसान आंदोलन कहा हुआ अब हम निमूचना किसान आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे यह आंदोलन हुआ था अलवर में अलवर में जब सूरों की संख्या बहुत जादा बढ़ गई थी तो किसान उनकी फसल बरभात कर रहे थे जो सूर थे तो इस वजए से अलवर में किसान आंदोलन हुआ यह आंदोलन हुआ 1921 इस्वि में बेगु आंदोलन 1921 में, नेमूचना किसान आंदोलन 1921 में नीमूचणा किसान अंदुलन की समय अलवर के महाराजा कौन थे तो उस समय अलवर में महाराजा थे जैसिंग अलवर में महाराजा जैसिंग थे जब नीमूचणा किसान अंदुलन हुआ था नेक्स्ट है question 56 14 मई 1925 इसवी को किसान भूरा जस्वे की चर्चा के लिए कहां एकत्रित हुए थे तो जो किसान थे वह एकत्रित हुए थे बांसूर तहसील के निमूचणा गाउं में नेक्स्ट है commander चज्जू सींग द्वारा निमूचणा गाउं में कितने किसानों को मार दिया गया तो यहां पर चज्जू सींग द्वारा 156 किसानों को मार दिया गया देखिए बिल्कुल लाइन फैर लाइन अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो वहां आके लिए बहुत अच्छे तरीके से नोट्स तयार हो सकते हैं क्योंकि एक भी कुशन ऐसा नहीं है जो एक दूसरे से क्रैस हो तो सभी जैसे हमने सबसे पहले बिजूले किसान आंदोलन देखा फिर हमने सीकर आंदोलन फिर हमने बूंदी बेंगू आंदोलन अब हम नीमुचन आंदोलन पढ़ रहे हैं किस किसान आंदोलन को जलिया वाला बाग हत्याकांट की तुलना की जाती है तो जो नीमुचन उससे संग्या दी जाती है, जलियावाल हत्याकांट की तरह, क्यों दी जाती है, क्योंकि जिस तरीके से जलियावाला बाग में सभा हो रही थी, शांती पूर्वक और अचानक से जन्रल डायर ने गोलियों की बरसात कर दी थी, इसी तरीके से निमूशना किसान अंदुलन में जब गाउं के लोग जो थे, किसान जो थे, वह बैट कर सभा कर रहे थे, तब वहाँ पर गोलियां बरसा दी गए Next है, Question 59, Commander चजु सींग की तुलना किस से की जाती है? तो वहाँ जल्यावाला बाग में जनरल डायर था, यहाँ पर चजु सींग था, तो इसी तरीके से चजु सींग की तुलना जो है वो जनरल डायर से की जाती है Next है, Question 60, महात्मा गांदी ने निमूचना आंदलोन को किस की संग्या दी? तो महात्मा गांदी ने निमूचना किसान आंदलोन को दोहरी डायर साही कहा है, अब यहाँ आपको याद रखना है, जब आपसे पूछा जाए कि महात्मा गांदी ने निमूचना हत्याकांड को किस की संग्या दी? तब आप कहेंगे दोहरी डायर साही, ठीक है? लेकिन ज मुष्णा किसान आंदुलन में नेत्रत्व करता कौन थे? किसने नेत्रत्व किया था? तो यहां की जो राजपूत थे उन्होंने नेत्रत्व किया था. नेक्स्ट है, प्रजाम अंदल आंदुलन के लिए अखिल भारतिय देशी राज्य लोग परशत की स्थापना वह प्रतम अधिवेशन कहां और कब हुआ? इसका आंसर है, बंबई में 16-18 दिसंबर, 16 से लेकर 18 दिसंबर 1927 इसवी को दीवान बहादुर राम चंदर राओ की अध्यक्षता में हुआ. नेक्स्ट है, कुश्चन 63, अखिल भारतिय देशी राज्य लोग परशत की कारे कारने में राजिस्थान की कितने सदस्य थे? तो यहां पर सदस्य थे, साथ सदस्य. ठीक है? और वो सदस्य थे, नैनूराम सर्मा कोटा से, संकरलाल सर्मा अजमेर से, जै नरायन व्यास, कनह नेलाल कलियंतरी यह जैपूर से थे, राम देब पोदार और बाल किसन पोदार यह विकानेर से थे, तिर लोग चंद मातुर कारोली से. रिपीट कर देते हैं कि अकिल भारतिय देशी राज लोग परशत की कारे कारे कारने में साथ सदस्य थे राजिस्थान के, जिसमें नै इस संस्था के उपाद्यक्ष वह प्रांतिय सचिव कौन चुने गए? तो जो उपाद्यक्ष थे वह चुने गए? श्री विजय सिंग पतिक जो की बिजोलिया की साना अंतुलन से संबन्दी थे, तो यह चने गए यहाँ पर उपाद्यक्ष और राम नरायन चौदरी जो है वो प्रांतिय सचिव चुने गए? कॉशन नमबर 65, कॉंग्रेस का हरीपूरा अधिवीशन कप हुआ? देखिए बहुत इंपोर्टन कॉशन है यह, कॉंग्रेस का हरीपूरा अधिवीशन जो है, वह सुभास चंदरबोस की अध्यक्षता में हुआ, 1938 इस्वी में. तो यह आपका अंतिम प्रश्न था, आपकी हिस्ट्री जो है, वो मैंने कम्प्रीट करवा दी है, इसी तरीके से हम पॉलिटी जो है, वह भी फटाफट कम्प्रीट कर लेंगे. अब आप तैयारी में जुट जाएए, आप क्लास 6 हिस्ट्री की है, उसको अच्छे से तैयार कर आपका टैस्ट होगा, तो वहां आप देखिएगा कि आपकी जो टैस्ट के द्वारा आपकी रिवीजन कितने अच्छे से हो जाएगी, मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में, थेंक यू.